Hello.
Yes मालिक, let's start.
Yes sir.
किसी ने कुछ क्वेरी पूछी थी मेरे को थोड़ा सा इसमें।
सर क्वेरी हैंडलिंग मैं कर लूंगा सर इस बार।
ठीक है, ठीक है, ठीक है राहुल, यस यस राहुल। तो I will start with the content. <clears throat> Okay, तो अ, एक शीट आपके पास ऑलरेडी आई हुई होगी, अ, मैंने कल अ, ये भेज दी हुई है जिससे आप समराइज नोट्स देख सकते हो, ओपन पीडीएफ है। जरूरी नहीं है वही शीट देखे, आपके पास जो नोट्स होंगे वो नोट्स रिफर करिए। ओके, लास्ट मोमेंट में नोट्स चेंज करने की वैसे भी जरूरत नहीं है अगर आप जुलाई में एग्जामिनेशन दे रहे हो तो, और अगर बाद में दे रहे हो तो भाई नोट्स, रिवीजन नोट्स बाद में देख लेना। ओके, तो structure wise let's start like this. मैंने uh, ये नोट्स क्लास में बनाए हुए हैं जिससे आपको चार्ट फॉर्मेट में सब कुछ कवर हो जाता है और सारे एग्जाम्पल्स मेरे लिखे हुए हैं। I will be using that one, okay, और उसी को अपन बेस बना के आगे जाएंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मालिक चैप्टर वन में। Okay, chapter one, chapter two, chapter three is basically with directors. Chapter one is appointment and qualification of directors. Second chapter will be about meetings and powers of the boards, and third will be about managerial remuneration. तीनों चैप्टर का अपना अपना एक कॉन्सेप्ट है और तीनों चैप्टर मेजरली आपका मेजर मार्क्स और मेजर मार्क्स से ज्यादा जो केस स्टडी कॉन्सेप्ट है या इंटीग्रेटेड केस स्टडी है वहां पर अपना मैक्सिमम स्ट्रक्चर आ जाता है। ओके, तो सबसे पहले जो चालू करता है वो है बेसिक सेक्शन से, जो स्टार्टिंग सेक्शन है। अगर आप देखोगे स्क्रीन पे चार्ट जो दिख रहा है वो चार पॉइंट में डिवाइडेड है। First part is basic. Basic मतलब कौन से क्वेश्चन है जो आपके स्टार्टिंग पॉइंट के क्वेश्चन है। ओके भाई, डायरेक्टर कौन बन सकता है, कितने डायरेक्टर चाहिए, कितने नंबर ऑफ डायरेक्टर चाहिए और डायरेक्टर का कंसेंट क्या चाहिए। Second is types of director. Types of director से ज्यादा मैं इसको बोलूंगा इनके अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म है। अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म की बात करें तो अपन देखेंगे कि उनका जनरल मीटिंग में अपॉइंटमेंट होता है या बोर्ड मीटिंग में अपॉइंटमेंट होता है, उनके अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म कैसे रहेंगे उसके ऊपर डिस्कशन रहेगा। सेकंड पॉइंट। थर्ड उनका टर्मिनेशन। टर्मिनेशन मतलब या तो टेन्योर उनका एंड होता है या उन टेन्योर के पहले हम लोग उनको निकालते हैं, either of it. Okay, multiple aspects है उसके अंदर कवर करने के लिए, तो टर्मिनेशन में अपन वो डिस्कस करेंगे। एंड लास्ट होगा miscellaneous point of the chapter one, जैसे डिन के बारे में आ गया डिस्कशन, ड्यूटीज ऑफ डायरेक्टर आ गया, रजिस्टर मेंटेन करने होते हैं, इंस्पेक्शन कौन कर सकता है, इसके ऊपर डिस्कशन रहेगा मालिक। तो सबसे पहले जो एकदम बेसिक है, ठीक है, ये सबको मालूम रहना चाहिए, एकदम आसान पॉइंट है। सेक्शन 149(1 बोलता है भाई मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कितने चाहिए, ओपीसी हो या प्राइवेट लिमिटेड हो या पब्लिक हो। ओके, अगर आप देखोगे स्क्रीन पे देखिए, ओके, मैं इसको हाईलाइट करते जाऊंगा जिससे आपका स्ट्रक्चर रेडी हो जाना चाहिए। ओके, और, और एक सबसे important point I missed out, ये जो सारी शीट्स है जो मैं अभी जिसमें हाईलाइट कर रहा हूं या कंटेंट है, ओके, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ समझिए, आपके पास जो नोट्स होंगे उसके बे, बे, उसको बैकअप करते रहिए। ये सारी शीट्स मैं पूरा अपना लेक्चर खत्म होने के बाद मैं एकांश को या राहुल को ईमेल कर दूंगा, वो आपको सबको ईमेल कर देंगे, तो शीट से रिवाइज करना भी आपके लिए आसान हो जाएगा। तो सबसे पहला बेसिक सेक्शन है 149(1। 149(1 बोलता है मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कितने चाहिए। तो तीन कैटेगरी है, ओपीसी लो, प्राइवेट लो, पब्लिक लो। ओपीसी में एक डायरेक्टर चाहिए मिनिमम, प्राइवेट में दो चाहिए, पब्लिक में तीन चाहिए मालिक। ओके, ये मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर है। सर मिनिमम तो समझ में आ गया, मैक्सिमम कितने रख सकते हैं? जितने चाहिए उतने रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ओके, सेक्शन 149(1 एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कर्व करता है कि भाई यार मैक्सिमम 15 आप रखते हो, 15 तक रखने में आपको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 15 के ऊपर जैसे ही आप जाओगे तो आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना होगा। मेरे ख्याल से आपको यह मालूम होगा कि जनरल मीटिंग में दो रेजोल्यूशन होते हैं, एक होता है ओआर और एक होता है एसआर। एक होता है ओआर, ओआर मतलब ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन और एसआर मतलब स्पेशल रेजोल्यूशन। ओआर बेसिकली 51% के क्राइटेरिया में बैठता है। मैं बहुत ज्यादा डिस्कस में, डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहा हूं ये, because ये अपने आईपीसी में जाता है, लेकिन we are required to known here. तो OR is basically 51% and SR is basically 3/4 वाला, ओके, जो प्रेजेंट हो गए मीटिंग में उन्होंने हाँ बोलना चाहिए, यानी ऑल टुगेदर अपन जब यूज करते हैं वर्ड 75% का क्राइटेरिया यूज करते हैं, तो एसआर होना चाहिए। यानी सर इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब 15 के नीचे कोई भी डायरेक्टर अपॉइंट किया जाएगा, 15 नंबर्स के नीचे जो भी डायरेक्टर अपॉइंट किए जाएंगे वो ओआर से होंगे, और 15 जैसे ही क्रॉस हो गया तो अपने को अपॉइंटमेंट एसआर से किया जाएगा। लेकिन ओके, इसमें दो चीज है, एग्जम्पशन आपको दिए हुए हैं, एक्सेप्शन दिए हुए हैं। सेक्शन 8 कंपनी और गवर्नमेंट कंपनी, ये दो कंपनी के लिए 15 का क्राइटेरिया एप्लीकेबल नहीं है। इसका मतलब सेक्शन 8 कंपनी हो या गवर्नमेंट कंपनी हो, 15 के ऊपर जाने के लिए, 15 के ऊपर जाने के लिए 15 का लिमिट एप्लीकेबल नहीं होगा और उनको एसआर की जरूरत नहीं होगी। यानी सेक्शन 8 कंपनी और गवर्नमेंट कंपनी में जितने डायरेक्टर चाहिए उतने डायरेक्टर वो अपॉइंट कर सकते हैं without passing the SR, special resolution. ये याद रखिए मालिक। ओके, तो ये हो गया आपका सेक्शन 149(1। ओके, अब इसमें छोटे से एग्जांपल मैंने क्या किया हुआ है, एग्जांपल्स भी रखे हुए हैं जो अपने क्लास में लिए हुए हैं ताकि जिससे और क्राइटेरिया क्लियर हो जाए। ओके, अभी एग्जांपल इसमें एक छोटा सा एग्जांपल मैं ले रहा हूं जो अपने एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आते हैं। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन बोलता है 10 डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं। ओके, एओए स्पेसिफाई करता है कितने डायरेक्टर हो सकते हैं, तो एओ ने स्पेसिफाई किया 10 डायरेक्टर अपॉइंट, 10 डायरेक्टर आप अपॉइंट कर सकते हो। अब एज्यूम कर लो 10 डायरेक्टर अपने ऑलरेडी अपॉइंट हो चुके हैं, 10 डायरेक्टर अपने ऑलरेडी अपॉइंट हो चुके हैं, 10 डायरेक्टर ऑलरेडी हो चुके हैं। मैंने क्या बताया, 15 के ऊपर गए तो एसआर चाहिए, 15 के नीचे रहे तो आपका ओआर होगा। अब मेरा क्वेश्चन आता है सर मुझे और एक डायरेक्टर अपॉइंट करना है। ओके, मेरे एओए में कितने लिखे हुए हैं 10, और मेरे अपॉइंटमेंट कितने हो चुके हैं 10 डायरेक्टर हो चुके हैं, और मुझे अगला एक और डायरेक्टर अपॉइंट करना है। तो यहां पर ये लोग बोलते हैं तो अब क्या कॉन्सेप्ट होगा सर, तो एओए में तो लिखा है 10, ओके, और आपको एक और करना है और आपके ऑलरेडी 10 हो चुके हैं तो 11 करने हैं। तो अब कॉन्सेप्ट ये है कि 11 आप डायरेक्टली एओ, एओओ, एओए यानी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन को ओवरराइड नहीं कर सकते। इसीलिए यहां पर जब आपको एक डायरेक्टर अपॉइंट करना होगा तो सबसे पहले आपको एओए यानी आर्टिकल्स को आपको मॉडिफाई करना होगा बाय पासिंग एसआर। यानी एक चीज याद रखना, 15 के ऊपर डायरेक्टर चाहिए तो एसआर चाहिए, और एओए को मॉडिफाई करना है तो भी एसआर चाहिए, या अपने आईपीसी में पड़ा होना चाहिए। ओके, एओए के लिए तो सबसे पहले क्योंकि एओए में आपके लिखे हुए थे 10, तो जैसे ही एओए आपका 10 को 11 करना है तो पहले एसआर पास करोगे, जैसे एओए को मॉडिफाई करोगे और 11 करोगे, और उसके बाद और एक डायरेक्टर जो अपॉइंट होगा वो ओआर से होगा मालिक। यानी अगर आपको या आपको समझना जरूरी है कि प-, 15 के नीचे रहे तो आपका ओआर ही रहेगा, लेकिन एओए के ऊपर सारा डिस्कशन रहेगा। ओके, अभी इसका और एक एग्जांपल मैंने लिया हुआ है, 14 डायरेक्टर अपने एओए में लिखे हुए हैं, 14 डायरेक्टर्स एओए में लिखे हुए हैं, 14 डायरेक्टर अपने पास, ठीक है मालिक। अब मेरे को 2 और डायरेक्टर अपॉइंट करने हैं और 14 मेरे पास ऑलरेडी अपॉइंटेड है, तो अब सर क्या होगा, 14 अपॉइंट करने थे, 14 ऑलरेडी अपने पास अपॉइंटेड है और 2 मुझे और अपॉइंट करने हैं, तो एओए को पहले मॉडिफाई करेंगे जिससे एसआर पास करेगा for modifying AOA, for modifying articles, जिससे हम लोग बोलेंगे कि भाई यार दो डायरेक्ट, 14 डायरेक्टर को 16 डायरेक्टर करे और उसके बाद 14 के ऊपर 15वां डायरेक्टर, 15 डायरेक्टर वो अपॉइंट होगा ओआर से और 16th वाला होगा एसआर से। यानी इन शॉर्ट ओके आपको याद रखना होगा इस तरह से आपके रिजोल्यूशन पास हो गए। तो ये दो एग्जांपल आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू जो क्वेश्चन आ चुके हैं वैसे ही मैंने डिस्कस किए हुए हैं। यानी आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन ऐसे दिया जाएगा कि भाई 14 डायरेक्टर ऑलरेडी है और आर्टिकल्स में लिखे 14 डायरेक्टर है और 2 डायरेक्टर, अ, कंपनी को अपॉइंट करने हैं, तो कैसे किए जाएँगे। तो सबसे पहले आपने लिखना है आंसर में एओए को मॉडिफाई करो। मॉडिफाई कैसे करेंगे, by passing special resolution. Okay, 14 का 16 करो, एओए में लिखो पहले, उसके बाद एक डायरेक्टर अपॉइंट करो बाय पासिंग ओआर और एक डायरेक्टर अपॉइंट होगा बाय पासिंग एसआर। ये आपका सेक्शन विद रिस्पेक्ट टू 149 कवर हो जाता मालिक। This is what 149(1। Okay, इसके क्वेश्चन आ चुके हैं, लेकिन रिसेंटली ओके अगर देखें तो इंटीग्रेटेड केस स्टडी में आपको आरटीपी में मिल जाएँगे। तो ये इंटीग्रेटेड केस स्टडी में एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपके आरटीपी में, ओके जो मई 21 का आरटीपी है उसके अंदर कवर किया हुआ है मालिक। ओके, ये कॉन्सेप्ट हो गया अपना विद रिस्पेक्ट टू मैक्सिमम। आपको याद रखना होगा, एक्सेप्शन को भी आपको ध्यान रखना होगा। एक्सेप्शन यानी, अ, बेसिकली 14 का क्राइटेरिया, 15 का criteria is not applicable to section 8 company और गवर्नमेंट कंपनी। ये लॉजिक आप दिमाग में रख लीजिए। Okay, after this is done, okay एक क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है। अभी क्वेश्चन ये था सर मैक्सिमम के ऊपर गए तो क्या करना, तो मैंने आपको बता दिया मैक्सिमम के ऊपर गए तो आपने क्या करना है, मैक्सिमम के ऊपर गए तो आपने एसआर पास करना है। मैक्सिमम मतलब कितना, 15, 15 के ऊपर कितने भी रखो ना, लॉजिक क्या है, बस एसआर पास करिए। अब प्रॉब्लम अपने पास ये नहीं है कि मैक्सिमम कितने रखे, मैक्सिमम कितने रखे उसके लिए कंपनी एक्ट ने बता दिया। प्रॉब्लम है अगर what if आप मिनिमम के नीचे चले गए, तो मिनिमम के नीचे चले गए तो आपके पास 3 सेक्टर आपको दिए हुए हैं। ओके, मिनिमम मतलब क्या थे आपको अगर याद होगा, मिनिमम कितने थे, 1 2 3। ओपीसी रहा तो 1 चाहिए डायरेक्टर, प्राइवेट रहा तो 2 चाहिए और पब्लिक रहा तो 3 चाहिए। तो अब यहां पर what if number of director fall below minimum. Okay, पहला पॉइंट, अगर number of director below minimum गया बट कोरम अचीव हो रहा है, number of director below minimum गया बट कोरम अचीव हो रहा है, इस केस में ओके आप याद रखना बोर्ड मीटिंग रखनी चाहिए। इस केस में आपको ध्यान रखना होगा, आपने बोर्ड मीटिंग करनी चाहिए, आपने बोर्ड मीटिंग करनी चाहिए और बोर्ड मीटिंग में आपने नया डायरेक्टर अपॉइंट करना चाहिए और बोर्ड मीटिंग में कोई भी दूसरा डिस्कशन नहीं होगा। सर इसका एग्जांपल क्या होगा अगर मिनिमम के नीचे गया और कोरम है, और कोरम का चैप्टर 2 है, ओके एक आधे पौने 45 मिनट्स के बाद अपना डिस्कशन में आएगा चैप्टर 2। कोरम मतलब, अ, आपके जितने भी डायरेक्टर्स है प्रेजेंट होने चाहिए, उसका कोरम मतलब ultimately something which is required to start of the meeting, यानी minimum number of director should be present in a meeting. तो 1/3 ऑफ the total strength और 2 which ever is higher, ये डिस्कशन किया हुआ है ओके चैप्टर 2 में। तो अब एज्यूम करो, अब प्रा-, पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, 3 डायरेक्टर है पब्लिक में, मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर कितने चाहिए, 3 चाहिए।
तीन है और कोरम कितना रहेगा इसका, one third, one third of three मतलब कितना हुआ वन और टू, which ever is higher, तो दो मिनिमम चाहिए ही चाहिए। तो अब एज्यूम करो तीन, तीन थे अपने पास और एक छोड़ के चला गया, तो अब बिलो मिनिमम चला गया है, okay, but quorum is there, यानी दो तो है ही, तो board meeting appoint, board meeting लाओ और एक एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट करो और अल्टीमेटली कंटिन्यू करो। तो ये पहला सर्कमस्टेंसेस अगर मिनिमम के नीचे गया, याद रखो आपको क्वेश्चन आया कि भाई अगर number of director fall below minimum हुआ तो क्या करने का, तो भाई बिलो मिनिमम हुआ तो अगर कोरम हो रहा है तो कोरम मतलब बोर्ड मीटिंग बुलाओ, अपॉइंट करो नया डायरेक्टर। दूसरा बिलो मिनिमम हुआ लेकिन कोरम नहीं हो रहा है, सर उसका मतलब क्या, एग्जाम्पल ओके तीन डायरेक्टर थे, तीन में से दो छोड़ के चले गए, या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है दो डायरेक्टर है एक छोड़ के चला गया, अभी एक तो कोरम नहीं हो सकता मालिक। इस केस में बोर्ड मीटिंग अकेला या ईजीएम, इस कंटेक्स्ट में जो भी होगा, okay we need to understand, we need to achieve quorum, यानी यहां पर क्या होगा, जनरल मीटिंग बुलाइए और जनरल मीटिंग में डायरेक्टर को अपॉइंट कराइए। ओके, बोर्ड मीटिंग करना बहुत मुश्किल होगा क्योंकि अकेला डायरेक्टर, ये बोर्ड मीटिंग में अपॉइंटमेंट नहीं होगा। इसके लिए यहां पर अचीव कोरम करने के लिए आपको बोर्ड मीटिंग, जनरल मीटिंग बुलानी पड़ेगी और एक डायरेक्टर अपॉइंट करना पड़ेगा। फिर कोरम अचीव करिए और कोरम अचीव करके बोर्ड मीटिंग अचीव करिए, बोर्ड मीटिंग में वापस और एक डायरेक्टर अपॉइंट करिए और minimum number of directors achieve कर लीजिए। This is out your second second criteria. और third is directorless company. Sir directorless company मतलब क्या, सारे डायरेक्टर ने एक साथ में रिजाइन कर दिया या सारे डायरेक्टर की एक साथ में डेथ हो गई, what ever it may be. अगर ऐसा हुआ तो इस केस में क्या होगा, 168.3, ओके, एक, आ, हाफ एन आवर के बाद डिस्कशन करते हैं 168.3, जहां पर सब लोग एक साथ में रेजिग्नेशन करते हैं या सब लोग एक साथ में छोड़ के चले जाते हैं। तो इस केस में क्या होना चाहिए, इस केस में दो ही क्राइटेरिया होंगे, या तो promoter of the company, okay, वो थे वो अपॉइंट करेंगे कौन होना चाहिए डायरेक्टर, या ऑल टुगेदर सीजी के पास चला जाएगा, ये क्राइ-, ये, ये मैकेनिज्म सीजी के पास चला जाएगा और सीजी अपॉइंट करेगा। This is your second point, number of directors fall below minimum. तो सबसे पहला सेट जो अपन देख रहे हैं वो 149.1, ओके, यहां पर कवर हो जाता है। तो पहला पॉइंट बेसिक में से who should be director and how many number should be a director, this is what we have covered. Second, number of directorship, okay, 165 क्या बोलता है, ओके, पहला हो गया कौन कंपनी में कितने डायरेक्टर होने चाहिए, कंपनी में कितने डायरेक्टर होने चाहिए, मिनिमम और मैक्सिमम समझ में आ गया। अब एक डायरेक्टर कितनी कंपनी में डायरेक्टर बन सकता है, एक डायरेक्टर कितनी कंपनी में डायरेक्टर बन सकता है। ऐसा तो नहीं हो सकता मैं 100 के 100 कंपनी में डायरेक्टर बन जाऊंगा। अगर मैं 100 कंपनी में डायरेक्टर बनूंगा तो कहीं पर भी मैं अच्छे से ध्यान नहीं दे पाऊंगा मालिक। So for that purpose, okay, there is a curb by given by Companies Act and that is section 165. 165 बोलता है डायरेक्टर मैक्सिमम 20 कंपनी में डायरेक्टर बन सकता है। डायरेक्टर मैक्सिमम 20 कंपनीज में डायरेक्टर बन सकता है। I am using the word director, director बन सकता है। और 20 कंपनीज में इन लोगों ने डिवीजन कैसे किया हुआ है अगर आप देखोगे, ओके, 20 कंपनी का डिवीजन is done, maximum 20 में मैक्सिमम बन सकता है और 20 में से भी 10 पब्लिक कंपनी या private company which is a subsidiary और holding of public company maximum 10 हो सकता है। यानी इन शॉर्ट एकदम सिंपल टर्म में बात करें तो 20 में तुम डायरेक्टर बन सकते हो और उसमें से 10 कंपनी में, कौन सी कंपनी, पब्लिक कंपनी में तुम डायरेक्टर बन सकते हो, उससे ज्यादा में डायरेक्टर नहीं बन पाओगे। ये कॉन्सेप्ट आपको डिफाइन किया हुआ है। This is something which has been defined with maximum number of directorship. Okay, अब इसके एक छोटे से एग्जांपल दिए मैंने। ओके, 8 पब्लिक कंपनी में डायरेक्टर हूं और 12 प्राइवेट में हूं, कोई दिक्कत है क्या? आंसर is no, क्योंकि कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैक्सिमम कितना हो रहा है, 20 हो रहा है, और पब्लिक कितनी होनी चाहिए मैक्सिमम 10।
ओके, 10 पब्लिक कंपनी में है, 12 प्राइवेट में है, प्रॉब्लम आएगा क्योंकि आपको मैक्सिमम 20 चाहिए थे, तो यहां पर कितने हो गए, 22 हो गए, तो 20 के ऊपर चले गए, तो यहां पर ये सेक्शन का वायलेशन हुआ। और दूसरा क्राइटेरिया, 12 पब्लिक कंपनी है और 5 प्राइवेट है। अगर देखा जाए टोटल तो 17 है, 17 में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम है। ओके, पब्लिक कंपनी आपको मैक्सिमम कितनी चाहिए थी, 10 ही चाहिए थी, तो इसमें भी वायलेशन हुआ है, तो सेक्शन 165 वायलेट हुआ है, तो इसकी जो सेक्शन की पेनल्टी होगी और इसके साथ और एक कुछ क्राइटेरिया आगे डिस्कस में आएगा, वो अपन को ध्यान में रखना होगा। ओके, और एक दूसरा पॉइंट, 10 पब्लिक कंपनी है और 12 प्राइवेट कंपनी है, कोई दिक्कत है क्या? आंसर इज यस, अपन ने डिस्कस किया ना, 22 हो गए, 20 के ऊपर चले गए, तो यहां पर अपने को 10 पब्लिक और 10 प्राइवेट मैक्सिमम इस क्राइटेरिया में जाना है। लेकिन ये काउंट करते हुए इन्होंने बोला है दो कंपनी को बाहर निकाल दो। दो कंपनी कौन सी बाहर निकाल दो? अगर आप स्क्रीन पे देखोगे तो आपको दो कंपनी बाहर निकालने बोली हुई है, वो डॉर्मेंट कंपनी और सेक्शन 8 कंपनी। इसका मतलब क्या हुआ सर, अगर आप डॉर्मेंट कंपनी के डायरेक्टर हो या सेक्शन 8 कंपनी के डायरेक्टर हो तो इस केस में इस 20 के काउंट में आपको डालने की जरूरत नहीं है। Okay, logic is very simple यार, अगर अपन ये 20 के अकाउंट में डालेगा तो सेक्शन 8 कंपनी के कोई डायरेक्टर बनने की कोशिश नहीं करेगा, और डॉर्मेंट कंपनी के डायरेक्टर बनने के लिए लॉजिकली काम ज्यादा नहीं होता है, डॉर्मेंट कंपनी में काम ज्यादा नहीं होता है, तो डायरेक्टर दूसरी कंपनीज में ध्यान दे सकता है, तो इसलिए ये दो क्राइटेरिया निकाल दिए गए हैं। This is what you need to understand. तो बॉस 165 क्लियर कट बोलता है कि भाई maximum number of directors, maximum number of directors, maximum number of directors जो होते हैं वो कितने, आ, मतलब एक डायरेक्टर मैक्सिमम नंबर ऑफ कितनी कंपनीज में डायरेक्टर बन सकते हैं, वो है 20, उसमें से 10 निकालोगे वो है पब्लिक कंपनी और private company which is subsidiary और holding company of public company, तो वो आपको 10 में क्राइटेरिया में फिट करना है। सर इसकी पेनल्टी कितनी है? इसकी पेनल्टी है 5000 पर डे। ओके, और इसकी लिमिट नहीं है, लिमिट नहीं है इसका मतलब क्या है? ओके, जितना पेनल्टी होते जाएगा 5000 पर डे के हिसाब से उतना उसको अमाउंट आएगा। सर ये 5000 पर डे कब से लगेगा? जिस दिन इसने वायलेट कर लिया, जिस दिन डायरेक्टर ने वायलेट कर लिया। एग्जांपल, ऑलरेडी मैं 20 कंपनी का डायरेक्टर था जिसमें से 10 पब्लिक कंपनी थी, 10 प्राइवेट कंपनी थी, अभी और एक पब्लिक कंपनी आई और मैं डायरेक्टर बन गया उसका। जिस दिन से मैं डायरेक्टर अपॉइंट हुआ है उस दिन से 5000 पर डे रहेगा। लेकिन 5000 per day is not a big deal मालिक। The problem basically, the problem <clears throat> okay, uh, <clears throat> the problem basically, the problem is basically here. Okay, so English में I, I'll just take it in English. Uh, मेरे को देखा, मैं I just saw it. So the problem basically here is, okay, the, the once you violate this section, once you violate this section, you become disqualified or you need to vacate the position. So disqualification is attracted, and that is what we'll be discussing later on. So 165 says there is a limit on directorship. Make sure you remember this limit. Okay, again very important criteria. Okay, ये होने के बाद the next section comes is, okay, the consent of the director. See, first we understood, okay, how many com-, uh, company में कितने director होने चाहिए, how many director should be there in company. Then a com-, person can be in director in how many companies. Then, okay, there should be a consent which is given by director, and this consent is given under section 152. Okay, आराम से. Consent is given in two format. One is DR2 and one is DR12. DR2 is given by director to company, director to company DR2, and company to ROC is DR12. What is this, uh, DR2 and DR12? This is something which is called a form name. Form name मतलब DR2 और DR12. Okay, ये एक कंपनी के एक फॉर्म है, कंपनी एक्ट के फॉर्म है जो अपने को सबमिट करने होंगे, जिसमें अपन कंसेंट देंगे। Will be giving a consent. In DR2, director will give a consent to the company that boss, I am okay to work as a director and I am not disqualified under any of the section of the Companies Act. Okay, I am eligible to work as a director. उसमें I'll be giving my DIN and everything. Okay, so when DR2 should be submitted by director to the company, the DR2 should be submitted, okay, on the day of appointment, on the day of appointment or before the appointment. It is not after the appointment. Okay, on the day of appointment or before the appointment, DR2 should be submitted by the director to the company. Once director is appointed in the company, okay, DR12 is submitted by company to ROC within 30 days of appointment. यानी if suppose, uh, today we have, uh, अपन आज, uh, uh, resolution pass करते हैं, अपन आज resolution pass करते हैं और आज अपॉइंटमेंट हो चुका डायरेक्टर का, then we require 30 days. Within 30 days DR12 should be submitted. Okay, किसको? Company to ROC. This is what you need to understand. This is subsection 152, okay, 152(5), ये आपने ध्यान रखना है। So 152(5 is something which you need to understand. DR2, okay, director company को देगा और DR12, okay, company ROC को देगी, ठीक है। ओके, DR2 कब देना है? बिफोर और आफ्टर, uh, बिफोर और on the day of appointment. And DR12 कब देना है? आफ्टर the day of appointment, मतलब, uh, जैसे ही अपॉइंटमेंट हो जाएगा विद इन 30 डेज DR12 submit किया जाएगा। ओके, लेकिन टू केसेस में आपको एग्जम्पशन में ध्यान देना होगा, टू केसेस में एग्जम्पशन ध्यान देना होगा। Okay, first is DR2. Okay, so when I say DR2, कौन देगा? DR2 will be given by director to company and DR12 is given by company to ROC. Government company में where directors are appointed by central government or state government, both, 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 both consent are not required. यानी DR2 and DR12 both is not required. DR2 and DR12 both is not required. Please do understand. DR2 and DR12 both is not required. ये अपने को ध्यान रखना होगा for government company. And okay, one more criteria, when there is a concept of reappointment of retiring director and director is appointed by tribunal. There are certain cases, कुछ केसेस अपन देखेंगे आगे जहां पर डायरेक्टर ट्रिब्यूनल अपॉइंट करता है, उस केस में DR12, okay, आपको सबमिट करना पड़ेगा, DR2 submit करने की जरूरत नहीं रहेगी and that is exempt. This is something which is section 152(5). यहां पर अपनी पहली बेसिक कहानी खत्म हो गई। This is something, okay, basic start, logic over. So please do understand, consent को आप कैसे ध्यान रखोगे? Consent is given in every case, okay, where director, uh, is giving a consent DR2 to company and DR12 to, uh, company is giving to ROC. But both DR2 and DR12 is not required in case of government company where director is appointed by CG or SG. And DR2 is not required where director is reappointed. What is reappointment? दो मिनट के बाद देखते हैं, मतलब नेक्स्ट, uh, पांच मिनट में देखते हैं मालिक। And okay, the where director is appointed by tribunal, तो कंपनी को कंसेंट देने की जरूरत नहीं है। ओके, खाली आरओसी को अपडेट करना पड़ेगा कि भाई ये डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है, DR12 देना पड़ेगा मालिक। भारत माता की जय। That's it, this is your basic.
ओके, तो most probably now please do understand basic structure में अपने को समझ में आ गया, हाँ ठीक है, now this much director is required, this much appointment can be done and DR two DR twelve is required. Make sure you remember the exemption, exemption or exceptions, whatever, uh, wordings can be there, it can be exemption also, it can be exception also. जैसे example, okay, आपको already पता है 149, okay, maximum number of director is not applicable to, okay, section 8 company और government company. Number of directorship 20 की लिमिट में ये, okay, which is not to be covered, it is basically dormant company and section 8 company. Okay, and DR2 and DR12 both is not required in case of government company, okay, where appointment is done by CG or SG, and D R two, DR2 is not required where there is a reappointment or, uh, the retiring director is getting reappointed or the director is appointed by tribunal. Okay, ये केसेस में आपने ध्यान रखना। Now we are going with a types of director. Okay, make sure ये आराम से लीजिए because this is very important structure now. Okay, because, uh, my target when, uh, comes to chapter 1, now it's come to where major discussion or major problems comes. Okay, and that is types of director. Now when I say types of director, it means basically does director, different types of director will have different powers? Answer is no. Powers and everything is same. सब कुछ सेम है मालिक, पावर हो या जो भी हो, एवरीथिंग is same, सब कुछ सेम है, कोई पावर और का नहीं है। इनका खाली अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म और टेन्योर इज डिफरेंट। यानी आप जो यहां पर स्क्रीन पे देख रहे हो मालिक, यहां पर जो स्क्रीन पे जा रहा है, यहां पर अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म अलग होगा और उनके टेन्योर अलग होंगे, दैट्स इट। पावर्स जो काम उनको करना है, एवरीथिंग रिमेन सेम। तो डायरेक्टर कोई मैकेनिज्म से अपॉइंट किया गया है तो आपने ऐसा नहीं सोचना है नहीं उसके पास पावर कम होगा, इसके पास पावर ज्यादा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। Power, every director will have same powers, the only thing is उनके अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म चेंज करना है। तो आपको क्या ध्यान रखना है, यानी अभी नेक्स्ट हाफ एन आवर 40 मिनट, मतलब हाफ एन आवर का कॉन्सेप्ट है, यहां पर आपने ध्यान रखना है कि ये डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कैसा हो रहा है, how the director is appointed, and the second most important element is director appoint हो गया, उसका टेन्योर कब तक है, how much till how much time he will work. Okay, तो फर्स्ट ऑफ ऑल, ओके, पहले तीन टाइप पे अपन बात करते हैं। Okay, everybody on the screen now, there is a first three type. पहले मैं टाइप को याद रखा देता हूं। पहले तीन टाइप कौन सा है? पहला है फर्स्ट डायरेक्टर, कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई, पहला director, that is your first point, 152(1, section 152(1। उसके बाद है 152 6 एंड 7, सबसेक्शन 6 एंड 7, जहां पर रिटायरिंग एंड नॉन रिटायरिंग, जिसको हम लोग बोलते हैं rotational and non rotational, and from rotational there will come retiring and non retiring director. तो rotational, non rotational, retiring, non retiring, 152 6 and 7, आराम से यार। And then comes 160, other than retiring director. Okay, तो तीन क्राइटेरिया क्या है? What is a basic common thing in all three? यानी 152 1, 152 6 7 and 160। What is a common thing? Common क्या है मालिक? कॉमन, कॉमन क्या है? कॉमन क्या है?
कॉमन क्या है? Common is basically all three appointments are basically from general meeting perspective. General meeting, ये तीनों अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग के पर्सपेक्टिव से जाएँगे। ओके, वो डिस्कस करेंगे हम लोग। तो भाई याद रखना, पहला डायरेक्टर अपॉइंट कैसे किया जाएगा, उसके बाद साइकिल वाला डायरेक्टर, साइकिल मतलब हर साल कैसे अपॉइंट किया जाएगा, एवरी ईयर कैसे अपॉइंट किया जाएगा, एंड किसी को नए जन को डायरेक्टर बनना है, एग्जांपल मुझे डायरेक्टर बनना है, मुझे कोई रिलायंस कंपनी का डायरेक्टर बनना है, अभी बनना है, मेरा, मेरा मन किया रिलायंस कंपनी में डायरेक्टर बनना है, ओके, तो मेरे पास जो मैकेनिज्म होगा वो होगा 160 सेक्शन, सेक्शन 160 वाला, other than retiring director, okay, यानी new director as such, okay. उसके बाद आप देखोगे तो आपको चार और नाम मिलेंगे, additional, alternate, nominee and casual vacancy, additional, alternate, nominee and casual vacancy, 161 1, 161 2, 161 3, 161 4, okay. ये चार में कॉमन क्या है? ये चार में इनके अपॉइंटमेंट बोर्ड मीटिंग से होते हैं, बोर्ड मीटिंग से होते हैं मालिक। ऊपर के तीन अपॉइंटमेंट कौन से मीटिंग से होते हैं? जनरल मीटिंग से। नेक्स्ट चार अपॉइंटमेंट किस कौन से होते हैं? बोर्ड मीटिंग से, ये ध्यान रखिए मालिक। ओके, एंड उसके बाद है ना, ओके, एक पंचायती सेक्शन से, पंचायती मतलब इनके अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग में भी होते हैं, बोर्ड मीटिंग में भी होते हैं, पर जनरल मीटिंग मेन क्राइटेरिया है, लेकिन ये है ना इनके क्राइटेरियाज कुछ फिक्स्ड है, क्राइटेरियाज दिए हुए हैं, तो वो क्राइटेरिया अपने को देखने होंगे। एक होगा एसएसडी, एसएसडी का फुल फॉर्म होता है स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर, और एक है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, उसके साथ है रेसिडेंट डायरेक्टर, वुमेन डायरेक्टर, और उसके बाद voted individually and proportional representation को अपन बाद में देखते हैं। तो सबसे पहले ओके, ये 7.7 नाम याद अच्छे से रख लीजिए, देख लीजिए मैं 7 नाम याद रख रहा हूं, और अपना याद रखने का तरीका, एक बार याद रखने का तरीका आ गया तो आपको वो मैकेनिज्म याद रहेगा। First director, rotational non rotational, उसके बाद other than retiring director, other than retiring director, उसके बाद additional, alternate, nominee and casual vacancy. पहले बात करते हैं first director. Sir first director कौन होगा? फर्स्ट डायरेक्टर सेक्शन 152(1 गवर्न करता है। जैसे ही कंपनी इंकॉर्पोरेट होगी, आर्टिकल्स जब रजिस्टर्ड हो गए तो आर्टिकल्स में लिखा होगा कि फर्स्ट डायरेक्टर कौन बनेगा, आर्टिकल्स में लिखा होगा फर्स्ट डायरेक्टर कौन बनेगा, ओके, ये लिखा होगा, ओके, वो लोग फर्स्ट डायरेक्टर बनेंगे मालिक। ठीक है मालिक, ठीक है, फ्रीज दिमाग में रह गया मालिक, दिमाग में रह गया, ठीक है। यानी फर्स्ट डायरेक्टर कैसे डिफाइन किए जाएँगे? आर्टिकल्स में नाम होगा। सर what if articles में नाम नहीं होगा? सर आर्टिकल्स में नाम नहीं लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है इन लोगों का नाम, ठीक है। तो जो सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम है, जो सब्सक्राइबर्स है, सब्सक्राइबर, सारे सब्सक्राइबर मिलके दे बिकम, दे बिकम, जो सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम है, they become the deemed first director. I am using the word clearly, आपने ध्यान रखना है, डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर, यानी वो फर्स्ट डायरेक्टर नहीं है, माना जा रहा है सेक्शन के हिसाब से डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर। तो याद रखना, तो फर्स्ट डायरेक्टर के दो पॉइंट है। पहला, अगर नाम लिखा हुआ है आर्टिकल्स में, ओके, वो फर्स्ट डायरेक्टर है। जिसका नाम अगर बाई चांस आर्टिकल में नाम ही नहीं लिखा है कि कौन डायरेक्टर होने वाला है, तो उसमें जो जो सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम है वो डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर माने जाएँगे, डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर। तो सर ठीक है, फर्स्ट डायरेक्टर समझ गया। मैंने आपको क्या बताया स्टार्टिंग में, जब अपन टाइप्स पढ़ रहे हैं तो आपने दो चीज पे ध्यान देना है। मैं वापस बोल रहा हूँ एकदम क्लियर कट, ओके, एकदम I am, I am very clear with this terminology. When I am discussing types, you just remember two things. Two things, आपने दो चीजें ध्यान रखनी है। पहली, इनका अपॉइंटमेंट कैसे होगा और इनका टेन्योर कब तक है। ये दो आपके दिमाग में बैठ गए ना मालिक, ओके, मां कसम तोड़ है। दो चीज आपके दिमाग में बैठनी चाहिए। Two things you need to keep in mind. First, appointment कैसे होगा और टेन्योर। टेन्योर भूलो मत, because tenure is main thing as such. Okay, तो 152 फर्स्ट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट आप समझ गए मालिक, फर्स्ट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट आप समझ गए, फर्स्ट डायरेक्टर अपॉइंट कैसे किया जाएगा। तो now you understood first director appointment will be done by, okay, articles में नाम लिखा होगा वो फर्स्ट डायरेक्टर है या डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर है, either of it, okay, subscriber जो बोले। अब पॉइंट ये है कि इनका टेन्योर कब तक है। The next point is tenure कब तक है। हाँ, या, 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 डोंट वरी, डोंट वरी, हाँ आप आराम से रखिए। ओके, क्वेरीज अपन लेंगे, पहले एक बार इसको समझ लीजिए, शायद तब तक आपकी सारी क्वेरीज क्लियर हो जाएगी, because I am going from a ground root and, uh, make it clear. हाँ, chapter 1 2 3, chapter 1 2 3 I am taking थोड़ा सा लेंदी, मतलब वो उसी को I am spending a good time. अगर ये इसको मैं सिर्फ रिवीजन मोड में करूँ तो रिवीजन मोड में करना होता तो सिर्फ मैं पॉइंट रिवाइज करता था। तो 1 2 3 आई बी थोड़ा सा, uh, एक्सप्लेनेशन में, I am giving an explanation and I am going ahead with an examples. Okay, 4 5 6 आगे वाले जो चैप्टर्स होंगे, okay, they are very easy and they can go with a flow also. So 1 2 3 I am just taking, uh, आराम से मालिक। ओके, तो you will get everything clear, मतलब I am not in hurry with respect to this point, don't worry. Okay, I am having a time, I am having ample of time, there is no work as such, आराम से जिंदगी चल रही है। But main point is I want to ensure optimum utilization of resources at your end also. तो जिनकी एग्जामिनेशन है, I don't want to majorly waste their time and ultimately जाना चाहिए, अच्छे से दिमाग में जाना चाहिए। तो पहला पॉइंट आप दिमाग में रखिए कि भाई फर्स्ट डायरेक्टर कौन होगा। तो आपने अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म समझ लिया मालिक, यू अंडरस्टूड अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म कि फर्स्ट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कैसे होगा। सर लेकिन टेन्योर कब तक है फर्स्ट डायरेक्टर का, दिस इज इंपॉर्टेंट। मैं बोल रहा हूं वापस, हाँ, because I will, uh, make a glitch in some other point. हाँ, ओके, तो टेन्योर कब तक होगा, तो me please do understand, first director जो लिखा होगा, दो तरह से फर्स्ट डायरेक्टर अपॉइंट हो रहे हैं। फर्स्ट इज जिसका नाम एओए में है, और सेकंड अगर नाम एओए में नहीं है तो डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर है। तो अब यहां पर दो टेन्योर एंड होंगे। फर्स्ट, ओके, जो फर्स्ट डायरेक्टर नाम लिखा है वो 152 6 7 साइकिल में जाएंगे, 152 6 7 साइकिल में जाएंगे, 152 6 7 साइकिल में जाएंगे। अब ये सर 152 6 7 साइकिल क्या होगा, दो पांच मिनट में आने वाला है। 152 6 7 के साइकिल में जाएंगे। ओके ठीक है, देखते हैं। वो रोटेशनल नॉन रोटेशनल बोला ना मैंने, रिटायरिंग नॉन रिटायरिंग, वो साइकिल में घुस जाएंगे। यानी आपको ये समझना है जो फर्स्ट डायरेक्टर है ना वो डायरेक्टली फर्स्ट एजीएम में जाके ओके छोड़ नहीं देंगे, वो साइकिल में घुस जाएंगे। ओके, पर डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर का प्रॉब्लम है। ओके, क्योंकि डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर के लिए one of the major problem is they can not enter into cycle because they are deemed.
सो इस केस में क्या करना है, स्क्रीन पे सब लोग का ध्यान जाना चाहिए। इस केस में क्या करना है, सबसे पहले ईजीएम बुलानी है। ईजीएम इज व्हाट? एजीएम नहीं, ईजीएम। ईजीएम बुलाना है। ईजीएम मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग बुलाना होगा। ऐसी केसेस में, कौन से केसेस में, डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर के केसेस में ईजीएम बुलाना होगा और ईजीएम में ओके डायरेक्टर को अपॉइंट करना होगा। ईजीएम में, एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग में एजीएम के पहले ईजीएम बुलाना होगा और उसमें डायरेक्टर को अपॉइंट करना पड़ेगा। ओके, आपको समझना जरूरी है। यानी डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर का टेन्योर कब तक है? एजीएम तक नहीं होगा। फर्स्ट डायरेक्टर का टेन्योर कब तक है? एजीएम तक है। फर्स्ट डायरेक्टर का टेन्योर कब तक है? एजीएम तक है। डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर का टेन्योर कब तक होगा? एजीएम के पहले आपको ईजीएम बुलाना पड़ेगा और ईजीएम में, ईजीएम में ईजीएम तक होगा और ईजीएम में फिर न्यू अपॉइंटमेंट होंगे। सर वो ईजीएम में अपॉइंटमेंट कैसे होंगे? सेक्शन 160, अपन ने बात किया ना, तीन सेक्शन है। ओके, ऊपर वाला सेक्शन 160 अदर देन रिटायरिंग डायरेक्टर, तो ईजीएम में 160 यूज किया जाएगा और अपॉइंट किया जाएगा और वो जो ईजीएम में अपॉइंटमेंट होंगे वो साइकिल में जाएँगे। इन शॉर्ट, ओके, कान खुले, एकदम कान खुले, एकदम कान खुले, एकदम कान खुले मालिक। इन शॉर्ट मैं आपको बता दूँ, स्क्रीन पे सबका ध्यान, मैं सिर्फ जनरल मीटिंग की बात कर रहा हूँ, सिर्फ जनरल मीटिंग की बात कर रहा हूँ। ओके, याद रखना 152 6 और 7 ये है rotational and non rotational, rotational and non rotational, rotational and non rotational. Please understand, ये रोटेशनल नॉन रोटेशनल है। कभी भी रोटेशनल नॉन रोटेशनल डायरेक्टली कोई बन ही नहीं सकता। Never ever, never ever, never ever, never ever. Okay, कोई भी डायरेक्टली रोटेशनल नॉन रोटेशनल, मैं आज जाते ही रोटेशनल नॉन रोटेशनल में नहीं आएगा। इसको आने के लिए अपॉइंटमेंट दो मैकेनिज्म से होंगे, यानी साइकिल में जाने के लिए दो मैकेनिज्म से अपॉइंटमेंट होंगे। एक होगा 152 1 विच इज कॉल्ड फर्स्ट डायरेक्टर, ये समझ लो और ये समझा कि नहीं मेरे को बताओ, हाँ, बिकॉज ये होगा या तो 160, सेक्शन 160 जो न्यू अपॉइंटमेंट होगा, और सेक्शन 160 से जो न्यू अपॉइंटमेंट होगा वो 152 6 7 में जाएगा, या फर्स्ट डायरेक्टर होगा वो 152 6 7 में जाएगा। यानी to become a rotational and non rotational director you need to have appointment before entering into cycle, before entering into cycle, before entering into cycle, you need to be appointed. Either you can be a first director, I am again using the word first director, I am again using the word first director, or you need to enter through 160 mechanism, then only you can enter into 152 6 7. Please understand. Okay, अगर ये समझ में आ गया तो काम खत्म हो गया। That is your first director का कॉन्सेप्ट है। तो इसका मतलब, इसका मतलब एक छोटा सा कंक्लूजन कर लेते हैं, खत्म कर लेते हैं। ओके, इसका मतलब क्या होगा, जो फर्स्ट डायरेक्टर डीम्ड होंगे, डीम्ड मतलब कौन से हुए मालिक, जिनका नाम ऐसी कंपनी है जिसमें एओए में लिखा ही नहीं है डायरेक्टर कौन है। In that case all subscribers become a deemed director. तो डीम्ड डायरेक्टर ईजीएम बुलाएँगे, ईजीएम बुलाएँगे, ईजीएम में 160 सेक्शन यूज करेंगे, 160 सेक्शन, ओके आगे आने वाला है। 160 मतलब डायरेक्टर अपॉइंट करना है अदर देन रिटायरिंग, और 160 करके डायरेक्टर को अपॉइंट करेंगे and then they will enter into cycle.
ये पॉइंट आपने समझना है। ओके, और ये अभी नहीं समझा तो एक पांच दस मिनट, एक one fifty two six seven और वन सिक्सटी हो जाए उसके बाद क्लियर कर देते हैं। ओके, सो नेवरदलेस दिमाग में ये डाल देना, ओके, कि भाई फर्स्ट डायरेक्टर दो तरह के होते हैं, ठीक है मालिक, ये क्लोज कर दो। ओके, तो one fifty two one close, first director deem first director, okay, appointment कैसा होता है और टेन्योर कैसा होता है, खत्म करो। 152 6 and 7. Now we are going on one of the most important section and one of the complicated section. One of the complicated इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि there is major things which come into picture, जहां पर ये लगता है कि साला ये सेक्शन में दो तीन पॉइंट के एम्बिग्यूटी आ जाती है। तो let's make it clear and आराम से जाते हैं। 152 6 7 क्या बोलता है, प्लीज अंडरस्टैंड, कान खुले एकदम आराम से, हाँ, because, uh, next, uh, 5 minutes you will be into my, uh, system. Okay, 152 6 7 बोलता है AGM only. Again I am very clear with the word AGM only, AGM only, AGM only, EGM नहीं, AGM only. तो 152 6 7 is applicable to AGM. In every AGM, in every AGM, total number of directors will be divided. Total number of directors will be divided into, total number of directors will be divided into two parts. One will be rotational director and one will be non-rotational director. Now because अपन बेयर एक्ट और ये पढ़ नहीं रहे तो अपन फटाफट डिस्कस कर रहे हैं। Okay, total number of directors, every AGM बोल रहा हूं, every AGM, हर AGM में टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स को डिवाइड किया जाएगा दो पार्ट में, एक होगा रोटेशनल और एक होगा non rotational. Okay, bare act ने क्लियर कट बोला है not less than two third of total number of directors will be rotational. अब ये रोटेशनल नॉन रोटेशनल क्या है मैं डिस्कस करता हूं, दो मिनट रुकिए। Okay, not less than two third will be rotational director, इसका मतलब क्या है? ओके, जो भी टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर है उसका टू थर्ड निकालेंगे और उससे ज्यादा, नॉट लेस देन बोला है इसलिए उससे ज्यादा, टू थर्ड या टू थर्ड से ज्यादा। Okay, not less than two third, two third या टू थर्ड से ज्यादा रोटेशनल डायरेक्टर होंगे। और जो बैलेंस होगा, बैलेंस, बैलेंस वन थर्ड मत बोलना कभी भी, balance is not less than two third का बचा हुआ portion. Okay, that is, that is non, non rotational director. Sir what is the difference between rotational and non rotational? Non rotational director मतलब ये डायरेक्टर रिटायरिंग साइकिल में नहीं जाएंगे, साइकिल में नहीं जाएंगे, साइकिल में नहीं जाएंगे, साइकिल में मतलब ये लोग डायरेक्टर रिटायर नहीं होंगे। ओके, और जो रोटेशनल होंगे वो साइकिल में जाएंगे और रिटायर होने की कोशिश करेंगे, जिसमें उन्होंने फर्दर डिवाइड किया है rotational director are further divided into two point and that is called retiring director and non retiring director. Okay, मेरा पहला क्वेश्चन एकदम क्लियर कट है। पहला पॉइंट ये दिमाग में डालो, ये सिर्फ एजीएम में होता है, ये एजीएम में होता है, ठीक है। तो एजीएम में क्या होता है, जितने टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर वो लाइए उसको मल्टीप्लाई बाय कीजिए two third, not less than two third को रोटेशनल बनाइए, ठीक है मालिक। तो जो बैलेंस है वो कौन है, नॉन रोटेशनल, ठीक है। ओके, जो रोटेशनल है उसको वापस वन थर्ड से डिवाइड कीजिए, वन थर्ड से मल्टीप्लाई कीजिए और जो आपको नंबर आएगा that will be retiring director, और जो बैलेंस होगा that will be non retiring director. फर्क क्या होगा मालिक, फर्क इतना है, यहां पर स्क्रीन पे देखिए, यहां पर जब मैं रोटेशनल बोल रहा हूं, ये रोटेशनल है, स्क्रीन पे देखिए, total number of director divided into two, rotational and non rotational. Two third of total number of director is rotational, ये याद रखना, ये नॉट लेस देन है। उसके बाद उसका one third of rotational director is retiring director and balance is non retiring director. लेकिन यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्लियर है, अगर ये पॉइंट थ्री थ्री आया है तो आपको पहला वाला नंबर लेना है और पॉइंट सिक्स सेवन आया तो अगला नंबर लेना है। यानी यहां पर याद रखना one third of rotational, one third of rotational, one third of rotational is आपको पॉइंट थ्री थ्री आया तो पहले वाले नंबर पे जाना है और पॉइंट सिक्स सेवन आया तो अगले वाले नंबर पे। ओके, यही ऊपर वाले में डिफरेंस था। जब रोटेशनल कर रहे थे हम लोग बोल रहे थे टू थर्ड से मल्टीप्लाई करेंगे नॉट लेस देन, तो उसमें आगे का नंबर लेना है। ओके, इसके एग्जांपल मैं डिस्कस कर रहा हूं, बट बिफोर that ये लॉजिक क्लियर रख लीजिए आपके दिमाग में। एक स्क्रीन पे एग्जांपल देख लीजिए। ओके, ये इसको एग्जांपल से क्लियर हो जाएगा। एज्यूम करते हैं टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर मेरे पास बारह है और ग्यारह है। टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर बारह और ग्यारह, दो एग्जांपल लिए मैंने। तो बारह में, बारह में, ओके, ये बारह है, ओके, बारह में टू थर्ड ऑफ ट्वेल्व कितना आया एट, तो रोटेशनल कितने हुए आठ और नॉन रोटेशनल कितने हुए चार। ओके, ग्यारह में two third of eleven, two third of eleven, okay, कितना हो रहा है सेवन पॉइंट थ्री थ्री। अब अगर सेवन पॉइंट थ्री थ्री देखे तो पॉइंट थ्री थ्री आया तो सेवन लेना चाहिए था, लेकिन ये लोग ने क्या बोला है not less than two third, तो इसीलिए आठ लोगे। और बैलेंस याद रखना, बैलेंस, इसीलिए बैलेंस याद रखना। मैंने बैलेंस कैसे करना है, वन थर्ड नहीं करना है, बैलेंस उसको माइनस करने के बाद होता है। तो ग्यारह माइनस आठ is third, three, that is called non rotational. ये है आपका पहला स्ट्रक्चर। मेरे ख्याल से ये सबको समझ में आ गया। Okay, I do, I do think this is understood by everyone. मालिक, भारत माता की जय। क्लियर मालिक? ठीक है। Okay, now coming on the next point, perfect. Okay, now coming on the next point, आराम से जाना। अब यहां पर जब मैं बोल रहा हूं पहला पॉइंट है, अगर आठ रोटेशनल है, आठ रोटेशनल है, एट रोटेशनल है, उसका वन थर्ड कितना आया two point six seven. Now two point six seven है, therefore okay three will be retiring, because मैंने बोला टू पॉइंट सिक्स सेवन है तो सिक्स सेवन पॉइंट सिक्स सेवन का अगला लोगे तो three and non retiring will be five. आराम से घाई मत करना, वापस बोल रहा हूं एकदम आराम से। ओके, नाइन है, नाइन है तो उसका मल्टीप्लाई बाय वन थर्ड करोगे कितना आया, तीन रिटायरिंग करेंगे और छह non retiring, retiring non retiring, rotational non rotational नहीं, रोटेशनल खत्म हो गया। ओके, अब छह है, छह का वन थर्ड कितना है two and four. This is how retiring and non retiring comes into picture. तो रिटायरिंग नॉन रिटायरिंग यानी one third, one third, one third, one third, one third किससे मल्टीप्लाई करेंगे, रोटेशनल के नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। ये दो एग्जांपल आपने ध्यान रखना है। इन दोनों में सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है मालिक, जब आप रोटेशनल देखोगे तो not less than two third बोला है, तो आपका उसमें पॉइंट थ्री थ्री आया या पॉइंट सिक्स सेवन आया अगला लो। और जब रिटायरिंग नॉन रिटायरिंग करोगे पॉइंट थ्री थ्री आए तो पहला वाला लो और पॉइंट सिक्स सेवन आए तो अगला लो। ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है। अभी एक छोटा सा एग्जांपल समझो, इसमें प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम आगे जा रहा हूं, घाई मत करना, वापस बोल रहा हूं। ये कौन सी मीटिंग की बात हुई थी मालिक, भारत माता की जय, कौन सी मीटिंग की बात हुई थी, ये कौन सी मीटिंग में होने वाला है खाली, इसके लिए कोई अलग से मीटिंग नहीं बुलाएंगे, ये सिर्फ और सिर्फ एजीएम में होने वाला है, ध्यान रखिए सिर्फ एजीएम में होने वाला है, ठीक है मालिक। ओके, अब यहां पर देखिए, अब इसको एग्जांपल लेते हैं जिससे आप आराम से एक चीज क्लियरली समझोगे, क्योंकि इसकी वजह से वन फिफ्टी टू सिक्स और सेवन, सेवन वाला मेरे को समझाना रहेगा। ओके, सबका ध्यान स्क्रीन पे मालिक। ओके, रिटायरिंग डायरेक्टर बोला मैंने, rotational director is nine, nine multiply by one third, rotational director रोटेशनल डायरेक्टर 9 है, उसको मल्टीप्लाई बाय 1/3 किया, रोटेशनल डायरेक्टर 9 है, 1/3 किया, तो रिटायरिंग कितने हुए? 3, और नॉन रिटायरिंग 6, आराम से। हाँ, तो अब अभी एज्यूम करते हैं फिगर सब स्टैटिक है, यही एज्यूम करो ताकि वो कॉन्सेप्ट समझ में आएगा आपको। फिगर सब स्टैटिक है, हर साल यही डायरेक्टर है, यही हो रहा है, यही होने वाला है, ठीक है। अब समझ करो, अब मेरे पास 9 रोटेशनल है, 9 रोटेशनल है, मतलब मेरे पास रोटेशनल कौन है, स्क्रीन पे ध्यान दीजिए, स्क्रीन पे ध्यान दीजिए, 9 रोटेशनल है। ओके, कौन है? A B C D E F G H I, ये 6 डायरेक्टर है जो मेरे रोटेशनल है, ये 6 डायरेक्टर है। ओके, ये रोटेशनल है। ओके, these are 6 director, वो रोटेशनल है। 0.33 आप पहले वाला लोगे, 0.67 अगला लोगे, 0.33 में आप पहले वाला लोगे, किसमें? रिटायरिंग नॉन रिटायरिंग में, रोटेशनल नॉन रोटेशनल में कोई भी पॉइंट होने दो अगला ही लोगे। रोटेशनल कैलकुलेट करते वक्त अगला लोगे, रिटायरिंग नॉन रिटायरिंग में रिटायरिंग कैलकुलेट करते वक्त 0.33 है तो पहला लोगे, 0.67 है तो अगला लोगे, ये ध्यान रखना रिटायरिंग नॉन रिटायरिंग में। ओके, तो अब यहां पर मेरे 9 डायरेक्टर ये थे। अब मेरे को बताओ रिटायरिंग कितने हैं, स्क्रीन पे देखो आप, रिटायरिंग कितने हैं? 3 है, 3 है। अब क्वेश्चन है नॉन रिटायरिंग कितने हैं? 6 है, और मेरे डायरेक्टर कितने हैं? 9। A B C D E F G H I, कौन रिटायर होगा मालिक? कौन रिटायर होगा? कौन रिटायर होगा? कौन रिटायर होने वाला है? रिटायर कौन होने वाला है? भारत माता की जय, बताइए मालिक। ओके, तो अब यहां पर जो सबसे पहले ज्वाइन हुआ वो रिटायर होगा, क्योंकि 9 जन है, 9 में से कौन रिटायर होगा? जो सबसे पहले ज्वाइन हुआ वो रिटायर होगा, याद रखना, फर्स्ट अपॉइंटेड। और अगर ऐसा हुआ, एज्यूम करते हैं एबीसी 15 जून नाइनटीन, 2019 को अपॉइंट हुए थे, 15 जून 2019 को अपॉइंट हुए थे एबीसी, एबीसी 15 जून 2019 को अपॉइंट हुए थे। ओके, 15 जू-, जून 19 में अपॉइंट हुए थे। ओके, एक ही दिन अपॉइंट हुए तीनों के तीनों। ओके, तो वो तीनों के तीनों निकलेंगे। एज्यूम करते हैं सर, अ, 5 जन एक ही दिन अपॉइंट हुए थे, 5 जन, तो सर क्या होगा? लॉट्स निकाला जाएगा। लॉट मतलब एक तो आप म्यूचुअली डिसाइड किया जाएगा, नहीं तो भाई चिट्ठी निकाली जाएगी और बोला जाएगा भाई तू निकलेगा। ओके, तो इस तरह से ये डिसाइड होगा। अ, यानी इसका मतलब पहले एजीएम में 3 निकलेंगे, वो कौन होंगे मालिक? पहले एजीएम में 3 निकलेंगे एबीसी। घाई मत करना because मैं इसको थोड़ा सा फॉर्मेट बता रहा हूं and I need this point, okay, आगे के लिए, डिस्कशन के लिए। ओके, तो 15 जून 19 को, ओके, 15 जून 19 को एबीसी, डीईएफ और जीएचआई अपॉइंट हुए। 15 जून 20 को, ओके, ज-, निकालने की बात आई तो एबीसी निकले और एबीसी को वापस अपॉइंट कर लिया। एज्यूम करो वापस अपॉइंट कर लिया, वापस रिजोल्यूशन पास हो गया और अपॉइंट हो गया। ओके, अब क्वेश्चन आया सेकंड एजीएम जब आएगा, सेकंड एजीएम जब आएगा तो वापस अपना कैलकुलेशन 3 ही आएगा, तो कौन निकलेगा? ओके, अब एबीसी का अपॉइंटमेंट अगले डेट का हो गया, तो अगला अपॉइंटमेंट जो निकलेगा वो डीईएफ निकलेगा, और डीईएफ निकलने के बाद वापस डीईएफ अपॉइंट किए जा रहे हैं। ओके, that is 15 जून 21 को। अब क्वेश्चन आया 15 जून 22 में कौन निकलेगा? ओके, तो आपका एबीसी डीईएफ ये अपॉइंटमेंट लेट हुए थे, खाली अभी जीएचआई का अपॉइंटमेंट पहले हुआ है तो जीएचआई निकलेगा। आपको यह समझना होगा हर एजीएम में, हर एजीएम में तीन तीन निकलते जाएंगे मालिक।
तीन तीन निकलते जाएंगे। भारत माता की जय। मेरे ख्याल से मालिक क्लियर। इसमें सिर्फ एक एग्जांपल, ये समझाने का कारण क्या था, एक केस स्टडी मई 2018 में आया था, ओके, ओल्ड सिलेबस में आया था। I know it may not be old syllabus, new syllabus इस कंटेक्स्ट में बात करेंगे तो, पर ये ओल्ड सिलेबस में ऐसा आया था और इसमें बहुत बड़ा कंफ्यूजन था मालिक। मई 18 का एक क्वेश्चन जिसको मैं अभी क्लियर कर रहा हूं, मेरे को स्क्रीन पे बताइए अपने अपॉइंटमेंट। एक ये एग्जांपल अभी देखिए मालिक, आठ जन, ये एग्जांपल इस मई 18 का एग्जांपल है, आठ जन है, ओके, आठ जन का वन थर्ड कितना हुआ, ओके, तीन निकलेंगे, क्योंकि मैंने बताया था पॉइंट थ्री थ्री का जो भी रहेगा, पॉइंट सिक्स सेवन का जो भी रहेगा, थ्री हुआ। और कितने नॉन रिटायरिंग है, तो रिटायरिंग डायरेक्टर कितने हैं, ओके तीन, नॉन रिटायरिंग कितने हैं, ओके पांच। अब अपने पास अपॉइंटमेंट देखो डायरेक्टर के, पंद्रह जून नाइनटीन को A B C D E F G H, क्योंकि आठ है तो आठ ही अपॉइंट हुए हैं। ये एग्जाम्पल पे रहिए स्ट्रिक, सब लोग ये एग्जाम्पल पे रहिए। And this is last example, इसके बाद ये खत्म है, का, का, ये कहानी खत्म है मालिक। ओके ओके, तो अब क्वेश्चन आता है सर, ओके वन, ये तो क्लियर हो गया। तो अब क्वेश्चन है तीन रिटायर होंगे, तो तीन कौन रिटायर होंगे, तो पंद्रह जून ट्वेंटी को जब एजीएम होगी मालिक, एजीएम होगी पंद्रह जून ट्वेंटी को, तो एबीसी निकलेंगे। एज्यूम करते वापस एबीसी को अपॉइंट कर दिया, ठीक है मालिक। पंद्रह जून ट्वेंटी वन को वापस निकलना होगा, तीन को निकलना होगा, क्योंकि तीन के नाम है। तो अब मेरे को बताओ कौन निकलेगा, डीई, डीईएफ निकलेगा, क्योंकि मैंने बोला आपका सीक्वेंस वही रखो, तो डीईएफ निकला। अब क्वेश्चन आया पंद्रह जून ट्वेंटी टू को कौन निकलेगा, हंड्रेड परसेंट जी और एच निकलेगा, लेकिन अभी आठ जन है और लेकिन रिटायर तो तीन होंगे, ऐसा मत करना कि दो जन है, तो इसमें रिटायरमेंट आएगा ए का, ए का। ओके, अब क्वेश्चन है अगर ए का रिटायरमेंट देखे, ए का रिटायरमेंट क्यों आया, ओके रीजन सिंपल है, क्योंकि जो लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट पीरियड होगा तो वो ए रह गया compare to all others. Okay, तो इन शॉर्ट अगर ए का, मेरे को सिर्फ एक पॉइंट समझाना है, स्क्रीन पे ध्यान देके, ए को कितना टाइम मिला खाली काम करने को, ए को खाली कितना टाइम मिला मालिक, बी और सी भी साथ में आए थे, लेकिन अपन एज्यूम करते हैं ए का पहला अपॉइंटमेंट हुआ है, ओके बी का सी भी आया है, नहीं अपन ए ही निकालेंगे, ए को ही निकाल रहे हैं, अपन एज्यूम करते हैं लॉट में और सब में ए ही निकाल रहे हैं। अब मेरा क्वेश्चन है ए को कितने साल काम करने मिला, खाली दो साल, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दो साल। अब मेरे को बताओ बी और सी कब निकलेंगे, बी और सी निकलेंगे अगले साल, बी और सी निकलेंगे अगले साल, बी और सी निकले नहीं, ए को खाली दो साल मिला, तीन साल नहीं मिला मालिक। ए को देखो ना, ए का अपॉइंटमेंट पंद्रह ट्वेंटी में हुआ था और पंद्रह ट्वेंटी टू को छोड़ना पड़ रहा है, उसको रिटायर होना पड़ रहा है, पर बी और सी रिटायर नहीं होंगे, बी और सी रिटायर होंगे अगले साल। तो यूजुअली ये केसेस भी होते हैं। एवरेजली, एवरेजली हर डायरेक्टर को तीन साल मिलता है, हर डायरेक्टर को तीन साल मिलता है, जो रिटायरिंग की बात कर रहा हूं, रिटायरिंग की बात करता हूं, हर डायरेक्टर को तीन साल मिलता है। लेकिन ऐसे केसेस भी है जहां पर डायरेक्टर को ओके कम टाइम मिल सकता है या कोई डायरेक्टर को ज्यादा टाइम मिल सकता है, depending on rounding off. This is only because of rounding off मालिक, बाकी और कोई रीजन नहीं है। ये राउंडिंग ऑफ होता है, इसकी वजह से ही ये सारा क्राइटेरिया है। तो मेक श्योर आपको एक ऐसा एमसीक्यू आए, व्हाटएवर it may be, जो भी है आपने उसका आंसर वैसे रख देना है मालिक। ओके ओके, ये काम खत्म हो जाता है 152 6 7। मेरे ख्याल से ये क्राइटेरिया सबको समझ में आ चुका है मालिक। भारत माता की जय। I do think the things are now clear with 152 6 7। Okay, तो 152 6 7 क्या बोलता है? ओके, एवरी एजीएम में टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर होंगे, उसको रोटेशनल नॉन रोटेशनल में डिवाइड करो, रोटेशनल को रिटायरिंग एंड नॉन रिटायरिंग में डिवाइड करो। ठीक है मालिक, ये काम खत्म हो जाएगा। ओके, ये होने के बाद अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, और एक पॉइंट जो और एक क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है, इंस्टीट्यूट ने क्लैरिफिकेशन दिया है, उसी को अपन यूज कर रहे हैं। मैं वापस बोल रहा हूं, इंस्टीट्यूट ने जो क्लैरिफिकेशन दिया उसी को अपन यूज कर रहे हैं। ओके, अगर आप प्रैक्टिकली देखोगे तो चीजें थोड़ी सी इसमें डिफरेंट है। Okay, total number of director जो कैलकुलेट कर रहे थे, जिसको मल्टीप्लाई बाय आप टू थर्ड कर रहे थे, total number of director multiply by two third किया ना अपन ने, तब जाके रोटेशनल नॉन रोटेशनल आया। तो वो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर का कैलकुलेशन कैसे करेंगे? तो याद रखना, टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर का कैलकुलेशन ऐसे किया जाएगा, जो आपके टोटल डायरेक्टर है, टोटल डायरेक्टर है, okay, you should reduce independent director, small share holder director, additional director and nominee director. चार डायरेक्टर, चार डायरेक्टर माइनस करने चाहिए आपने, और उसके बाद आपको टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर है उसको टू थर्ड से मल्टीप्लाई करना है। जो टू थर्ड से मल्टीप्लाई करना है उस, उसको टू थर्ड से मल्टीप्लाई किसको करना है? टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर चाहिए अपने को, फिगर चाहिए। तो आप एज्यूम करते हैं, एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको। टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर 12 है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर उसमें से एक है, स्मॉल शेयर होल्डर एक है, एडिशनल एक है और नॉमिनी जीरो है, एज्यूम करते हैं ऐसे है। ओके, यानी तीन ये independent director, small share holder director, additional director है। अब टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर 12 है। For the purpose of 152 6 and 7, for the purpose of 152 6 7, for the purpose of 152 6 7, total number of director will not be 12, it should be reducing independent director, small shareholder director, additional director, nominee director. Okay, तो ये 12 मल्टीप्लाई बाय टू थर्ड नहीं करोगे आप, अगर आप स्क्रीन पे देखोगे 12 मल्टीप्लाई बाय टू थर्ड करो, टू थर्ड करोगे तो गलत हो जाएगा। ओके, क्योंकि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रिटायर नहीं होता है, उसका साइकिल अलग है, स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर का साइकिल अलग है, और एडिशनल डायरेक्टर का तो टेन्योर ही एजीएम तक है, और नॉमिनी डायरेक्टर का साइकिल अलग है, वो नॉन रोटेशनल होता है हमेशा। इसीलिए यहां पर 12 मल्टीप्लाई बाय टू थर्ड नहीं किया जाएगा, 12 माइनस, ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को माइनस करो, स्मॉल शेयर होल्डर को करो, एडिशनल को करो, तो 12 minus 3 9, 9 multiply by two third is 6, that is called rotational and non rotational. Okay, और 6 का 1 थर्ड करोगे तो दैट इज रिटायरिंग डायरेक्टर। तो अगर आपको याद होगा, ओके, रोटेशनल नॉन रोटेशनल के कैलकुलेशन के लिए टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर चाहिए, तो यहां पर मैं एक पॉइंट मेंशन करना वर्थ होगा, total number of directors calculate करते वक्त यू शुड रिड्यूस, किसको किसको रिड्यूस कर देने के, independent director, small share holder director, okay, nominee director and additional director. Okay, अब इसमें खाली एक चीज मैं आपको बता दूं, एक चीज, एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको क्लियर कर दूं, इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में independent director, small share holder director and nominee director के एग्जांपल्स दिए हुए हैं, सब कुछ दिए हुए हैं। बाकी इंस्टीट्यूट के कोई भी डेटाबेस में एज सच एडिशनल डायरेक्टर का डिस्कशन नहीं किया हुआ है, लेकिन ओल्ड सिलेबस के क्वेश्चन में एडिशनल डायरेक्टर को निकाला हुआ था ओल्ड सिलेबस के क्वेश्चन में, तो हम लोग आज भी उसी मैकेनिज्म को यूज करते हैं, इसीलिए मैं एडिशनल डायरेक्टर को मैं निकालता हूं, इसलिए मैंने उसको रेड रखा हुआ है। अब यहां पर एक छोटा सा पॉइंट क्या है मालिक, there may be certain authors, आपको कुछ ऑथर्स मिलेंगे जो एडिशनल डायरेक्टर को माइनस नहीं करते हैं।
मैं वापस बोल रहा हूं, कोई ऑथर्स मिलेंगे जो एडिशनल डायरेक्टर को माइनस नहीं करते हैं, ठीक है मालिक, ओके आपका कॉल है, बट मेरे हिसाब से एडिशनल डायरेक्टर माइनस करना चाहिए, बिकॉज एडिशनल डायरेक्टर का टेन्योर अगर आप देखोगे साइकिल में नहीं आता, वो एजीएम में उसको रिटायर होना पड़ता है, he does not enter into cycle. तो ये साइकिल में है ही, जो साइकिल में नहीं है उसको निकाल देने का, काम, काम खत्म। This is how the structure comes into picture. Okay, ये आपको कैलकुलेशन करते वक्त ध्यान में रखना होगा। This is what I have discuss with respect to okay 152 6, काम खत्म हो जाता है। तो मेरे ख्याल से 152 6 सबको क्लियर है मालिक? <clears throat> एक सेकंड मालिक। तो 152 6 में टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर्स जिसको मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे रोटेशनल एंड नॉन रोटेशनल में, तो total number of director calculate करते वक्त ओके चार जन को निकाल देने का, independent director, okay additional director, small share holder director and one of the most important element will be nominee director. ये चार जन को निकालने का, उसके बाद जो अमाउंट, जो अमाउंट मतलब जो फिगर बचेगा उसको टू थर्ड से मल्टीप्लाई करने का, फिर रोटेशनल नॉन रोटेशनल में डिवाइड करने का, और रोटेशनल को फिर रिटायरिंग एंड नॉन रिटायरिंग में डिवाइड करने का, और रिटायर इनके कैलकुलेशन मैंने आपको बता दिए। अब क्वेश्चन ये होगा सर एजीएम में होगा क्या, एजीएम में होगा क्या मालिक? ओके मेरे को बताओ। ओके अगर मैं ये फिगर देता हूं, आप स्क्रीन पे देखो, फिगर देता हूं, twelve sorry twelve multiply by twelve total number of director है, टू थर्ड रोटेशनल है, ओके इसका मतलब आठ रोटेशनल है, चार नॉन रोटेशनल है। ओके अब क्वेश्चन आता है आठ में से रिटायरिंग कितने हैं, तो इसका एग्जांपल आगे कंटिन्यू किया जा रहा है, आठ मल्टीप्लाई बाय वन थर्ड, ओके जो आता है टू पॉइंट सिक्स सेवन, तो तीन रिटायरिंग एंड पांच नॉन रिटायरिंग। अब मेरा क्वेश्चन समझ क्लियर हो गया सर, तीन रिटायर करेंगे, अब वो एजीएम में रिटायर करके होगा क्या, क्वेश्चन इज दिस। तो एजीएम में ओके क्या होगा, या तो रिटायरिंग डायरेक्टर को वापस रीअपॉइंट करेंगे, कान खुले हां, रिटायरिंग डायरेक्टर को वापस रीअपॉइंट करेंगे, रिटायरिंग डायरेक्टर जो रिटायर हो रहे हैं, तीन रिटायर हो रहे हैं, उसको या तो रीअपॉइंट करेंगे, या ओके उनकी जगह किसी और नए को अपॉइंट करेंगे, किसी नए को अपॉइंट करेंगे, जरूरी नहीं है कि वो तीनों को ही अपॉइंट करे, किसी नए को अपॉइंट करेंगे, या मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट इसके साथ यह भी हो सकता है हम किसी को अपॉइंट नहीं करें। यानी याद रखो एजीएम में तीन चीजें होगी, तीन चीजें होगी, क्या तीन चीजें होगी, तीन में से कोई भी एक चीजें होगी, चीज होगी। Either we can reappoint the retiring director और we will appoint new directors और we will not appoint anyone. अगर अपने minimum number of director match हो रहे हैं तो अपने को किसी को अपॉइंट करने की जरूरत ही नहीं है मालिक। ओके, तो ये हो गया 152 6 वाला पॉइंट, ठीक है, एजीएम में ही होगा। अब क्वेश्चन ये आया सर एजीएम में डिस्कशन हुआ, okay Amit was a retiring director, अभी एज्यूम करो एक ही रिटायरिंग डायरेक्टर आपके पास, AMIT TATED, ओके मैं रिटायर हो रहा था, ओके अब मैं अपने आप को वापस इलेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं एजीएम चल रही है, एजीएम में बोल रहा हूं ओ भाई शेयर होल्डर्स प्लीज मुझे अपॉइंट कर लो। शेयर होल्डर का कुछ डिस्कशन दूसरा ही चल रहा है, शेयर होल्डर कुछ डिस्कशन डिस्कशन चल रहा है, यानी शेयर होल्डर मेरे अपॉइंटमेंट पे डिस्कशन ही नहीं करे और some other agenda was going on, financial statements and everything going on. Okay, अब यानी 152 6 जब चल रहा था, एजीएम चल रहा था, ओके, पूरा दिन निकल गया, लेकिन साला अपॉइंटमेंट, मेरा अपॉइंटमेंट करना या मेरी जगह किसी और को करना या मेरी प्लेस को वेकेंट रखना, ये डिस्कशन ही नहीं हुआ। ओके, मीटिंग एडजर्न्ड, मीटिंग एडजर्न्ड हो गई, ठीक है मालिक, मीटिंग एडजर्न्ड हो गई। एडजर्न्ड होने के बाद मेन कॉन्सेप्ट ये आया, एडजर्न्ड होने के बाद मेन कॉन्सेप्ट ये आया कि सर, अ, मीटिंग तो एडजर्न हो गई, ओके, अब मीटिंग कब होगी? मीटिंग इज पोस्टपोन्ड, एडजर्न हुई है तो पोस्टपोन्ड होगी next week, same time same place, next week exactly, और अगर पब्लिक हॉलीडे तो अगले दिन। ये तो अपन को डिस्कशन है। अब क्वेश्चन आया, एडजर्न मीटिंग होने के बाद नेक्स्ट वीक में वापस मीटिंग हुई और वापस वो मीटिंग में भी मेरा अपॉइंटमेंट का डिस्कशन नहीं हुआ या किसी और को अपॉइंट करने का डिस्कशन नहीं हुआ और प्लेस वेकेंट, मतलब ऐसा रखना कि नहीं अमित तातेड़ को निकाल दो और प्लेस फिल मत करो, ये भी डिस्कशन नहीं हुआ। यानी एजीएम में पहली जब जिस दिन की एजीएम थी उस दिन कोई डिस्कशन नहीं हुआ और एडजर्न मीटिंग में भी कोई डिस्कशन नहीं हुआ मालिक, ना अबाउट मेरे अपॉइंटमेंट को लेकर, ना किसी और को अपॉइंट करने को लेकर, ना रिटायरिंग यानी वो प्लेस को वेकेंट रखने को। तो 152 7 इस पिक्चर में आता है। इस केस में ये 152 7 बोलता है अगर एजीएम में और एडजर्न एजीएम में अगर दोनों में अगर कुछ डिस्कशन नहीं हुआ तो AMIT TATED is deemed to be reappointed, retiring director will be deemed to be reappointed except पांच चीजें, एक्सेप्ट पांच चीजें। पांच चीजें क्या? ओके, फर्स्ट, ओके, वो डिस्क्वालीफाई है, यानी एग्जांपल मैं डिस्क्वालीफाई हो गया तो मेरे को अपॉइंट कर ही नहीं सकते। सेकंड, अनविलिंग, मैं नहीं, मैं नहीं बनना चाहता यार, ये लोग को मेरे को इज्जत ही नहीं दे रहे यार, अपॉइंट ही नहीं कर रहे, मैं बनना नहीं चाहता, अनविलिंगनेस, डायरेक्टर बोल रहा है मेरे को नहीं बनना है। तीसरा सिनारियो, ओके, रिजोल्यूशन डाला था, बोला था अमित तातेड़ को वापस बनाते और रिजोल्यूशन लॉस्ट हो गया, यानी पब्लिक ने फेथ नहीं दिखाया, यानी रिजोल्यूशन डाला था, डिस्कशन हो चुका है, अमित तातेड़ को अपॉइंट नहीं करना है और नहीं करना है तो खत्म करो स्टोरी। चौथा, अगर मेरे अपॉइंटमेंट के लिए एसआर या ओआर चाहिए, ऐसा एक्ट ने कुछ रिक्वायरमेंट बोला है। अब ये एसआर ओआर क्या है ये आगे जब आएगा चैप्टर तब मैं बताता हूं। ओके, यानी एक्ट बोला है इसके अपॉइंटमेंट के लिए स्पेसिफिकली एसआर और ओआर चाहिए, इसके अपॉइंटमेंट के लिए स्पेसिफिकली एसआर ओआर चाहिए। और ओके, मेरा अपॉइंटमेंट सिंगल रिजोल्यूशन से हुआ था, सेक्शन 162। ओके, एक, अ, 10 मिनट के बाद बाद में देखेंगे मालिक। तो वो मेरा अपॉइंटमेंट उस सिंगल रिजोल्यूशन से हुआ रहेगा। अगर ये पांच केसेस है तो डीम रीअपॉइंटमेंट नहीं माना जाएगा, यानी 152 7 मैं वापस रिपीट कर रहा हूं मालिक। 152 7 क्या बोलता है? 152 7 बोलता है भाई अमित तातेड़ का डीम रीअपॉइंटमेंट नहीं होएगा। ओके, सॉरी मैं उल्टा बोला। 152 7 बोलता है अगर एजीएम में और एडजर्न मीटिंग में कोई डिस्कशन नहीं हुआ तो अमित तातेड़ का डीम रीअपॉइंटमेंट होगा, लेकिन पांच केसेस में डीम रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा। कौन से कौन से? फर्स्ट, ओके, डिस्क्वालीफाई हूं मैं। सेकंड, अनविलिंगनेस। थर्ड, रिजोल्यूशन डाला था लेकिन लॉस्ट हो गया। चौथा, एसआर और ओआर चाहिए मेरे अपॉइंटमेंट के लिए। पांचवा, सिंगल रिजोल्यूशन के वजह से मैं अपॉइंट हुआ था, सिंगल रिजोल्यूशन से मैं अपॉइंट हुआ था 162। ओके, वो जब आएगा तब मैं आपको लिंक करा दूंगा, ठीक है। लेकिन ये याद रखना 152 6 7, 152 6 7 इस तरह से डिफाइन करता है। तो 152 6 was rotational, non rotational, 152 7 was about deem reappointment in adjourned meeting. Adjourned meeting में भी अगर कोई डिस्कशन नहीं हुआ तो डीम रीअपॉइंटेड माना जाएगा, ये समझिए।
ये सेक्शन किसको किसको एप्लीकेबल नहीं है? ये सेक्शन तीन चीजों को एप्लीकेबल नहीं है। पहला प्राइवेट कंपनी, ओके, इनको एप्लीकेबल नहीं है। सेकंड कौन सा सेक्शन, ये रोटेशनल नॉन रोटेशनल वाला क्राइटेरिया, ओके, 152 6 7 का discussion. Second government company which is, अगर लिस्टेड कंपनी नहीं है तो, ओके, लिस्टेड कंपनी नहीं है, गवर्नमेंट कंपनी और लिस्टेड कंपनी नहीं है तो उनको एप्लीकेबल नहीं है। और subsidiary of such government company जो लिस्टेड नहीं है उनको भी एप्लीकेबल नहीं है। तो तीन केसेस आप ध्यान रखना, प्राइवेट कंपनी को एप्लीकेबल नहीं है, government company which is not a listed company and subsidiary of such government company इनको एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। 152 6 7 खत्म, ओके। <clears throat> तो 152 1 फर्स्ट डायरेक्टर गया, 152 6 7 रोटेशनल नॉन रोटेशनल गया, 160 अदर देन रिटायरिंग डायरेक्टर, अब इस पे आ रहे हैं। अब अदर देन रिटायरिंग डायरेक्टर में मैं आपको बता दूँ 160 मतलब फ्रेश अपॉइंटमेंट। फ्रेश अपॉइंटमेंट मतलब क्या होगा? फ्रेश अपॉइंटमेंट मतलब ऑल टुगेदर नया अपॉइंटमेंट। किसी को भी डायरेक्टर किसी भी कंपनी में बनना है तो 160 की सेक्शन 160 को यूज करके बन सकता है। सर क्या करना होगा 160 में? प्रोसीजर है, याद रख लीजिए, रटने का है। 14 दिन का नोटिस देना होगा किसको? कंपनी को। ओके, कंपनी को नोटिस देना होगा कि भाई मेरे को डायरेक्टर बनना है, और प्रपोजर, जो भी प्रपोजर होगा जिसको डायरेक्टर बनना है, ओके, उसने कंपनी को नोटिस देना चाहिए। कितने दिन का? 14 दिन पहले। 14 दिन पहले। 14 दिन कौन से? मीटिंग के 14 दिन पहले। मीटिंग के 14 दिन पहले, यानी अगर एजीएम होने वाला है उसके 14 डेज पहले नोटिस पहुँच जानी चाहिए कंपनी को, मैं, मैं डायरेक्टर बनना चाहता हूँ, मैं डायरेक्टर के लिए पोजीशन के लिए इलेक्ट होना चाहता हूँ, ठीक है मालिक। फिर कंपनी 7 दिन, मीटिंग के 7 दिन पहले वो कंपनी वो नोटिस शेयर होल्डर को भेजेगी कि भाई ये बंदा ओके, मिस्टर अमित तातेड़ है, वो डायरेक्टर बनना चाहता है, ठीक है। इस केस में ओके अमित तातेड़ को अगर डायरेक्टर बनना है तो 1 लाख डिपॉजिट देना पड़ेगा, 1 लाख डिपॉजिट देना पड़ेगा। 160 बोलता है 1 लाख डिपॉजिट देना पड़ेगा। सर ये 1 लाख डिपॉजिट किसको? कंपनी को, ठीक है मालिक। लेकिन 1 लाख डिपॉजिट के क्राइटेरिया एप्लीकेबल नहीं है किसको किसको? स्क्रीन पे देखिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अगर बनने जा रहे हो तो आपको 1 लाख देने की जरूरत नहीं है। अगर आपका appointment nomination and remuneration committee कर रही है, एनआरसी मतलब nomination and remuneration committee, NRC मतलब नॉमिनेशन एंड रेम्यूनरेशन कमेटी, अगर एनआरसी कर रही है, आपका अपॉइंटमेंट एनआरसी कर रही है तो उसको 1 लाख देने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी कंपनी को एनआरसी एप्लीकेबल ही नहीं है, नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी एप्लीकेबल ही नहीं है, तो उस केस में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कर रहा है आपका अपॉइंटमेंट, ओके, तो भी आपको 1 लाख देने की जरूरत नहीं है। सर इसका मतलब क्या है? Okay, recommendation is given by NRC and if the NRC is not applicable to you, यानी एग्जांपल सेक्शन 178 अपन देखेंगे, 177 एंड 178 एनआरसी का रिक्वायरमेंट है, तो एनआरसी अगर आपको एप्लीकेबल नहीं है, आपको एनआरसी फॉर्म करने की जरूरत नहीं है, तो उस केस में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर रिकमेंडेशन दे रहे हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोल रहे हैं यार मिस्टर अमित तातेड़ को बनाइए, इस केस में अमित तातेड़ को 1 लाख डिपॉजिट देने की जरूरत नहीं है, पर कब होगा? एनआरसी नहीं है तब। तो ये केस याद रखना, 1 lakh is not applicable to in this 3 cases, okay, independent director, NRC और board of director in case NRC is not there, ठीक है मालिक, ओके। और अपॉइंटमेंट के लिए ओआर या एसआर रिक्वायर्ड है। ओआर और एसआर कैसे रिक्वायर्ड होगा? 15 के नीचे है तो क्या चाहिए? ओआर, और 15 के ऊपर है तो एसआर, बात खत्म, ओके। ये कॉन्सेप्ट आप ध्यान रखना, ये हो गया सेक्शन 160। अब यहाँ पर मैं जो लिंक करने जा रहा हूँ प्लीज वो समझने की कोशिश करो, ये लिंकेज का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर रखना, ये जो मैंने बताया था वो ध्यान रखना।
यानी सेक्शन 160 के अपॉइंटमेंट से जाएगा या 152 फर्स्ट डायरेक्टर से जाएगा तो ही वो रोटेशनल नॉन रोटेशनल में जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में आना चाहिए ना वो एजीएम में, उसके लिए उसके अपॉइंटमेंट 160 या 152 1 से ही होने चाहिए, उसके अलावा नहीं होंगे। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि सर मैं directly rotational non rotational director नहीं बन सकता? Answer is no. सबसे पहले तेरे को या तो फर्स्ट डायरेक्टर बनना पड़ेगा या तेरे को 160 के हिसाब से डायरेक्टर बनना पड़ेगा। अगर 160 के हिसाब से डायरेक्टर बन रहा है गुड इनफ गो हेड, लेकिन 160 के हिसाब से या तो फर्स्ट डायरेक्टर तो ही तू रोटेशनल नॉन रोटेशनल में घुस पाएगा, नहीं तो रोटेशनल 152 6 7 में घुस नहीं पाएगा मालिक। That's it. Okay, ये पॉइंट था जिसको मेन समझाना था। और इसके अलावा अगर आप अपॉइंट हो गए 160 के हिसाब से आप अपॉइंट हो गए, सर आप अपॉइंट कब हो गए? अगर ओआर और एसआर पास हो जाएगा तो आपको दो चीजें देनी पड़ेगी, DR two, DR twelve, register of director में आपका नाम आ जाएगा। अगर आप लिस्टेड कंपनी हो तो स्टॉक एक्सचेंज में आपका नाम आएगा और आपको रिफंड मिलेगा। सर किस चीज का रिफंड मिलेगा? 1 लाख रुपया वो रिफंड मिल जाएगा मालिक। भारत माता की जय, 1 लाख रुपया आपको रिफंड मिल जाएगा मालिक। यहां तक की कहानी मेरे ख्याल से समझ में आ गई मालिक। What if problem ये है सर अगर मैं लॉस हो गया, ओके अमित तातेड़, मैं कल जाके मैं रिलायंस इंडस्ट्री में आ, ये 14 दिन की नोटिस देता हूं कि भाई मेरे को एक डायरेक्टर बनाओ। अब मैंने ये सोचा 1 लाख रुपए का तो रिस्क है खाली, इससे ज्यादा क्या है। मैंने 1 लाख रुपए के लिए नोटिस दे दी, ओके 14 दिन मतलब 14 दिन की नोटिस दे दी और एजीएम में आया, एजीएम में खड़ा हुआ अमित तातेड़ डायरेक्टर। आपको भी मालूम है मतलब उधर कोई वोट देने वाला नहीं रहेगा मालिक। ओके वो थोड़ा ना अमित तातेड़ आ रहे हैं, अमित तातेड़ को वोट कौन देगा मालिक? मालिक झंपे लोग थोड़ा है, अपन अपने झंपे लोग, अपनी जिंदगी चल रही है मालिक। तो वहां पर अगर मैं लॉस्ट हो गया सर, अगर मैं लॉस्ट हो गया तो सर क्या लॉस्ट कब होएगा? अगर मेरे को ओआर या एसआर नहीं मिला, ठीक है, ओके, अगर लॉस्ट हो गया तो क्या मुझे मेरा पैसा रिफंड मिलेगा मालिक? पैसे रिफंड होने की बात हो रही है। तो इस केस में ये लोग क्या बोलते हैं, सेक्शन क्लियरली बोलता है अगर तू लॉस्ट हुआ और तेरे को वो 25% से ज्यादा मिला है, अगर तेरे को वो 25% से ज्यादा मिला है, ओके, और 51% से कम मिला है, 51% से ज्यादा मिलता तो तेरा अपॉइंटमेंट हो जाता ना मालिक, 51% से कम मिला है और 25% से ज्यादा मिला तो तेरे को रिफंड मिल जाएगा, डोंट वरी, रिफंड मिल जाएगा मालिक, रिफंड मिल जाएगा, 1 लाख रुपए रिफंड मिल जाएगा। ओके, ये लॉजिक इन लोग ने बताया हुआ है। ओके, तो ये रिफंड के क्राइटेरिया के लिए मैंने आपको बताया हुआ है। ओके, अ, अभी एग्जम्पशन की लिस्ट है जो हाईलाइट की हुई है स्क्रीन पे देख लीजिए। प्राइवेट कंपनी और सेक्शन 160 एप्लीकेबल नहीं है, यानी प्राइवेट कंपनी अपने हिसाब से अपॉइंटमेंट कर सकते हैं। एनीवे आपको समझना जरूरी है 152 6 7 ही एप्लीकेबल नहीं है तो 160 भी एप्लीकेबल होना जरूरी नहीं है ना। लॉजिक सिंपल है, वो दोनों इंटरलिंक ही है। और इसके बाद गवर्नमेंट कंपनी जिसमें 100% share capital is hold by, hold by 100% share capital जिसका स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या कॉम्बिनेशन से होल्ड किया हुआ है, ओके, उनको भी सेक्शन 160 एप्लीकेबल नहीं है। ओके, तो गवर्नमेंट कंपनी याद रखना, ओके, 152 6 7 में और 160 के दोनों में एग्जम्पशन में गवर्नमेंट कंपनी है, लेकिन 162, 152 6 7 में जो गवर्नमेंट कंपनी थी which is not listed company, यहां पर दिया हुआ government, government company where 100% of share capital is holded by state government और सेंट्रल गवर्नमेंट और कॉम्बिनेशन और सब्सिडरी ऑफ सच कंपनी।
ओके, और सेक्शन 8 कंपनी अगर पोस्टल बैलेट से हो रहा है, पोस्टल बैलेट से हो रहा है, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन डिफाइन करता है, अगर पोस्टल बैलेट से हो रहा है तो यहां पर 1 लाख डिपॉजिट्स का जरूरत नहीं आता है। तो उस केस में मतलब जो डिपॉजिट है, अपन ने क्या बोला था, डिपॉजिट रिफंड कब मिलेगा, 25%, 25% के ऊपर वोट मिला तो सेक्शन 8 कंपनी को पावर दिया गया है कि तुम डिसाइड करो 25% के नीचे भी मिला तो तुमको डिपॉजिट रिफंड करना है कि नहीं करना है। तो सेक्शन 8 कंपनी के पास एक ऑप्शन है कि रिफंड करने का criteria board of director decide करेंगे। ओके, यानी 25% के नीचे मिला, यानी एग्जांपल मुझे 20% वोट मिले, ज्यादा नहीं मिले, 20% मिले। ओके, अगर सेक्शन 8 कंपनी है तो उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोल सकते हैं ठीक है हम लोग रिफंड करने को रेडी है, कोई इशू नहीं है। तो this is defined by section 8 company, this is 160। तो ये हो गए पहले तीन कॉन्सेप्ट आपके लिए कवर। ओके, तीनों कॉन्सेप्ट आपके लिए मेरे ख्याल से दिमाग में क्लियर हो जाना चाहिए। I do think all 3 points are clear now at your end. <clears throat> Bharat माता की जय। ओके, ये होने के बाद now we are entering into okay with respect to 161 1 2 3 4। ती-, चारों में खास बात क्या है, चारों में one of the important element is, चारों में appointment is now done with board of directors. 161 1, 161 2, 161 3, 161 4, ये चारों के केसेस में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के थ्रू अपॉइंटमेंट हो गए मालिक। <clears throat> तो इसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के अपॉइंटमेंट क्या होंगे, एक है एडिशनल डायरेक्टर, एक है अल्टरनेट डायरेक्टर, एक है नॉमिनी डायरेक्टर, एक है casual vacancy director. Additional director क्या है, स्क्रीन पे देख लीजिए, फटाफट अपडेट कर लीजिए। ओके, अभी ये बता देता हूं ये क्या सीन है, ये ऊपर से अलग क्यों है। मैंने क्या बताया, हर चीज में मैंने आपको क्या समझाया था, हर चीज में मैंने क्या समझाया, स्टार्टिंग में क्या समझाया मेरे को ये बता दो। आप जब भी टाइप्स ऑफ डायरेक्टर देखोगे तो उसमें दो चीज देखो, अपॉइंटमेंट का मैकेनिज्म कैसा होगा, उसका टेन्योर कैसा होगा। यहां पर भी आपको दो ही चीज याद रखनी है, अपॉइंटमेंट का मैकेनिज्म और टेन्योर। 161 एडिशनल डायरेक्टर में क्या बोला हुआ है, ओके मेथड देखो, मेथड और टेन्योर मैं वापस बता रहा हूं, दो, 161 1 2 3 4, ओके चारों में मेथड और टेन्योर पे ध्यान दीजिए। Method additional director board of director appoint करेगा, ठीक है। सेकंड, वो कैसे कर सकता है, बोर्ड मीटिंग है या रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन, कोई दिक्कत नहीं है, बोर्ड मीटिंग में भी वो हो सकता है, रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन भी हो सकता है। Now what is this resolution by circulation sir, okay chapter 2 में आपके पास आ जाएगा। बोर्ड मीटिंग मतलब मैं एक बोर्ड मीटिंग बुलाऊंगा, अपन साथ में, अ, मिलेंगे और साथ में डिस्कशन करेंगे। रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन मैं सबको एक ईमेल या फैक्स भेज दूंगा और उसके थ्रू अपन काम करेंगे, that is called resolution by circulation. Okay, chapter 2 will be covering that one. Okay, third point, article of association specifically should provide. ये वेरी इंपॉर्टेंट है, जो मैंने येलो कलर का हाईलाइट किया हुआ है, ये एकदम क्लियरली स्पेसिफाई करता है। एओए क्लियरली स्पेसिफाई करना चाहिए, क्लियरली स्पेसिफाई करना चाहिए, एओए क्लियरली स्पेसिफाई करना चाहिए कि that okay boss board has a power to appoint additional director.
यानी अगर एओए साइलेंट है मालिक, अगर एओए साइलेंट है तो भाई सबसे पहले एओए को मॉडिफाई करिए। एओए को मॉडिफाई करने के लिए एसआर पास करना पड़ेगा and then board can appoint additional director. यानी to appoint additional director we need to have powers in AOA. AOA will make board authorise, other than that नहीं। याद रखना, एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आते वक्त आपको एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट करते वक्त बताया जाएगा कि एओए साइलेंट है या एओए में लिखा हुआ है। अगर एओए साइलेंट है तो आपने पहले बोलना चाहिए कि एओए को मॉडिफाई करिए जिसमें ऑथराइजेशन दीजिए और उसके बाद ही ओके एओए ऑथराइज होगा, उसके बाद ही बोर्ड अपॉइंट कर पाएगा। और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट एक क्राइटेरिया दिया हुआ है, ओके, एक रेड कलर में मैं अपडेट कर रहा हूं मालिक, वेरी इंपॉर्टेंट। एज्यूम करते हैं सेक्शन 160 चल रहा था या 152 6 7 था और जनरल मीटिंग में उसका अपॉइंटमेंट हो रहा था, मिस्टर अमित तातेड़, अमित तातेड़ का अपॉइंटमेंट हो रहा था, जनरल मीटिंग में उसका अपॉइंटमेंट नहीं हुआ, जनरल मीटिंग में उसका अपॉइंटमेंट नहीं हुआ, जनरल मीटिंग में उसका अपॉइंटमेंट नहीं हुआ। ओके, इस केस में okay he can not be appointed as additional director, ये क्राइटेरिया ध्यान रखना, he can not be appointed as additional director. अगर उसका अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग में नहीं हुआ है, उसका अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग में नहीं हुआ है, he can not be appointed as additional director. मालिक ये ध्यान रख लीजिए, क्लियरली ध्यान रख लीजिए। ओके, दैट्स इट, ये पॉइंट ध्यान रखिए। ओके, अब क्वेश्चन आता है एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट करने का मैकेनिज्म क्या है। कान खुले, मैं फटाफट एक बार समरी बता रहा हूं। आर्टिकल्स में पावर होने चाहिए, आर्टिकल्स में पावर होने चाहिए, आर्टिकल्स, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में पावर होना चाहिए कि भाई ये डायरेक्टर अपॉइंट कर सकता है, ठीक है। Second, appointment can be done by board only, board only. Third, board meeting या resolution by circulation. And fourth, okay, जो ऑलरेडी जनरल मीटिंग में लॉस्ट हो चुका है उसको आप एडिशनल डायरेक्टर नहीं बना सकते। अब क्वेश्चन आता है एडिशनल डायरेक्टर की नौबत क्यों आई, एडिशनल डायरेक्टर की नौबत क्यों आई, एडिशनल डायरेक्टर क्यों बनाना है। एग्जाम्पल, आज जब मैंने कुछ एक नया प्रोजेक्ट चालू किया और नए प्रोजेक्ट के लिए कुछ एक्सपर्टाइज चाहिए, अब कुछ एक्सपर्टाइज चाहिए, मैं वापस नया डायरेक्टर ढूंढूंगा या कुछ ढूंढूंगा, मेरे को मालूम है मिस्टर एक्स एक डायरेक्टर है जिसके पास ये एक्सपर्टाइज है, मैं उसको इमीडिएटली बोर्ड पे लाना चाहता हूं और जनरल मीटिंग बुला के वो टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। ओके, तो इमीडिएटली जब मैं बोर्ड पे लाना चाहता हूं तो एडिशनल डायरेक्टर का पावर मैं यूज करता हूं, एंड that is 161(1)। अब क्वेश्चन आता है सर इसका टेन्योर कब तक होगा, ये टेन्योर कब तक होगा, टेन्योर, टेन्योर, टेन्योर कब तक होगा एडिशनल डायरेक्टर का? एडिशनल डायरेक्टर का tenure will be till the date of AGM, बहुत important, till the date of AGM. यानी अगर 15 तारीख, 15 जून को एजीएम डिसाइडेड है, 15 जून 2021 को एजीएम डिसाइडेड है, तो बस ये डेट तक एडिशनल डायरेक्टर काम करेगा, अब उसके बाद काम नहीं करेगा। Now the question come sir, okay boss AGM खत्म हो गया, एजीएम खत्म हो गया, एजीएम खत्म हो गया, एजीएम खत्म हो गया, ओके, उसके बाद वो डायरेक्टर को डायरेक्टर अपॉइंट करना है तो, तो मैंने क्या बताया था आपको, ओके, आपके पास वापस ऐसा मत करना एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट करोगे, यानी हर साल एडिशनल डायरेक्टर बनाते जाएंगे, ऐसा नहीं होएगा। एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट किया, एजीएम तक काम खत्म हुआ, उसके बाद उसको अगर डायरेक्टर बनना है तो वापस उसको 160 के रूट से आना पड़ेगा। He need to enter into 160 के रूट, ओके, यानी वापस उसको 160 के हिसाब से जाना पड़ेगा। 160 मतलब कौन सा मालिक, 160 मतलब अपने ऊपर 1 लाख वाला डिपॉजिट वाला, 14 दिन की नोटिस, ओके, ये लॉजिक उसको ये करना पड़ेगा, दैट्स इट, ओके, ये हो गया एडिशनल डायरेक्टर की कहानी, 161 काम खत्म हो गया मालिक।
ओके, तो ये हो गया तेरा 161, जहां पर तेरे को एडिशनल डायरेक्टर के क्राइटेरिया बताए हुए हैं। ओके, टेन्योर याद रखना। Sir what if AGM held ही नहीं हुई, एजीएम हेल्ड ही नहीं हुई तो सर क्या उसको रिटायर होना पड़ेगा, मतलब उसको निकलना पड़ेगा? आंसर इज यस। ओके, क्योंकि इनका सेक्शन का क्लियर कट आउटपुट है, आउटकम है। 161(1 अगर बेयर एक्ट में पढ़ोगे मालिक तो क्लियर कट लिखा हुआ है कि भाई जिस दिन एजीएम होनी चाहिए थी उस दिन तक ही काम करेगा, बस दैट्स इट। एजीएम हो या ना हो उसका डिस्कशन ही नहीं है, एजीएम तक ही काम करेगा, एजीएम होनी चाहिए थी उस दिन तक ही काम करेगा मालिक, उससे ज्यादा काम नहीं करेगा। <clears throat> 161(2 अल्टरनेट डायरेक्टर। अब ये अल्टरनेट डायरेक्टर कौन होता है? यूजुअली ओरिजिनल डायरेक्टर, कभी एग्जांपल मैं और मैं कंपनी में डायरेक्टर हूं और मुझे यूएस जाना है अभी मेरे ट्रीटमेंट के लिए, एग्जांपल मेरे कोई मेडिकल ट्रीटमेंट है और मुझे यूएस जाना है मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए, और मेरे को मालूम है 4-5 महीने मैं रहने नहीं वाला हूं इधर, तो मेरी जगह कोई टेम्पररी दूसरा डायरेक्टर काम करेगा, मेरी जगह, मेरी जगह, मेरी पोजीशन पे काम करेगा, वो दूसरा डायरेक्टर काम करेगा, that is called alternate director. Okay, अब यहां पर 161(2 क्या बोलता है, अल्टरनेट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कौन करेगा? ओके, मैं जा रहा हूं यूएस, क्या अमित तातेड़ करेगा? Answer is no, Amit Tated नहीं कर सकता। तो सर कौन करेगा? अल्टरनेट डायरेक्टर का appointment will be done by, alternate director का appointment will be done by, clearly will be done by board only. यहां पर भी बोर्ड करेगा, बोर्ड ही करेगा। ओरिजिनल डायरेक्टर का, ओरिजिनल डायरेक्टर यानी अमित तातेड़ ओरिजिनल डायरेक्टर, वो जा रहा है, वो नहीं कर सकता, खाली बोर्ड करेगा। ठीक है, अब बोर्ड के पास क्या पावर चाहिए? आंसर इज यस। अब पावर यहां पर बोर्ड को दो तरह से आएंगे, वापस बोल रहा हूं, ओके, 161(1 में पावर बोर्ड को खाली एक ही तरीके से आ रहा था, आर्टिकल्स में लिखा होना चाहिए एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट होगा, लेकिन 161(2 बोलता है अल्टरनेट डायरेक्टर के लिए पावर बोर्ड को दो हिस्से आ सकता है, एक है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, एक है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, एक है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन या OR in general meeting. Article of association या ओआर इन जनरल मीटिंग, यानी इसका मतलब ओके या तो अल्टरनेट डायरेक्टर को अपॉइंट करना है, ये एओए में लिखा होना चाहिए बोर्ड अल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट करेगी, या जनरल मीटिंग में ये लोग बोलने चाहिए हमको अल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट करना है, आप पावर दीजिए, और वो जनरल मीटिंग में ओआर पास करेंगे, yes you can appoint alternate director on behalf of Amit Tated, board को ऐसा पावर दिया जाएगा। सर ये बोर्ड मीटिंग में करना जरूरी है, रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन दोनों इससे चलेगा, बोर्ड मीटिंग भी चलेगी, रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन भी चलेगा। सर अमित तातेड़ को कितने दिन बाहर रहना जरूरी है इंडिया के बाहर? Okay minimum 3 months, minimum 3 months. वापस एक चीज क्लियर बोल रहा हूं, मिनिमम 3 मंथ्स रहना जरूरी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि 3 महीने मैं बाहर ही रहूंगा, हो सकता है मैं 1 महीने में वापस आ जाऊं। Okay, intention is required here, intention of 3 months is required, very important, intention of 3 months is required. Okay, याद रखना एक चीज क्लियर है, अगर कोई मेरा डायरेक्टर है जो नॉन रेसिडेंट है, यूएस का ही डायरेक्टर इधर है, उसके लिए अल्टरनेट डायरेक्टर कभी नहीं होता है क्योंकि वो मैक्सिमम टाइम बाहर ही रहता है। तो अल्टरनेट डायरेक्टर किसके लिए होता है? जो रेसिडेंट डायरेक्टर है उनके लिए अल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट किया जाता है, नॉन रेसिडेंट के लिए अपॉइंट नहीं किया जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, अल्टरनेट डायरेक्टर, अगर example mister X is alternate director already मेरी कंपनी में मिस्टर एक्स किसी और के लिए अल्टरनेट डायरेक्टर है, वो मिस्टर एक्स मेरे लिए अल्टरनेट डायरेक्टर वापस नहीं बन सकते, यानी who can not become alternate director again, alternate director can not become alternate director for other director of the same company. याद रखिए, यानी एक ही कंपनी में वो दो अल्टरनेट डायरेक्टर नहीं बन सकता।
ओके, ये है अल्टरनेट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट है। ओके, अब अल्टरनेट डायरेक्टर का टेन्योर कब तक होगा, टेन्योर कब तक होगा? ओके, जब मैं इंडिया में आ जाऊंगा, ओके, जब मैं इंडिया में आ जाऊंगा, जब मैं इंडिया में आ जाऊंगा, that is a tenure. और मेरा जब टेन्योर एंड हो जाएगा, okay, that is an end for alternate director tenure. Sir इसका मतलब क्या है? एग्जांपल मैं छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं, देख लीजिए। ओके, पंद्रह जून को, पंद्रह जून को, ओके, ट्वेंटी ट्वेंटी वन को अल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट हुआ, अल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट हुआ <clears throat> पंद्रह जून को। ओके, और मेरा इंटेंशन था मैं, अ, दिसंबर तक, दिसंबर इक्कीस तक मैं इंडिया में नहीं आने वाला, तो अल्टरनेट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट हो गया। ओके, अब अल्टरनेट डायरेक्टर कब तक काम करेगा? ओके, अब क्वेश्चन है अमित तातेड़ इंडिया में कब आया, एटी इंडिया में कब आया? अब मैं ऐसा बोल रहा हूं अमित तातेड़ इंडिया में नवंबर इक्कीस में आ गया, तो अल्टरनेट डायरेक्टर का टेन्योर नवंबर इक्कीस में खत्म हो जाएगा। एज्यूम करते हैं अमित तातेड़ इंडिया में आया ही नहीं, दिसंबर नवंबर कुछ नहीं आया, और अमित तातेड़ का टेन्योर फरवरी बाईस में खत्म हो रहा है, फरवरी बाईस में खत्म हो रहा है, और तब तक अमित तातेड़ नहीं आया हुआ है, तो फरवरी बाईस में भी अल्टरनेट डायरेक्टर का टेन्योर खत्म हो जाएगा। ये पॉइंट आप ध्यान रखना, this is very important point. Okay, यहां पर अपनी कहानी खत्म हो जाती है। तो टेन्योर दो तरह से एंड होता है, या तो ओरिजिनल डायरेक्टर इंडिया में रिटर्न होगा या ओरिजिनल डायरेक्टर टेन्योर एंड हो जाएगा तब। Sir original director tenure end होते ही, ओके, जो भी ओरिजिनल डायरेक्टर टेन्योर होगा, ओके, वो जैसे ही एंड होगा और वापस उसका रीअपॉइंटमेंट होगा, तो याद रखना ओरिजिनल डायरेक्टर रीअपॉइंटमेंट होता है, अल्टरनेट डायरेक्टर रीअपॉइंटमेंट नहीं होता है। This is something with respect to alternate director. एक छोटा सा केस है इसमें, but, uh, that is, uh, not a major deal now because वो ऑल टुगेदर आउटकम आ गया है। जेसन इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड, ये अपना, uh, ओल्ड कोर्स में भी था और, uh, आपको आरटीपीज और एमटीपीज में मिलेगा। सर, uh, ऐसा समझिए, <clears throat> पंद्रह, अ, सितंबर को, पंद्रह सितंबर को ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, मतलब मैं पंद्रह जून को चला गया था बाहर, पंद्रह सितंबर को मैं इंडिया में वापस आया, लेकिन मैं सिर्फ तीन दिन के लिए आया और वापस चला गया। पंद्रह सितंबर को, ओके, तीन दिन के लिए आया और वापस चला गया। यही मैं डिस्कस कर रहा हूं sir, when it, it is when, ये यही है, okay, when it comes to India और when he join backs office, it is basically comes to India, returns to India. जब वो इंडिया में रिटर्न होगा, और दूसरा क्राइटेरिया भूलो मत ना, उसका टेन्योर एंड हो गया तो क्या करेगा, रिटर्न इंडिया में हुआ ही नहीं, वो टेन्योर एंड हो गया तो निकलना ही पड़ेगा ना मालिक, तो रिटर्न टू इंडिया हो गया। अभी पंद्रह सितंबर को वो इंडिया में रिटर्न हुआ और तीन दिन के लिए उस इंडिया में रहा और तीन दिन के बाद वापस चला गया, कोई ऑफिस नहीं आया, कुछ नहीं आया, कुछ नहीं किया, तीन दिन के लिए इंडिया में आया। तो मेरा क्वेश्चन है क्या अल्टरनेट डायरेक्टर पंद्रह सितंबर को क्या टेन्योर एंड हो जाएगा?
ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ये डिस्कशन में था। तो जेसन इंजीनियरिंग के केस में जो उन्होंने अभी न्यू मॉड्यूल है उसमें से निकाल दिया, लेकिन मैं आपको सिर्फ रेफरेंस के लिए बता रहा हूं क्योंकि ये पॉइंट आपको दिमाग में रहना चाहिए। ओके, जेसन इंजीनियरिंग केस है, Jason engineering private limited. Okay, इस केस में डिसाइड हुआ था कि भाई परमानेंट देखना जरूरी है। अगर वो आ रहा है और इधर कुछ बिजनेस ट्रांजेक्ट करने के लिए आ रहा है तो गुड इनफ, लेकिन वो खाली टेम्पररी पर्पस के लिए आके निकल जा रहा है, ओके, तो फिर वो एप्लीकेबल नहीं होगा। तो वो जो अल्टरनेट डायरेक्टर है ना वो कंटिन्यू कर सकता है। ये कॉन्सेप्ट इस केस स्टडी में हुआ था, that is 161(2), this is something alternate director मालिक। ओके, तो बिजनेस ट्रांजेक्ट करने के लिए आना चाहिए, बिजनेस ट्रांजेक्ट करने के लिए आना चाहिए मालिक, बिजनेस ट्रांजेक्ट करने के लिए आना चाहिए। He, he should not come for any other purpose, he should come for transacting business. That's how the things need to be defined. ये 161(2। 161(3 नॉमिनी डायरेक्टर। नॉमिनी डायरेक्टर का सिनेरियो क्या आ रहा है? <clears throat> लॉजिक एकदम सिंपल है। Okay, board of director appoint करेंगे subject to the provision in articles of association. Okay, article में लिखा होना चाहिए, लेकिन अगर लॉ, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट की वजह से अपॉइंट किया जा रहा है तो वो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा नहीं जाता है, और अगर एग्रीमेंट की वजह से होता है तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा जाना चाहिए। एग्जांपल, एग्रीमेंट का क्या कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट क्या है, एग्जांपल बता देता हूं। एज्यूम करते हैं, ओके, एलआईसी का अपने कंपनी में एलआईसी का इन्वेस्टमेंट है, एलआईसी, एलआईसी ने अपनी कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है शेयर्स में। In that case okay, LIC बोलती है हमारा एक डायरेक्टर आपके बोर्ड पे होना चाहिए। ओके, यहां पर आर्टिकल में जरूरत नहीं है because this is defined by law. Okay, law, law और स्टेट गवर्नमेंट होल्डिंग और सेंट्रल गवर्नमेंट होल्डिंग उनकी वजह से आ रहा है। लेकिन अभी एग्जांपल मैं बैंक ऑफ बड़ौदा से लोन ले रहा हूं, ओके, दस करोड़ का, दस करोड़ का लोन ले रहा हूं और बैंक ऑफ बड़ौदा बोल रही है ठीक है आपको 10 करोड़ का लोन देने को जरूरी रेडी हम लोग, लेकिन हमारा एक नॉमिनी डायरेक्टर आपके बोर्ड पे रहना चाहिए। इन दिस केस अपने आर्टिकल में लिखा होना चाहिए कि बोर्ड के पास पावर होना चाहिए कि भाई नॉमिनी डायरेक्टर अपॉइंट कर सके in case of agreement. This is how nominee director appoints. Okay, nominee director का अपॉइंटमेंट होता है और इनका टेन्योर क्या होता है? ओके, जैसा एग्रीमेंट होगा या लॉ डिफाइन करेगा। लॉ डिफाइन करेगा मतलब जो भी पीरियड होगा, जितना भी इन्वेस्टमेंट पीरियड होगा उसके हिसाब से डिफाइन होगा, या तो एग्रीमेंट में लिखा होगा ओके कितने टाइम तक वो नॉमिनी डायरेक्टर वो बोर्ड पे रहेगा। ओके, इसीलिए अगर आपको याद होगा तो nominee director is removed from total number of director under 152 6 and 7। 152 6 7 में से नॉमिनी डायरेक्टर निकाला जाता है, बात खत्म। ये ध्यान रखना नॉमिनी डायरेक्टर के लिए। एंड, uh, और एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया casual vacancy director. Casual vacancy director का प्रोसीजर क्या है? ओके, सबसे पहले इंपॉर्टेंट कैजुअल वैकेंसी किस चीज की होनी चाहिए? जनरल मीटिंग के अपॉइंटमेंट, जनरल मीटिंग के अपॉइंटमेंट की वैकेंसी हुई, that is called casual vacancy. General meeting के अपॉइंटमेंट की वैकेंसी हुई, that is called casual vacancy. General meeting के अपॉइंटमेंट की vacancy, that is called casual vacancy. General meeting में अगर अपॉइंटमेंट हुआ था और ऑफिस एज्यूम नहीं किया तो that is not a casual vacancy. इसका मतलब क्या है? Please understand. Okay, mister X को हमने अपॉइंट किया लेकिन मिस्टर एक्स ने ऑफिस ज्वाइन ही नहीं किया है, मिस्टर एक्स ने ऑफिस ज्वाइन ही नहीं किया है। ओके, ये कैजुअल वैकेंसी नहीं होगी। कैजुअल वैकेंसी क्या है? कैजुअल वैकेंसी वो है जब हम अपॉइंट किए जाते हैं, ऑफिस एज्यूम करते हैं, एज्यूम करते हैं मतलब काम करना चालू करते हैं, ऑफिस में आते हैं और मतलब मीटिंग वीटिंग अटेंड करते हैं और उसके बाद या तो कुछ डेथ हो गई या रिजाइन कर दिया, whatever it may be, okay, that is called casual vacancy. तो ये इन्होंने क्लियर किया है मॉड्यूल ने। ओके सर, कैजुअल वैकेंसी कब होगी? Before the expiry of the term, यानी अगर अपने को मालूम है कि before, uh, before the expiry of term, अगर अपने को मालूम है कि भाई इसका टर्म अभी तक बाकी है और टर्म के पहले ये रिटायर हो, रिटायर क्या बोलते हैं, ये टर्म के पहले ये छोड़ के चला गया या इसका डेथ हो गया, ओके, तो before the expiry of the term, okay, that is called casual vacancy का पॉइंट। चौथा कॉन्सेप्ट, ओके, अपॉइंटमेंट कौन करेगा? बोर्ड, बोर्ड विल अपॉइंट। लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट इज, अगर आपको याद होगा 161, 1 2 3 3 में, पहले 1 2 3 में, ओके, कैजुअल, uh, सारे अपॉइंटमेंट जो 1 2 3 में होते थे वो, uh, they were taking place, uh, mm, board meeting और रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन आल्सो। यहां पर the appointment can be done only by board meeting. तो 161(4 बोलता है, 161(4 बोलता है बोर्ड मीटिंग अपॉइंटमेंट ही ओके एप्लीकेबल होगा इस केस में, बोर्ड मीटिंग के अलावा और कोई अपॉइंटमेंट एप्लीकेबल नहीं होगा मालिक। ओके ओके,
Sir, we can take a five minute breather.
हाँ, 5 मिनट का ब्रेक ले लूं मैं, मैं थोड़ा सा
हाँ सर, हाँ सर, वही मैं कहने वाला था।
चलेगा, 5 मिनट का ब्रेक ले लूं मैं? बे-, मेरे ख्याल से बिकॉज, uh, मेरे को समझ में आ रहा है।
चालेल सर।
Thank you guys, uh, for adjusting the things Malik. Okay, thanks a lot everyone. बस ये थोड़ा सा सीन ऐसा है कि वो कोविड का आउटकम है, but, uh, I do think, uh, things will be better. Uh, तो <clears throat> व्हेन, uh, वी वर डिस्कसिंग, uh, अपन ने, uh, 161, 1, 2, 3 अपन ने कर लिया था, जहां पर अपन ने डिस्कस किया, we have discuss that additional director को अपॉइंट कैसे करेंगे, उनका टेन्योर एंड कैसे होगा, अल्टरनेट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, उसका टेन्योर कैसे एंड होगा, नॉमिनी डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, उसका टेन्योर कैसे एंड होगा। ओके, नॉमिनी डायरेक्टर में मैंने बताया खासकर कुछ हेडेक नहीं है। ओके, नॉमिनी डायरेक्टर का appointment by either by because of law और, uh, it can be because of agreement, either of it. Agreement रहा तो आर्टिकल्स में प्रेजेंट होना जरूरी है, लॉ के हिसाब से तो एग्री-, uh, आर्टिकल में प्रेजेंट होने की जरूरत नहीं है मालिक। Okay, now we are going on casual vacancy, जहां पर मैं हॉल्ट हो गया था। कैजुअल वैकेंसी में क्या कॉन्सेप्ट है? कैजुअल वैकेंसी में सबसे पहला पॉइंट, ये कैजुअल वैकेंसी सेक्शन एप्लीकेबल कब है? अगर कोई जनरल मीटिंग के अपॉइंटमेंट हुए हैं और उसमें कोई कैजुअल वैकेंसी हुई है तो ये कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल है मालिक। मेक इट श्योर, ये अंडरस्टैंड रखिए। यानी अगर कोई जनरल मीटिंग का अपॉइंटमेंट हुआ है तो कैजुअल वैकेंसी एप्लीकेबल, ये सेक्शन अट्रैक्ट करने का। अगर भाई एग्जांपल एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट किया था, एडिशनल डायरेक्टर का टेन्योर कब तक था? Okay, end of the AGM, जब टेन, जब एजीएम होने वाली है तब होने वाला था, लेकिन, अ, एडिशनल डायरेक्टर दो महीने के अंदर ही, एजीएम आया नहीं अभी तक, दो महीने के अंदर ही वो रिजाइन कर गया या, अ, डेथ हो गई। Okay, now can it be treated under section 161(4? Answer is no, because 161(4 is attracted only when general meeting appointment vacancy is there. तो जब तक जनरल मीटिंग वैकेंसी नहीं आती है तब तक ये कॉन्सेप्ट आता नहीं है मालिक। ओके, दूसरा कॉन्सेप्ट, जनरल मीटिंग के अपॉइंटमेंट में अपॉइंटमेंट हुआ रहेगा, लेकिन अगर डायरेक्टर ने ऑफिस एज्यूम नहीं किया है, एज्यूम नहीं किया इसका मतलब क्या है, डायरेक्टर ने अभी तक ऑफिस ज्वाइन नहीं किया है या चालू नहीं किया है, उसने डी I R to नहीं दिया हुआ है, तो in that case casual vacancy concept नहीं होगा, उस केस में 161(4 अट्रैक्ट नहीं होगा, because यार उसने डी I R to दिया ही नहीं है, ही is not, uh, मतलब he is not assume his office, तो इस केस में 161(4 अट्रैक्ट नहीं होगा मालिक। तीसरा, ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ओके, ये कैजुअल वैकेंसी कब होनी चाहिए, before the expiry of this term. यानी एग्जांपल अगर, अगर आपको याद होगा A B C D E F G H I अपन ने पहले डिस्कस किया था, याद है। अभी ए अभी अपॉइंट हुआ है और उसका टेन्योर अप्रोक्सीमेटली तीन साल चलने वाला है, three years it will work. Okay, now before end of the three year, okay, उसके बीच में कैजुअल वैकेंसी हो गई मालिक, उसके बीच में कैजुअल वैकेंसी हो गई। वॉइस, वॉइस आ रहा है ना?
यस सर, आवाज परफेक्ट है।
यस यस यस। तो उसके बीच में अगर कैजुअल वैकेंसी हो गई, बाई चांस कैजुअल वैकेंसी हो गई, please do understand, three years, अब ये तीन साल का एवरेज रोटेशनल नॉन रोटेशनल की बात करें तो रोटेशनल में भी रिटायरिंग डायरेक्टर का अगर अपॉइंट हुआ तो three years it will be there. Now please think logically, three years के पहले अगर वो उसका डेथ हो गया, रेजिग्नेशन हो गया, कुछ हो गया, in that case 161(4 will be attracted. Okay, make sure ये पॉइंट ध्यान में रहे। Now who will be appoint, uh, in case in place of that particular जो डायरेक्टर छोड़ के गया है उसकी जगह अपॉइंट करना है तो वो अपॉइंट कौन करेगा? Board of director. लेकिन one of the most important difference in 161(4 compare to 161(1, 2, 3, subsection 1, subsection 2, subsection 3, पहले वाले तीनों में यानी एडिशनल डायरेक्टर, अल्टरनेट और नॉमिनी, ये तीनों में the board of director can appoint either through board meeting और resolution by circulation. But 161(4 is very clear, it says the casual vacancy director will be appointed only in board meeting. यानी कैजुअल वैकेंसी का अपॉइंटमेंट करवाना है तो we should there, there should be only a board meeting. तो मेक it sure ये आपको ध्यान रहे, 161(4 takes place only in board meeting. Okay, now once board meeting में कैजुअल वैकेंसी की जगह किसी को अपॉइंट कर लिया, एग्जांपल, एक एग्जांपल लेते हैं, मिस्टर ए था, ओके, उसका टेन्योर बचा हुआ था, दो साल का टेन्योर बचा था, उसके पहले वो डेथ हो गई, उसकी डेथ हो गई ना, उसकी जगह मिस्टर बी को अपॉइंट किया, तो बोर्ड मीटिंग में अपॉइंटमेंट हुआ, बोर्ड मीटिंग ही, रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन नहीं होगा, यानी घर पे बैठ के ईमेल के थ्रू रिजोल्यूशन नहीं पास किया जाएगा, तो बोर्ड मीटिंग में अपॉइंटमेंट हुआ। अब जैसे ही बोर्ड मीटिंग में हुआ, ओके, सेक्शन 161(4 क्लियर बोलता है that in next general meeting after board meeting approval of share holders are required. Okay, approval share holder का रिक्वायरमेंट रहेगी मालिक। एंड ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहां पर एक टर्मिनोलॉजी ऐसी दी हुई है, बोर्ड मे फिल। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है जरूरी नहीं है बोर्ड फिल ही करेगा, बोर्ड की मर्जी है, board may fill the casual vacancy position. And last concept is casual vacancy cannot be filled for casual vacancy. ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लीजिए मालिक। ओके, आठवां पॉइंट एकदम क्लियर कट है क्योंकि आईसीएआई ने इसको क्लियरली नोटिफाई किया हुआ है। एग्जांपल बताता हूं, मिस्टर ए था, मिस्टर ए का अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग में हुआ था, ओके, अब मिस्टर ए की डेथ हो गई और उसकी जगह mister B as a casual vacancy appoint किया गया 161(4 में, okay, casual vacancy direct appoint किया। Now what if mister B का टेन्योर अभी भी दो साल बचा हुआ था, लेकिन उसके पहले मिस्टर बी की डेथ हो गई, ओके, अब मिस्टर सी को क्या कैजुअल वैकेंसी डायरेक्टर अपॉइंट किया जाएगा? Answer is no. Okay, clearly sir why answer is no, why answer is no? Okay, why answer is no, why answer is no? The reason is simple, the reason is simple because the casual Mister B का जो अपॉइंटमेंट हुआ है it is not in general meeting, it is in board meeting. ये पॉइंट ध्यान रखना है। और 161(4 कब अट्रैक्ट होता है? ओनली जनरल मीटिंग की casual vacancy. Okay, only general meeting की कैजुअल वैकेंसी, ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना मालिक। ओके, मेक इट श्योर ये ध्यान रहे। ओके, ये कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। ओके, तो याद रखना अगर कैजुअल वैकेंसी डायरेक्टर की भी वैकेंसी हो गई तो क्या 161(4 में वापस उसको कैजुअल वैकेंसी फिल की जा सकती है? आंसर इज नो, खत्म स्टोरी। ओके, एंड, uh, कॉन्सेप्ट क्लियर है, इसका टेन्योर कब तक रहेगा? टेन्योर क्लियर है, टेन्योर तो आपको क्योंकि ये किसी और के बिहाफ पे आया हुआ है तो जो अर्लियर डायरेक्टर था उसका जो टेन्योर है तब तक वो काम करेगा। ओके, लेकिन एक चीज क्लियर कट याद रखना। Okay, <clears throat> is there any time limit? Answer is no time limit. ऐसा टाइम लिमिट का कॉन्सेप्ट नहीं है। टाइम इसीलिए तो वर्डिंग क्लियर दिया ना, बोर्ड में फिल, बोर्ड में फिल, 7 पॉइंट को ध्यान में रखिए, बोर्ड में फिल, बोर्ड में फिल, बोर्ड की मर्जी है, नहीं हुआ जरूरी नहीं है, जरूर रिक्वायरमेंट नहीं है तो कैजुअल वैकेंसी फिल करने की जरूरत भी नहीं है। ओके, बस इतना ही इन्होंने कंडीशन क्या है। ओके, यहां पर है ना regulation can be done by AOA and this is very important. एक चीज, एक ये पॉइंट है, this is worth, worth listening, worth listening. 161, 161 2, अगर आप ये दो देखोगे और 161 4 देखोगे, ओके, ये दोनों में एओए का, एओए के पावर से ये लोग ये कर सकते हैं। 161 4 में इन लोग ने वर्डिंग दी है regulated by AOA, regulated by AOA, यानी पॉइंट टू बी नोटेड 161 4 1 4 का कैजुअल वैकेंसी का अपॉइंटमेंट का power, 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 casual vacancy का अपॉइंटमेंट का power is given by act itself. Additional director का पावर या अल्टरनेट डायरेक्टर का पावर एक्ट नहीं दे रहा है, एक्ट बोल रहा है कि तुम अपने एओए में डिफाइन करो पावर को। ओके, 161 4 में एक्ट पावर दे रहा है कैजुअल वैकेंसी अपॉइंट करने का, लेकिन रेगुलेटेड बाय आर्टिकल्स। रेगुलेटेड मतलब क्या होगा? एग्जांपल क्या है? रेगुलेटेड का मतलब क्या होगा? एग्जांपल रेगुलेटेड में ऐसा लिखा जाएगा, अगर कोई डायरेक्टर जा रहा है और अगर कोई डायरेक्टर सीए था तो उसकी जगह सीए ही आना चाहिए, कोई दूसरा नहीं लेना चाहिए। बस ये ऐसा डाल सकते हैं। एओए ऐसे नहीं लिख सकता कि भाई कैजुअल वैकेंसी अपॉइंटमेंट किया ही नहीं जा सकता, this can not be done by AOA. तो याद रखना what is the difference in wording, regulated by AOA and AOA provides the power, दोनों में डिफरेंस है।
Recording in progress.
रिकॉर्डेड, एओए, एओए के हिसाब से पावर मिलना 161 1 और 2 का कॉन्सेप्ट था, लेकिन वन रेगुलेटेड मतलब क्या, कुछ कंडीशन डालना, ओके, कुछ पॉलिसीज बनाना, कुछ प्रोसीजर होना, दैट इज 161 4। ये कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिए मालिक। ओके, ये होने के बाद आपका कैजुअल वैकेंसी यहां पर अपनी कहानी खत्म हो गई विन, विथ रिस्पेक्ट टू ये कॉन्सेप्ट। तो ये चार्ट में देख लीजिए, अपने पहले तीन जो जनरल मीटिंग के अपॉइंटमेंट ये कहानी खत्म कर दी, उसके बाद 4 पॉइंट ये additional alternate nominee and casual vacancy ये खत्म कर दिए मालिक। ओके, अब दो छोटे पॉइंट है, resident director and woman director, इसके ऊपर डिस्कशन लेते हैं। छोटा सा पॉइंट है ये, आपके, आपको आता भी होगा, बहुत ईजी पॉइंट है, इसमें ज्यादा पंचायती डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है अपने को।
रेसिडेंट डायरेक्टर कौन होना चाहिए? ओके, आपके कंपनी में एटलीस्ट वन रेसिडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। Okay okay sir, should the appointment under 161 be approved? Yes yes, uh, 161(4 का अप्रूव्ड होना चाहिए, अप्रूव्ड होना चाहिए सब्सिक्वेंट एजीएम में, अप्रूव्ड होना चाहिए, याद रखिए 161(4 में अप्रूव्ड इन नेक्स्ट सब्सिक्वेंट जो भी आने वाले एजीएम होगी, जिस, जिस बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट किया उसके बाद की जो जनरल मीटिंग होगी, आइदर वो एजीएम हो या ईजीएम हो, एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग हो, दोनों में इसमें आ, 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 नेक्स्ट जनरल मीटिंग में अप्रूव्ड हो जाना चाहिए, जनरल मीटिंग में बोला है। ओके, तो याद रखना <clears throat> नेक्स्ट जनरल मीटिंग बोला है, नेक्स्ट एजीएम नहीं बोला है मालिक। ओके, प्राइवेट कंपनी सबको एप्लीकेबल है मालिक, ये सबको एप्लीकेबल है, same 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 concept, no change in here, no exclusion और something like that. Okay, resident director, every company should have one resident director, at least one resident director जो मिनिमम ओके 182 डेज यानी 182 डे या उससे ज्यादा ओके इंडिया में स्टे किया हुआ है, ये लॉजिक उन्होंने ध्यान रखना है। अगेन ये प्रोवाइज मतलब ये सेक्शंस के प्रोवाइज है, ये एक इसमें ध्यान रखिए रेसिडेंट डायरेक्टर। अगर कोई कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है और बीच में हुई है, एग्जांपल वो दिसंबर में हुई है, ओके, तो फाइनेंशियल ईयर के लिए प्रो रेटा बेसिस पे 182 डेज डिवाइड किया जाएगा, मतलब जिस हिसाब से 182 डेज इज फॉर 365 डेज, तो उसके हिसाब से जितना भी दिन है आपका ओके उसके हिसाब से 182 डेज को डिसाइड, अ, डिवाइड किया जाएगा। तो रेसिडेंट डायरेक्टर एक क्राइटेरिया है, every company should have at least one resident director, at least one. Okay, जिसका मतलब सर क्या हम नॉन रेसिडेंट डायरेक्टर भी रख सकते हैं? आंसर इज यस, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो अपन ने, मैंने आपको अल्टरनेट डायरेक्टर के टाइम पे भी समझाया था, there is no problem with that. Okay, woman director, okay, woman director का concept is very clear. Woman director हर लिस्टेड कंपनी को वुमन डायरेक्टर रखना जरूरी है। हर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 100 करोड़ या उससे ज्यादा या टर्नओवर 300 करोड़ या उससे ज्यादा, ओके, ये याद रखने पड़ेंगे क्राइटेरिया, क्योंकि ये क्राइटेरिया कॉमन नहीं है, कुछ क्राइटेरिया है जो कॉमन है, आगे डिस्कशन में आएँगे। तो हर लिस्टेड कंपनी, हर हर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी, हर unlisted public company paid up share capital 100 crore से ज्यादा या टर्नओवर 300 करोड़ से ज्यादा, ओके, इन लोग ने at least one woman director board पे रखना जरूरी है, at least one woman board, uh, director board पे रखना जरूरी है मालिक, याद रखना। <clears throat> ओके, तो ये कॉन्सेप्ट है वुमन डायरेक्टर का। अ, अ, जतिन एक, अ, 5 मिनट में बताता हूँ वो पॉइंट को, प-, मतलब थोड़ी देर के बाद बताता हूँ उसको, मेरे को कुछ लिंक करना है। ओके, तो अभी एक बार ये पॉइंट, अ, वुमन डायरेक्टर का हो गया, यानी हर लिस्टेड कंपनी या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसमें, अ, 100 करोड़ और 300 करोड़ या उससे ज्यादा, okay, paid up share capital और टर्नओवर, उनको वुमन डायरेक्टर रखना है। ओके, अब ये वुमन डायरेक्टर की अगर इंटरिम वैकेंसी हो गई, इंटरिम वैकेंसी मतलब क्या, अगर वुमन डायरेक्टर का रेज-, अ, रेजिग्नेशन हो गया या रिमूव कुछ कारण से, अ, डेथ हो गई या कुछ हो गया, मतलब वैकेंसी हो गई in case interim vacancy, okay, इस केस में वुमन डायरेक्टर के लिए अपॉइंटमेंट विद इन 3 मंथ्स और next board meeting whichever is later, 3 months और next board meeting whichever is later, उसमें अपॉइंटमेंट हो जाना चाहिए वुमन डायरेक्टर का।
तो कैजुअल वैकेंसी के लिए किसी ने पूछा था सर उसके लिए कोई टाइम लिमिट है क्या? Answer is no, unless until it is woman director का कैजुअल वैकेंसी। एग्जांपल, अभी दो वुमन डायरेक्टर है, इन्होंने क्या बोला है at least one, one woman director होना चाहिए, दो में से एक ही वैकेंसी हुई है, तो फिर ये क्राइटेरिया भी लगाने की जरूरत नहीं है कि वुमन डायरेक्टर बोर्ड पे है, कंप्लायंस अपना ऑलरेडी हो रहा है मालिक, क्या दिक्कत है, कंप्लायंस तो ऑलरेडी हो रहा है, तो हेडेक नहीं है ना मालिक। तो इस केस में अपने को इंटरिम वैकेंसी का ध्यान रखना है। इंटरिम वैकेंसी कब, कब ध्यान में रखना है, ये कंडीशन कब ध्यान में रखनी है, only if there is a one woman director on the board. If there is more than one woman director on the board and one, uh, उसमें से कोई एक वुमन डायरेक्टर छोड़ के चली जाती है या कुछ हो जाता है, वैकेंसी हो जाती है, तो कोई टेंशन नहीं है, ये कैजुअल वैकेंसी का इंटरिम वैकेंसी ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है मालिक। ओके, ये पॉइंट ध्यान में रखना <clears throat> मालिक। एवरी क्लियर? ओके, तो इंटरिम वैकेंसी का ध्यान रख लीजिए। ओके, ये होने के बाद now there are going on two more important element and that is called small share holder and independent director. अब ये अगर देखोगे तो थोड़ा सा रटने वाला पॉइंट है, रटने वाले पॉइंट है मतलब ये आपको प्रोसीजर रटना होगा मालिक, ये प्रोसीजर रटने होंगे एंड you should, uh, रटोफाई। तो मैं इसमें ज्यादा कॉन्सेप्चुअल पॉइंट नहीं है, इसमें जिधर जिधर concept I am explaining that one, but जिधर कॉन्सेप्ट नहीं है तो रटने वाले पॉइंट है, प्रोसीजर है, तो एक बार फटाफट मैं रीड मार ले रहा हूं और रीड मारने के बाद you just, uh, try to mug up that points. Okay, small share holder concept applicable किसको है? सेक्शन 151 है, लेकिन अगर आप 151 पढ़ोगे डायरेक्ट में तो आपको कुछ मिलेगा नहीं, ये मैक्सिमम कवरेज रूल्स में दिया हुआ है, तो ये सारा कवरेज रूल्स का है। तो सबसे पहला पॉइंट, हर listed company may have, clear word है, may have, may have, may have, may have small share holders. Okay, <clears throat> okay, may have, uh, small share holder. Second point, small share holder कौन होते हैं? जिनका शेयर होल्डिंग 20,000 या उससे कम होता है वो स्मॉल शेयर होल्डर होते हैं। स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर कितने हो सकते हैं हर कंपनी में? जो लिस्टेड कंपनी जिनको रखना है वो खाली एक ही डायरेक्टर रख सकती है। अब क्वेश्चन है कि ये अपॉइंटमेंट कौन करेगा? लिस्टेड कंपनी सुओ मोटो खुद कर सकती है, यानी ओन मोशन पे कर सकती है, या लिस्टेड कंपनी को एप्लीकेशन आ सकता है। तो एप्लीकेशन कौन दे सकता है? 1000 शेयर होल्डर और 1/10 of total small share holder. 1000 small share holder और 1/10 of total small share holders, ये दोनों में से which ever is lower वो एप्लीकेशन देंगे, वो एप्लीकेशन देंगे मालिक, which ever is lower वो एप्लीकेशन देंगे। मैं वापस बोल रहा हूं सर, एप्लीकेशन दिया तो इसका मतलब क्या लिस्टेड कंपनी को कंपलसरीली स्मॉल शेयर होल्डर रखना जरूरी है? आंसर is no, compulsory नहीं है। Listed company may have small share holder director, may have small share holder director, okay, लेकिन ठीक है सर, ये अपॉइंटमेंट कैसे होगा? सेक्शन 160 के हिसाब से, यानी जो स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर बनना चाहता है उसको 160 के हिसाब से एप्लीकेशन देना होगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर भी अगर आप देखोगे तो रोटेशनल नॉन रोटेशनल में 152, 6 एंड 7 में आप वो रोटेशनल नॉन रोटेशनल के साइकिल से उसको निकाल देते हो, याद है ना, total number of director minus independent director minus small share holder director. तो इसीलिए ध्यान रखना 160 का रूट ही इसके पास एप्लीकेबल है।
इसका टेन्योर फिक्स है, स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर का tenure is fix, that is 3 years. 3 years का पॉइंट है। ओके, ये साइकिल में नहीं जाएगा, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, साइकिल में नहीं जाएगा। और साइकिल में क्यों नहीं जाएगा, this is all together is clear cut concept, because the logic is very simple. When we say small shareholder director, small shareholder director जब साइकिल में जाता था तो वो 2 साल में भी निकल सकता था, 3 साल 4 साल में भी रहता था, लेकिन यहां पर स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर का फिक्स टेन्योर दिया हुआ है रूल्स ने। रूल्स ने बोला 3 साल के ऊपर वो बन नहीं सकता, याद रखिए। ओके, और उसके बाद उसका कूलिंग, कूलिंग पीरियड है, दैट इज 2 इयर्स का कॉन्सेप्ट। ओके, वो कूलिंग पीरियड उसने फॉलो करना है। वन मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्या स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है, क्या उसको निकाला जा सकता है? आंसर इज यस, 169 पावर है शेयर होल्डर के पास। यानी ऐसा हो सकता है स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर बोर्ड पे आए और उसको निकालने के लिए 169 ओके सेक्शन यूज कर सके, जो 169 यूज करना है तो वन, 169 से स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर निकल सकता है। Point to be noted, small shareholder इसमें डिबेट नहीं करेंगे कि मेरे डायरेक्टर को तुम निकाल नहीं सकते। तो पॉइंट टू एकदम क्लियर कट रखिए, there is no concept of permanent director. और मैं आपको ये चीज क्लियर भी बता देता हूं, नॉन रोटेशनल डायरेक्टर अपन ने देखा था, नॉन रोटेशनल में आपके दिमाग में ऐसा था कि सर यार नॉन रोटेशनल डायरेक्टर है तो इसका मतलब उसको निकालेगा नहीं। निकालने के लिए अपने पास पावर किसमें है, 169 अपन ने अपॉइंट किया, अपने पास पावर एक्ट ने दिया हुआ है 169 सेक्शन, सेक्शन 169 है जिससे रिमूवल ऑफ डायरेक्टर हो सकता है, we can remove the director. Procedure follow करना जरूरी है। ओके, तो मेक इट श्योर ये ध्यान में रहे। और इसके इसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपनी है स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर, आप मैक्सिमम 2 कंपनी में ही हो सकते हैं, उससे ज्यादा दो ज्यादा कंपनी में आप स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर नहीं बन सकते। And small share holder director जब 2 कंपनी में बनोगे तो दोनों कंपनी कंपीटिंग कंपनी नहीं होनी चाहिए। यानी एग्जांपल रिलायंस ट्रेंड्स और रेमंड्स, इन दोनों में नहीं हो सकते आप। ओके, तो कंपीटिंग कंपनी नहीं होनी चाहिए। ओके, यानी एक पॉइंट ऑफ टाइम पे अमित तातेड़ कितने कंपनी में स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर बन सकता है? Only 2 companies, not more than that. And both the company should not be competing company. And very important point, okay, small shareholder director independent director का क्राइटेरिया फुलफिल करना चाहिए ताकि वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के क्राइटेरिया के इसमें फिट हो सकता है। अब यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता दूं, ओके, रियल लाइफ में, रियल लाइफ में आप गूगल पे सर्च मारो, आप बेयर एक्ट पढ़ो, आप रूल्स पढ़ो, okay, you will come to know that small shareholder, shareholder director and independent director, okay, both are different criteria. Okay, it may happen that if sma-, a small shareholder criteria, uh, director fulfill the independent director criteria, so he will be fitting into two things. One is small shareholder director also and independent director also. Okay, but in our module, okay, our module is clear. Module is saying that small shareholder director should be independent director. Okay, in realistic it is not so. Realistic में मैं आपको बता दूं, अगर रियलिस्टिक में आपको मैं 2-3 क्राइटेरिया भी बता दूं कंपनी के, जहां पर small shareholder director and independent director, okay, दोनों डिफरेंट क्राइटेरिया में है, लेकिन अपने इसमें that boss small shareholder director, okay, for becoming, ये उसका क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का। तो इसीलिए याद रखना, ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर ने भी। ओके, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का क्राइटेरिया फुलफिल करेगा वो। This is what a small shareholder director under section 151 1। Okay, तो एक क्वेश्चन मेरा सिंपल आता है, सर इसका अपॉइंटमेंट कैसे होगा, इसका अपॉइंटमेंट स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, एप्लीकेशन कौन देगा वो छोड़ दो, अपॉइंटमेंट कैसे होगा? Appointment will be done by 160 only. Please do understand what I want to convince you is, what I want to tell you is, That's it. ये साथ ही है, ये साथ ही है मालिक, ये साथ ही है। अब इसमें स्मॉल शेयर होल्डर लो, इंडिपेंडेंट लो, रेसिडेंट लो, वुमेन लो, okay, whatever you want to take, okay, इनके अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म ये साथ ही है। अपॉइंटमेंट मैकेनिज्म का प्रो, जो प्रोसीजर है ये साथ ही है। अभी वुमेन डायरेक्टर को अपॉइंट करना है, इन सात में से ही क्राइटेरिया फुलफिल होगा, इन सात में से ही एक मैकेनिज्म होगा। ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, ओके, वो 160 वाला मैकेनिज्म यूज करेगा या एडिशनल डायरेक्टर के मैकेनिज्म से जा सकते हैं। Okay, small share holder director है, 160 के थ्रू जा सकते हैं। तो ऑल टुगेदर ये है ना, इसके सेपरेट पार्ट्स है ऑल टुगेदर, यानी ऊपर में और मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, ऐसा, ऐसा सिनेरियो आपको ध्यान रखना है। Okay, SSD can not hold any position during the cooling period. SSD and independent director, जब उनका कूलिंग पीरियड होगा तो वो कोई दूसरी पोजीशन होल्ड नहीं कर सकते मालिक। कूलिंग पीरियड का कॉन्सेप्ट ही वही है, कूलिंग के बाद वापस उनको डायरेक्टर बनना है या कोई दूसरी पोजीशन लेनी है वो उनका चॉइस है। ओके, लेकिन कूलिंग पीरियड में वो कुछ भी नहीं कर सकते, ये ध्यान रखना। ओके, तो now this is what a small share holder director का कॉन्सेप्ट याद रखना। ओके, बहुत इजी आंसर है इसका। अब आज जाते हैं विथ रिस्पेक्ट टू, आ, <clears throat> हाँ, ये एक चीज मेरे को बतानी थी आपको। This is one example I just need to tell you. 9 directors मेरे पास है, ओके, उसका 1/3, ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के क्राइटेरिया के बाद बताता हूँ, एक काम करते हैं इंडिपेंडेंट क्राइटेरिया फिर अपने को क्लियर कट आ जाएगा। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, uh, is section 149, उसके सब सेक्शंस मल्टीपल है, multiple multiple. Okay, now question comes, independent director applicable किसको है? ओके, अगेन दो कंपनी ध्यान रखिए, listed company independent director applicable है, एंड अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसमें पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़, टर्नओवर 100 करोड़ और लोन्स एंड बोरोइंग 50 करोड़, 10 50 100, ऐसे याद रखो, 10 50 100। और यही सेम ऑडिट कमेटी में भी होगा, यही सेम नॉमिनेशन रेम्यूनरेशन कमेटी में भी होगा, यही सेम क्राइटेरिया आपको सेक्शन 177 178 में भी याद रखना होगा। तो 10 50 100, 10 paid up share capital, 50 loans and borrowings and 100 turnover, ये तीन क्राइटेरिया है अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी के। तो concept is independent director applicable किसको किसको है? Listed company and unlisted public company, जिसमें ये तीन क्राइटेरिया फुलफिल हो रहे हैं। लेकिन दोनों में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अलग-अलग रिक्वायर्ड है। अगर आपकी लिस्टेड कंपनी है तो आपको 1/3 ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होनी जरूरी है। अगर आपकी लिस्टेड कंपनी है तो आपको 1/3 ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होनी जरूरी है। लेकिन अगर आपकी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है और अगर उस केस में paid up share capital, turnover, loans and borrowings अगर 10 50 100 हो रहा है, उस केस में आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर मिनिमम 2 चाहिए और ऑडिट कमेटी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से ज्यादा चाहिए तो ज्यादा चाहिए। वापस बता रहा हूं, समझने की कोशिश करो। ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कितना चाहिए लिस्टेड कंपनी में? 1/3। अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में अगर 10 50 100 से ज्यादा हो रहा है तो paid up share capital, okay, loans and borrowings and turnover, अगर 10 50 100 से ज्यादा हो रहा है तो कितना चाहिए? 2 चाहिए। लेकिन अगर ऑडिट कमेटी की रिक्वायरमेंट ज्यादा आ रही है तो ज्यादा लगेंगे।
सर इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब एक एग्जांपल दिया मैंने, case A, case two, okay, case A and case B, screen पे देख लीजिए। एग्जांपल लेते हैं, मेरे कंपनी में चार डायरेक्टर हैं, दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है। कौन सी कंपनी? अनलिस्टेड है, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जो दस पचास सौ के क्राइटेरिया में फिट होती है। तो उस केस में, ओके, उस केस में चार डायरेक्टर है और दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, तो ऑडिट कमेटी में कितना चाहिए? ऑडिट कमेटी में अगर आप अपन सेक्शन 177 पढ़ेंगे तो ऑडिट कमेटी की जो रिक्वायरमेंट है उसमें मैक्सिमम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होनी चाहिए। तो अपने ऑडिट कमेटी में तीन डायरेक्टर्स है इस केस में, केस ए में बात कर रहा हूँ मैं, सब लोग केस ए में देखिए, केस ए में चार डायरेक्टर और दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, टोटल छह हुए। ऑडिट कमेटी में तीन है। ऑडिट कमेटी में majority of director should be independent, ये अपन सेक्शन 177 में पढ़ेंगे। तो भाई तीन में से दो डायरेक्टर इंडिपेंडेंट, रिक्वायरमेंट फुलफिल हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं है। Okay, requirement is getting fulfilled, मालिक क्लियर? ओके, अब आते हैं केस बी में, स्क्रीन पे ध्यान दीजिए। केस बी में दस डायरेक्टर और दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है। ये वापस कौन सा क्राइटेरिया? अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है, लिस्टेड में मत करो, लिस्टेड में तो वन थर्ड करना है सीधा। अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में ऑडिट कमेटी में पाँच डायरेक्टर है, ऑडिट कमेटी में पाँच डायरेक्टर है। अब मेरे को बताओ पाँच में से मैक्सिमम कितने होते हैं? तीन। As per section 177 audit committee में maximum director should be independent director. तो अब यहाँ पर ऑडिट कमेटी में पाँच डायरेक्टर है तो मैक्सिमम ती, दो अपने पास दो ही है, तो यहाँ पर कितने होने चाहिए थे? तीन होने चाहिए। तो इस केस में आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर दो नहीं तीन लगेंगे। Okay, this is what they are explaining that. Okay, unlisted public company में, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में ओके एटलीस्ट मतलब दो चाहिए, मिनिमम टू चाहिए, लेकिन उसके बाद अगर आपकी ऑडिट कमेटी की रिक्वायरमेंट ज्यादा हुई, ऑडिट कमेटी के हिसाब से अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ज्यादा लगे तो आपको ज्यादा रखने पड़ेंगे। ये पॉइंट आपको डिफाइन किया हुआ है। This is something which is very important for unlisted public company. लेकिन अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में और, और, और कौन से all LODR for listed, that is different criteria. LODR के लिए रिक्वायरमेंट आप इसमें कंपेयर ही मत करना, नहीं तो मिक्स मैच हो जाएगा। ओके, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में okay joint venture, wholly owned subsidiary and dormant company, okay ये तीन क्राइटेरिया आपको निकालने पड़ेंगे। ओके, यानी अगर आपके जॉइंट वेंचर है, होली ओन्ड सब्सिडरी है और डॉर्मेंट है और आप पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़, पचास करोड़, सौ करोड़ ये लॉजिक में बैठ रहे हो तो भी आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट फुलफिल करने की जरूरत नहीं है मालिक। दैट्स इट. ओके, ये ध्यान रख लेना, this is something which is for independent director. Okay, अब इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट, हाँ, लिस्टेड कंपनी में तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आपको कंटिन्यूस रखना पड़ेगा, लेकिन अगर अनलिस्टेड कंपनी है, मेरा आज का paid up share capital, okay screen पे दिया हुआ एक एग्जांपल, पचास करोड़ अस्सी करोड़ टर्नओवर है और साठ करोड़ लोन्स एंड बोरोइंग्स है, अगर आप देखोगे, और ये ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी का है, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कब रखना पड़ेगा? अगले साल, पिछले साल की बैलेंस शीट के बेसिस पे, पिछले साल की बैलेंस शीट के बेसिस पे। अब अगर मैं अगले साल इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रखता हूं, thirty one, thirty first March twenty से इंडिपेंडेंट डायरेक्टर एप्लीकेबल होता है। ओके, अब थोड़ा सा पॉइंट समझना करो। ओके, मेरे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के अपॉइंटमेंट तो हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन की अगर मेरी बैलेंस शीट देखिए तो पेड अप शेयर कैपिटल पांच करोड़, टर्नओवर अस्सी करोड़ और लोन्स एंड बोरोइंग बीस करोड़, यानी मैं लिमिट के नीचे हो जाता हूं। क्या मुझे अगले साल इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रखना पड़ेगा? Answer is yes. Independent director कितने साल तक रखना पड़ेगा? एक बार आप एप्लीकेबल हो गए और उसके बाद जैसे ही आप नॉट एप्लीकेबल हो जाते हो फिर भी आपको तीन साल तक, तीन साल तक, तीन साल तक आपको रखना पड़ेगा।
थ्री इयर्स तक आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को कंटिन्यू करना पड़ेगा, दैट्स इट। ओके, ये पॉइंट आप ध्यान में रखिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का सिनेरियो। ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए ये क्राइटेरिया फुलफिल किए हुए हैं। अब यहां पर देखोगे तो आपको रटने वाला पॉइंट है, this is something to be रटोफाइड। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के क्राइटेरिया क्या है, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर इंटीग्रिटी वाला बंदा होना चाहिए, स्किल्स तोड़ होने चाहिए, मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं होना चाहिए, ठीक है मालिक। जो पर्सन है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर वो प्रमोटर ऑफ छास नहीं होना चाहिए। Sir what is meaning of छास? छास का फुल फॉर्म क्या है? स्क्रीन पे जो छास जा रहा है वो, ओके, उसका मतलब है company holding company, associate company, subsidiary company, company holding subsidiary associate, ये कॉन्सेप्ट है। उसके बाद और एक है पेक्यूनरी रिलेशनशिप नहीं होने चाहिए उसके। पेक्यूनरी रिलेशनशिप मतलब उसके साथ कोई ट्रांजैक्शन नहीं होनी चाहिए। किसके साथ? Company holding associate subsidiary, okay, और साथ में प्रमोटर एंड डायरेक्टर के साथ में, यानी प्रमोटर डायरेक्टर ऑफ छास और छास के साथ में कोई भी पेक्यूनरी रिलेशनशिप नहीं होनी चाहिए। और अगर हुई भी तो ten percent of total income का, उसका जो टोटल इनकम है उसके टेन परसेंट के ऊपर नहीं जाना चाहिए। लेकिन arm length transaction, arm length transaction चलेगा, आर्म लेंथ ट्रांजैक्शन को इग्नोर करो आप। Okay sir, what is an arm length transaction example? Okay, मैं वोडाफोन में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनने की कोशिश कर रहा हूं और वोडाफोन का मेरा बिलिंग वाला क्राइटेरिया और मैं बिलिंग नॉर्मली पे कर रहा हूं, नॉर्मल ट्रांजैक्शन है, arm length transaction, normal transaction. Okay, now this will not be concept of pecuniary relationship. Okay, तो आपको ये समझना होगा आर्म लेंथ ट्रांजैक्शन का, ये तो मैंने उल्टा एग्जांपल दिया, but this is how the example will work out. तो arm length transaction will not be covered. And ये कितने टाइम तक देखना है? Two previous year plus current year, यानी इंक्लूडिंग करंट ईयर थ्री इयर्स का देखना है। ओके, पर्सन, हाँ पर्सन, जो पर्सन बनने वाला है, ओके, तो वो प्रमोटर नहीं होना चाहिए, पेक्यूनरी रिलेशन नहीं होना चाहिए। ओके, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रिलेटिव, रिलेटिव, रिलेटिव की बात करें, सिक्योरिटी होल्ड नहीं करनी चाहिए, इंडेप्टनेस नहीं होना चाहिए, गारंटी नहीं होनी चाहिए, पेक्यूनरी रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए। चार चीजें, security, indebtedness, guarantee, pecuniary relationship. और इसमें इन लोग ने फिफ्टी लाख और two percent whichever is higher, जो भी दिया हुआ है, फिफ्टी लाख, फिफ्टी लाख, फिफ्टी लाख और टू परसेंट, जो भी हायर, ओके, उससे ज्यादा नहीं रहना चाहिए। ये पॉइंट आपको डिफाइन किया हुआ है रिलेटिव्स के लिए। ये आपको सिर्फ डायरेक्टली पढ़ना और रटना वाला पॉइंट है मालिक। ओके, इसके बाद पर्सन और रिलेटिव, अगर आप देखोगे तो पहला वाला पॉइंट स्क्रीन पे मैं खाली इसको बता देता हूं। पहला पॉइंट ये वो कैसा होना चाहिए, आदमी अमित तातेड़ कैसा होना चाहिए अगर मैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनने जा रहा हूं। दूसरा अमित तातेड़ कैसा होना चाहिए, तीसरा अमित तातेड़ के रिलेटिव कैसे होने चाहिए, चौथा अमित तातेड़ और उसके रिलेटिव कैसे होने चाहिए। ये क्राइटेरिया है। तो अगर आप देखोगे तो भाई मैं या मेरे रिलेटिव केएमपी एम्प्लॉय डायरेक्टर नहीं होने चाहिए, किसमें, छास में। Okay, company holding associate subsidiary पिछले तीन साल और करंट ईयर, यानी यहां पर चार साल हो गया। ओके, लेकिन अगर, अगर, अगर मेरे रिलेटिव पिछले, पिछले तीन साल में, पिछले तीन साल में, ओके, पिछले तीन साल में एम्प्लॉय थे, ओके, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम, अगर रिलेटिव करंट ईयर में एम्प्लॉय है तो मैं नहीं बन सकता हूं। पिछले तीन साल में मेरे रिलेटिव एम्प्लॉय थे तो चल जाएगा, तो उतना एग्जाम्पशन इन्होंने दिया हुआ है। बट केएमपी और डायरेक्टर नहीं चलेगा। तो KMP employ director okay of छास पिछले तीन साल प्लस करंट ईयर नहीं होने चाहिए। लेकिन मेरे रिलेटिव पिछले तीन साल में ओके क्या हो सकते हैं, मेरे पिछले रिलेटिव पिछले तीन साल में क्या हो सकते हैं, एम्प्लॉय हो सकते हैं, लेकिन करंट ईयर में एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए वो। उसके अलावा मैं और मेरे relative okay CA CS CWA firm में ओके पार्टनर प्रोपराइटर एम्प्लॉय नहीं होने चाहिए, ओके जो ऑडिट करती होगी छास का, या लीगल सर्विसेज, लीगल फर्म में, लीगल फर्म में, लीगल फर्म में जो सर्विसेज देती है छास को, छास मतलब क्या हुआ, company holding associate subsidiary, okay, जिसमें 10% ऑफ टोटल इनकम लीगल फर्म को हमसे आता है, तो हमसे जो आता है वो 10% या उससे नीचे आ रहा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उस लीगल फर्म को 10% या उससे ज्यादा पैसा हमसे मिल रहा है, मतलब कंपनी से मिल रहा है, तो उस कंपनी में तुम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं बन सकते। ओके, तो वापस ईयर 3 प्लस 1, मतलब 3 year previous plus current year, ये ध्यान रखिए मालिक। ओके, और उसके बाद मेरे पास या मेरे रिलेटिव का टोटल कंपनी में, कंपनी में होल्डिंग सब्सिडरी एसोसिएट की बात नहीं कर रहा हूं, कंपनी में मेरा और मेरे रिलेटिव का मिलकर 2% से ज्यादा वोटिंग राइट्स नहीं होना चाहिए। एंड लास्ट कॉन्सेप्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का चीफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, ओके, या 2% वोटिंग राइट्स होना नहीं चाहिए। जिस नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को कंपनी होल्डिंग एसोसिएट सब्सिडरी या उनके प्रमोटर या डायरेक्टर ऑफ द कंपनी 25% या उससे ज्यादा कंट्रीब्यूशन देते हैं। सर ये लास्ट वाले पॉइंट को मैं समझा देता हूं। एग्जांपल, ओके, ए एन एनपीओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ए, ए लिमिटेड, ए लिमिटेड एनपीओ है, ओके। अब यहां पर एक्स लिमिटेड से इनको चैरिटेबल चैरिटी, चैरिटी आती है, ओके। अब मैं एक्स लिमिटेड में मिस्टर ए एक्स लिमिटेड में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन सकता है क्या? बाकी सब क्राइटेरिया फुलफिल हो रहे हैं, लेकिन अगर एक्स लिमिटेड मुझे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनना है तो मुझे यह ध्यान रखना है कि मैं इस एनपीओ का, ए लिमिटेड के एनपीओ का मैं चीफ एग्जीक्यूटिव या डायरेक्टर या 2% से ज्यादा वोटिंग नहीं होनी चाहिए मेरे पास, ओके। और ये इसको पैसा जो देती है, कंट्रीब्यूशन देती है, वो 25% से ज्यादा इसके पास मिलना नहीं चाहिए। यानी एनपीओ को अगर 100 रुपया मिलता होगा, ओके, तो 25 रुपया उससे कम, ओके, एक्स, 25 रुपए से कम एक्स लिमिटेड से मिलना चाहिए। 25 से ज्यादा एक्स लिमिटेड से मिल रहा है, 25 से ज्यादा एक्स लिमिटेड से मिल रहा है, और उस एनपीओ का मैं चीफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर या 2% वोटिंग राइट्स रखता हूं, तो मैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं बन सकता। This is what a scenario it's come, okay, independent director के लिए ये पॉइंट इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। और यही चीज आप एलओडीआर में भी देखो तो एलओडीआर में भी आपको मिल जाएगी, सेबी के अंदर सेम आंसर आपको मिल जाता है मालिक, ओके। तो ये आपको रटना होगा, ये आपको ध्यान रखना होगा। इसके सिनारियो में टेन्योर का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, सर टेन्योर कितना होगा, तो याद रखना tenure is 2 terms of 5 years each, ये आपको ध्यान रखना होगा, ओके। यानी फर्स्ट टर्म, ओके, एक टर्म 5 साल का हो सकता है मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। सेकंड टर्म भी 5 साल का मैक्सिमम हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। बस इतना ध्यान रखना कंडीशन, सेकंड टर्म में जब इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को अपॉइंट करना पड़े, आपके नंबर्स मत देखो, आपके 15 के ऊपर है या कितने हैं उससे कोई लेना देना नहीं। सेकंड टर्म का appointment will be done by special resolution only. First term का अपॉइंटमेंट ओआर से हो सकता है या डिपेंडिंग आपके क्राइटेरिया क्या है, ओके। लेकिन सेकंड टर्म का appointment will be done by only SR, only SR. तो सेकंड टर्म का अपॉइंटमेंट एसआर होगा और इसमें कूलिंग पीरियड 3 इयर्स का डिफाइन किया हुआ है, ओके।
अब इसमें एक छोटा सा पॉइंट आता है। सर मैंने क्या बोला, कितने टर्म के लिए इन-, अ, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर काम कर सकता है? दो, दो टर्म के लिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर काम कर सकता है। It is like audit only, okay, auditor only. दो टर्म के लिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर काम कर सकता है। उसके बाद उसको कूलिंग पीरियड मिलेगा। कूलिंग पीरियड कितने टाइम का मिलेगा? कूलिंग पीरियड उसको तीन साल का रहेगा। अब ये दो टर्म कितने साल के हो सकते हैं? मैक्सिमम पांच साल। ओके, एक टर्म पांच साल का, दूसरा टर्म पांच साल का। पहले टर्म में ओआर से अपॉइंट करो या एसआर से, डिपेंडिंग आपका देखो। सेकंड टर्म में आपको एसआर से ही अपॉइंट करना पड़ेगा। ओके, वापस बोल रहा हूं। ओके, <clears throat> जो टेन्योर होगा, टेन्योर होगा वो दो टर्म का ही होगा, term, term, and one term can be of maximum five years, one term can be of maximum five years. तो two term will be there, maximum five years, five years, ये कॉन्सेप्ट रहेगा मालिक। ओके, टू टर्म्स केस में। और कूलिंग पीरियड कितने पॉइंट का रहेगा? थ्री इयर्स का रहेगा मालिक। ये पॉइंट ध्यान में रखिए मालिक। ओके, अब यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है टेन्योर का, when we are discussing about tenure, तो यहां पर जब टू टर्म्स डिफाइन किए हुए हैं तो ये two terms is maximum five years. अब मैं उसमें एग्जांपल डाल रहा हूं, स्क्रीन पे देखिए। अगर मिस्टर ए है और उसको मैंने पहला टर्म अपॉइंट किया तीन साल का, पहला टर्म अपॉइंट किया तीन साल का, उसको तीन साल खत्म होने के बाद मैं वापस अपॉइंट कर रहा हूं वन ईयर के लिए, वन ईयर के लिए, वन ईयर के लिए, वन ईयर के लिए अपॉइंट कर रहा हूं, वन ईयर के लिए अपॉइंट कर रहा हूं, वन ईयर के लिए। अब आपको समझना होगा ये सेकंड टर्म होगा। आप ऐसा मत बोलना first term is of five years, ऐसा नहीं है मालिक। First term is of five years ऐसा नहीं है। सेकंड टर्म, ये सेकंड टर्म चालू हो गया उसका, पांच साल क्राइटेरिया नहीं है, टर्म क्राइटेरिया है। तो पहला term is your three year, second term is of one year and that is SR. अब यहां पर खाली उसने चार साल काम किया लेकिन उसके दो टर्म खत्म हो गए, दो टर्म खत्म हो गए। अब उसको कूलिंग पीरियड एप्लीकेबल होगा जो तीन साल का होगा। ये पॉइंट आप ध्यान रखना मालिक। टर्म्स, टर्म्स को चाहिए मालिक। Everybody clear? OR कब चाहिए होगा? ओआर तो पहले टर्म में मालिक चाहिए रहेगा ना, ओआर आपको पहले टाइम में चाहिएगा, ओआर फर्स्ट टर्म के लिए चाहिएगा। भारत माता की जय। एवरीबॉडी क्लियर? ये हो गया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट। ओके, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के अपॉइंटमेंट के लिए आपको एक चीज क्लियर कट रखनी है मालिक। This is what a criteria is over with independent director. Independent director के अपॉइंटमेंट के पहले एक डेटा बैंक में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को अपना नाम डालना होगा। वो जो इंटरनल, कॉर्पोरेट, uh, जो मैनेज करते हैं, okay, which is, uh, data bank is maintained by Ministry of Corporate Affairs. उन्होंने एक, uh, इंस्टीट्यूट बनाई है, इंस्टीट्यूट ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, वो लोग डेटा बैंक मेंटेन करते हैं, जिसमें आप तीन, तीन चीजों के हिसाब से आप अपना नाम दे सकते हो, एक साल के लिए, पांच साल के लिए या लाइफ टाइम। वो फीस अलग अलग है, एक साल की फीस अलग है, लाइफ टाइम फीस अलग है और फाइव ईयर्स की फीस अलग है। ओके, और रिन्यूअल आपको कब करना होगा? एक साल या पांच साल के एंड होने के पहले थर्टी डेज पहले आपका रिन्यूअल होगा। This is how the criteria comes into picture. Okay, और आपको एक एग्जामिनेशन देनी पड़ेगी विद इन वन ईयर। ओके, आपका जब आप अपना नाम डेटा बैंक में डालोगे एक साल के बीच में आपको एक एग्जामिनेशन देनी होगी। अगर आप एग्जामिनेशन नहीं देते हो, क्लियर नहीं होते हो, तो आपका नाम डेटा बैंक से निकाला जा सकता है। ओके, लेकिन अगर आप लिस्टेड कंपनी में, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में पेड अप शेयर कैपिटल जिसका दस करोड़ का ज्यादा है और, uh, body corporate listed on stock exchange, अगर ये तीन क्राइटेरिया है, अगर ये तीन क्राइटेरिया है, ये तीन क्राइटेरिया है, अगर आप इस कंपनी में केएमपी या डायरेक्टर रह चुके हो दस साल या उससे ज्यादा, दस साल या उससे ज्यादा, तो आपको एग्जामिनेशन देने की जरूरत नहीं है, आपका नाम डायरेक्टली डेटा बैंक में डाल दिया जाएगा मालिक। ओके मालिक, एवरीबॉडी क्लियर?
ये, ये पॉइंट ध्यान रखना, ये बेसिक है। डेटा बैंक का तो आप इग्नोर करो, डेटा बैंक का तो इन्होंने अभी इस करंट में इसमें तो निकाल ही दिया, ये खाली, अ, जब आरटीपी लाया था उसके अंदर उन्होंने इंक्लूड किया था, दैट्स इट। ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर में से क्या-क्या चीज उठाओगे आप, क्या-क्या चीज ध्यान में रखोगे अच्छे से। पहला, ओके, लिस्टेड कंपनी में 1/3 चाहिए, अनलिस्टेड में ओके 10 50 100 के इसमें आपको 2 या ऑडिट कमेटी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से चाहिए, ठीक है। Wholly owned company, joint venture और, अ, जो, अ, डॉर्मेंट कंपनी है उनको ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर एप्लीकेबल नहीं है। सेक्शन 8 कंपनी भूल जाइए, ओके, इग्नोर करिए, okay, that's, that's a scenario. ये क-, ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना। और इसके अलावा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म, ये दो, दो पॉइंट ध्यान रख लीजिए। फर्स्ट टर्म 5 इयर्स मैक्सिमम हो सकता है, सेकंड टर्म 5 इयर्स मैक्सिमम हो सकता है। सेकंड टर्म अपॉइंट करते वक्त एसआर चाहिए, that's it, okay, story over. ये हो गया आपका with respect to okay directorship का कॉन्सेप्ट। Everybody clear? <clears throat> Mugdha, important sections का तो क्राइटेरिया अपन, अ, बाद में रखते हैं मालिक, ओके। तो डायरेक्टर्स का लॉजिक, अपॉइंटमेंट और टेन्योर का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। अब सिर्फ दो चीज, छोटा सा पॉइंट है, ओके, दो चीज छोटी सी पॉइंट बची हुई है, 162 एंड 163। तो 162 और 163 के कॉन्सेप्ट में मैं आपको बता दूँ। अब सिंपल सा क्वेश्चन है मेरा, अब mister A, mister B, mister C, ये तीन जन का अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग में होने वाला है, तीन जन का अपॉइंटमेंट जनरल मीटिंग में होने वाला है मालिक, ओके। क्या मैं एक, एक ही रिजोल्यूशन में तीनों का अपॉइंटमेंट कर सकता हूँ मालिक? एक ही रिजोल्यूशन में तीनों जन का अपॉइंटमेंट कर सकता हूं? मैं ऐसे बोल सकता हूं resolve that mister A B C are appointed as a director, okay. 162 इसको क्लियर करता है कि जनरल मीटिंग में हर डायरेक्टर इंडिविजुअली अपॉइंट किया जाएगा, यानी resolve that mister A is a director, resolve that mister B will be director, resolve that mister C will be director. ये क्लियर कट 162 बोलता है। 162 बोलता है जनरल मीटिंग में, जनरल मीटिंग बोला मैंने वर्ड, जनरल मीटिंग में, यानी बोर्ड मीटिंग में आप ऐसे अपॉइंट कर सकते हो, बोर्ड मीटिंग का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, जनरल मीटिंग में, ओके, ये कॉन्सेप्ट रहेगा। रिमोल का अपन सेक्शन रिमोल में देखते हैं मालिक, रिमोल का सेक्शन रिमोल में देखते हैं मालिक, ओके। तो जनरल मीटिंग का अप्रूवल जनरल मीटिंग में ऐसा ही होगा, बोर्ड मीटिंग में आप करो ना, बोर्ड मीटिंग में ए बी सी एक साथ में एडिशनल डायरेक्टर, बोर्ड मीटिंग में कौन से कौन से एडिशनल अल्टरनेट कैजुअल वैकेंसी वो अलग है, तो बोर्ड मीटिंग में मैं करना चाहता हूं कोई प्रॉब्लम नहीं। जनरल मीटिंग में वो बोलते हैं कि भाई अलग अलग होना चाहिए, लेकिन इसको एक्सेप्शन दिया हुआ है, एक्सेप्शन दिया हुआ है। एक्सेप्शन क्या दिया हुआ है मालिक? ओके, एक्सेप्शन ये दिया है कि अगर आपको ऐसा अपॉइंट करना है मिस्टर ए बी सी एक साथ में अपॉइंट करना है तो आपको दो रिजोल्यूशन पास करने होंगे। पहला रिजोल्यूशन जनरल मीटिंग में आप ऐसा पास करोगे कि हम लोग एक साथ में सारे डायरेक्टर अपॉइंट करने वाले हैं, एक साथ में सारे डायरेक्टर अपॉइंट करने वाले हैं मालिक, एवरीबॉडी क्लियर? एक साथ में सारे डायरेक्टर अपॉइंट करने वाले हैं। ये एक रिजोल्यूशन मैंने पास किया, पहला, पहला रिजोल्यूशन ऐसा पास किया मैंने क्योंकि सारे डायरेक्टर एक साथ में है, और वो रिजोल्यूशन जनरल मीटिंग में यूनानिमस, यूनानिमसली हाँ होना चाहिए, यानी सबने हाँ, एक भी वोट ना नहीं होना चाहिए, एक भी वोट उसमें ओआर एसआर नहीं है, यूनानिमस है, यूनानिमसली हाँ होना चाहिए। यानी पहले रिजोल्यूशन पास करेंगे कि भाई मिस्टर ए बी सी साथ में अपॉइंट कर रहे हैं, सब लोग बोलेंगे ओके ओके ओके, फिर बाद में बोलेंगे mister A B C okay resolve that हम लोग इसको अपॉइंट कर रहे हैं, और फिर बाद में ओआर या एसआर जो भी रिक्वायर्ड है वैसे पास किया जाएगा।
इस तरह से ये कॉन्सेप्ट आएगा, तब जाके 162, 162 का कॉन्सेप्ट कवर होगा मालिक। तो 162 क्या बोलता है मालिक? 162 बोलता है जनरल मीटिंग के रिजोल्यूशन पास करते वक्त, 162 क्या बोलता है? जनरल मीटिंग का रिजोल्यूशन पास करते वक्त, ओके, आप कोई भी डायरेक्टर एक साथ में अपॉइंट नहीं कर सकते, लेकिन इसके लिए एक्सेप्शन है। पहले ओके एक ऐसा रिजोल्यूशन पास कीजिए जिसमें सारे डायरेक्टर अपॉइंट किए जा रहे हैं और वो रिजोल्यूशन यूनानिमसली पास होना चाहिए, और उसके बाद ये रिजोल्यूशन पास कीजिए कि भाई हाँ mister A B C appoint किया जा रहा है। Okay, this is how the things will occur. Okay sir, if some director silent, some director is silent, doesn't matter silent है, इसके लिए तो ये, ये चीज अवॉइड कर रहे हैं ना, सम डायरेक्टर इज साइलेंट। मतलब एग्जांपल अभी ऐसा लेते हैं, मिस्टर ए मिस्टर बी बहुत इफेक्टिव है, मिस्टर सी झंडूबाम है, मिस्टर सी मतलब है ही नहीं, मिस्टर सी को मालूम है मिस्टर सी खड़ा रहना उसको 5% वोट भी नहीं मिलेगा मिस्टर सी को, लेकिन ओके मिस्टर ए और मिस्टर बी के साथ में खड़ा रहा तो भाई यार पब्लिक को तो मिस्टर ए और मिस्टर बी तो चाहिए ही चाहिए है, तो मिस्टर सी को अपने आप लेना पड़ेगा। इस यही चीज तो प्रॉब्लम आती है ना, इसीलिए ये लोग क्या बोलते हैं, हम लोग पहले ऐसा रिजोल्यूशन पास करो, अगर 162 ऐसे आपको तीनों को एक साथ में अपॉइंट करना है तो पहले ऐसा रिजोल्यूशन पास करो कि सब के सब डायरेक्टर, सारे के सारे डायरेक्टर ओके एक साथ में अपॉइंट करेंगे, ऐसा रिजोल्यूशन है और वो यूनानिमसली हाँ होना चाहिए, और उसके बाद ये रिजोल्यूशन होना चाहिए कि मिस्टर ए बी सी तीनों एक साथ में अपॉइंट किए जाएँगे, एंड उसके बाद ये अपॉइंट किया जाएगा। This is how the structure will work मालिक। तो this is 162। 162 is not applicable to private company and 162 is not applicable to government company. इसका मतलब प्राइवेट कंपनी अपने को जैसा चाहिए वैसे अपॉइंट कर सकती है, पब्लिक कंपनी, गवर्नमेंट कंपनी जैसा चाहिए वैसे अपॉइंट कर सकती है। गवर्नमेंट कंपनी भी दो दो जन का अपॉइंटमेंट एक साथ में कर सकती है, प्राइवेट कंपनी भी दो जन का अपॉइंटमेंट एक साथ में कर सकती है। और वापस बोल रहा हूं, एक चीज पे वर्डिंग पे फोकस करना, जनरल मीटिंग अपॉइंटमेंट है। जनरल मीटिंग कौन सा अपॉइंटमेंट है? General meeting, general meeting appointment है मालिक, जनरल मीटिंग अपॉइंटमेंट है। <clears throat> ओके सर एक छोटा सा रिकॉल करवा देता हूं, छोटा सा रिकॉल कर रहा हूं। पॉइंट 152.7 अगर आपको याद होगा, deem reappointment, deem reappointment, deem reappointment में अपन ने क्या बोला था? ओके, अगर एडजर्न जनरल मीटिंग हुई है और अगर, अगर, अगर उसमें भी कोई डिस्कशन नहीं हुआ तो जो डायरेक्टर रिटायरिंग है उसका डीम रीअपॉइंटमेंट होगा, except, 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 okay, except, except, अगर आपको याद होगा तो एक्सेप्ट क्या था? डीम रीअपॉइंटमेंट के लिए एक्सेप्शंस क्या थे? वो पाँच एक्सेप्शन आपने याद रखने हैं कि वो डिस्क्वालीफाई है, तो डिस्क्वालीफाई तो लॉजिक सिंपल है, अनविलिंग है, ठीक है, रिजोल्यूशन पुट है लेकिन लॉस्ट है, ये भी ठीक था, ये समझ में आ गया। एसआर और ओआर ठीक है, बाद में देखते हैं। सिंगल रिजोल्यूशन यानी जो निकल रहा है अगर उसका अपॉइंटमेंट, यानी एग्जांपल अभी जो निकलने वाला बंदा है वो मिस्टर सी है और उसका अपॉइंटमेंट जब पहली बार हुआ था वो मिस्टर ए बी सी साथ में हुआ था, साथ में हुआ था, और अभी निकलने के लिए मिस्टर सी निकल रहा है, ओके, तो यहां पर डीम रीअपॉइंटमेंट नहीं माना जाएगा। This is how the concept single resolution comes into picture. यानी जब उसका पिछली बार जो अपॉइंटमेंट हुआ था वो सिंगल रिजोल्यूशन से हुआ था, तो डीम रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा उसका।
तो उसका मतलब इन शॉर्ट एकदम सिंपल है ना, मिस्टर सी के बारे में कोई डिस्कस नहीं कर रहा है, इसका मतलब उसको अपॉइंट ही नहीं करना चाहते हैं। That is what mister concept of 162। तो सेक्शन 162 अगर यूज किया था आपने पिछली बार और वो रिटायर हो रहा है और जनरल मीटिंग में कोई डिस्कशन नहीं हुआ, एडजर्न मीटिंग में भी कोई डिस्कशन नहीं हुआ, तो वो डीम टू बी रीअपॉइंटेड नहीं होगा, क्योंकि उसका रीअपॉइंटमेंट कैसे हुआ था, सिंगल रेजोल्यूशन से हुआ था मालिक। Sir while passing a resolution one, uh, director neither voted for nor against, ठीक है ना, डजंट मैटर। <clears throat> कोई डायरेक्टर वोट, वोट अगेंस्ट, ये इसमें इंडिविजुअल डायरेक्टर का होगा ही नहीं। 162 जब यूज हो रहा है तो इंडिविजुअल डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। मिस्टर ए बी सी साथ में होगा, पहला यूनानिमस होगा और सेकंड ओके ओआर से पास होगा, ओआर से सब अपॉइंट हो जाएँगे। ओके 163, 162 समझ में आया, सिंगल रिजोल्यूशन से पास नहीं होगा। Okay now we are going on 163। अभी समझना शुरू करो, A B C D E ये चार ग्रुप है जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, 20%, 20%, 20%। मैंने कंपनी में 20% डाला है, ए ने, बी ने, सी ने, डी ने, ई ने 20% डाला है और ये डाला हुआ है। ओके, अब लॉजिक ऐसा है कि डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे, ये करेंगे, सब हेडेक होगा। तो 163 एक डायरेक्टर है, एक, एक मेथड है जिससे सारे सेक्शन ओवरराइड हो सकते हैं। वहाँ पर क्या बोला जा रहा है मालिक, वहाँ पर यह बोला जा रहा है कि A B C D E जो प्रोपोर्शनेट से है उस प्रोपोर्शनेट से वो डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं। दैट इज 163। यानी एग्जांपल लेट एज्यूम, अभी एज्यूम करते हैं अपन 10 डायरेक्टर, अपने टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर 10 है। ओके, तो अगर मैंने 163 यूज किया तो इस केस में ए ग्रुप दो डायरेक्टर अपने बताएगा, बी ग्रुप दो डायरेक्टर बताएगा, सी ग्रुप दो डायरेक्टर बताएगा, डी ग्रुप दो डायरेक्टर बताएगा, ई ग्रुप दो डायरेक्टर बताएगा। इस तरह से डायरेक्टर के अपॉइंटमेंट होंगे। जो लोग बताएँगे ये इस हिसाब से डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे, नॉमिनेट करेंगे, और यहाँ पर कोई रिजोल्यूशन पास नहीं किया जाएगा कि भाई ये रिजोल्यूशन होगा तो ही अपॉइंट होगा। ये नॉमिनेट करते हैं और वही अपॉइंट हो जाते हैं। Sixty one sixty three is overriding all sections. Okay, तो 163 एक्टिवेट करने के लिए, यानी ये मेथड यूज करने के लिए मुझे क्या करना होगा? पहला पॉइंट, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये मेंशन करना होगा कि हम लोग प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से डायरेक्टर को चुनेंगे। We will appoint the director based on proportional representation. We will appoint the director based on proportional representation. I need to mention this in article. Second condition, it says not less than two-thirds of director should be appointed by this method. Yani it says not less than two-thirds. It means you can appoint all director by this method. You can appoint all director by this method, but not less than two-thirds should be appointed by this method.
Okay, not less than by two third by this method. ये लॉजिक आप ध्यान रखिए। ओके, तो इसका मतलब अगर मैं दस, 10 की बात करूं या न-, 9 डायरेक्टर है, ओके, इसका 2/3 करूं मैं, तो इसका कॉन्सेप्ट छह, 6 डायरेक्टर ये मेथड से होने चाहिए, 3 डायरेक्टर तुम नॉर्मल मेथड यूज करो, मिनिमम बोल रहा हूं, minimum not less than 2/3 बोल रहा हूं, not less than 2/3। लेकिन सर मेरे को स-, 10 के 10 डायरेक्टर इसी मेथड से अपॉइंट करने हैं, करो ना, कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन कम से कम ये मेथड से कितने होने चाहिए, 2/3 होने चाहिए। ठीक है सर, सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया इनका क्या होगा? सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया ये होगा कि ये तीन, ये जो दो, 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 दो डायरेक्टर है, ये 3 साल के लिए मिनिमम अपॉइंट किए जाएँगे, 3 साल के लिए। और याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनके अगेंस्ट 169 सेक्शन यूज नहीं किया जा सकता, 169 यूज नहीं किया जा सकता, यानी रिमूवल का सेक्शन इसके अगेंस्ट नहीं होगा, यानी this director are permanent director, this can not be removed. 3 साल के पहले, 3 साल के अंदर कोई रिमूव ही नहीं कर सकता ये ऐसे डायरेक्टर्स को। ये कॉन्सेप्ट आपका खत्म हो जाता है 163 में। 163 का कॉन्सेप्ट ये कॉन्सेप्ट में कवर हो जाता है मालिक, याद रखना। 169 से ये डायरेक्टर निकाले नहीं जा सकते। Okay, this director can can not be removed as such with respect to okay 163 section, 163 में जो अपॉइंट हुए हैं। ओके, अब एक छोटा सा पॉइंट इसके लिए है, 9 डायरेक्टर है मेरे, मैंने 163 से 2/3 का अपॉइंटमेंट किया। ओके, सारे डायरेक्टर नहीं, 6 अपॉइंटमेंट किए 163 के मेथड से और 3 अपॉइंट किए मैंने, अ, one fifty two, अ, अ, one fifty two six seven के मैकेनिज्म से चल रहा है, यानी 160 के थ्रू आए और one fifty two six seven में जा रहे हैं, one fifty two six seven में जा रहे हैं। तो याद रखो section 169 is removal of director, removal of director. एक चीज मैं आपको बता दूँ, मैं अगर कोई कंपनी में डायरेक्टर हूँ और आप शेयर होल्डर हो, आप 169 फॉलो करके मुझे निकाल सकते हो, भले मैंने कुछ कांड नहीं किया, भले मैंने कुछ नहीं किया, मैं अगर कोर्ट में जाऊँगा ना, मैं कोर्ट में जाऊँगा, मैं बोलूँगा अरे मैंने कुछ गलत नहीं किया, फिर भी ये लोग शेयर होल्डर मुझे निकाल रहे हैं। कोर्ट बोलेगी क्या शेयर होल्डर ने 169 प्रोसीजर फॉलो किया? मैं बोलूँगा हाँ। ओके, कोर्ट बोलेगी बाय बाय टाटा। ओके, क्या रीजन है मुझे कोई लेना देना नहीं, वो तुम्हें क्यों निकाल रहे हैं मालूम नहीं, कंपनी एक्ट का प्रोसीजर फॉलो किया ना, खत्म है स्टोरी। ओके, तो याद रखिए इस केस में अगर 163 के हिसाब से ये 6 डायरेक्टर है तो ये 6 डायरेक्टर के अगेंस्ट 169 एप्लीकेबल नहीं होगा, और बाकी ये 3 डायरेक्टर में 169 कभी भी लगा सकता हूँ, यानी मैं ये 3 डायरेक्टर कभी भी निकाल सकता हूँ। This is how the mechanism work. Sir इसका मेन ऑब्जेक्ट क्या है 163 का? 163 का मेन ऑब्जेक्ट ये है कि भाई जिसका जितना शेयर होल्डिंग है उसके हिसाब से उसको डायरेक्टर चुनने दो। ते ए का शेयर होल्डिंग, बी का शेयर होल्डिंग, सी का शेयर होल्डिंग, डी का, ई का, जैसा शेयर होल्डिंग है उसके हिसाब से डायरेक्टर चुनेंगे। और सर इसके बीच में कोई कैजुअल वैकेंसी हो गई तो, कैजुअल वैकेंसी हो गई तो 161(4 कैजुअल वैकेंसी, ओके 161(4 इसमें काम आ जाएगा, दैट्स इट। ओके, ये हुआ 163। मेरे ख्याल से 163 सबको समझ में आया? 163 क्लियर है मालिक? <clears throat> ठीक है, 163 एक खाली एमसीक्यू के लिए ध्यान रखना, इंटीग्रेटेड केस स्टडी के लिए ध्यान रखना। 163 में डायरेक्टर अगर अपॉइंट किए गए हैं they can not be removed by 169।
ओके, the next and ये हो गया आपका appointment types, and this bring to last portion of our syllabus that is called termination. Termination में अपने पास चार चीजें हैं। चार चीजें क्या क्या है? Disqualification, vacation, resignation and removal. Disqualification, vacation, resignation and removal. Okay, ये चारों कॉन्सेप्ट बहुत इजी है। सबसे पहले अपन डिस्क्वालिफिकेशन खत्म कर देते हैं। डिस्क्वालिफिकेशन, ओके, एक चीज मैं बता दूं, डिस्क्वालिफिकेशन कौन से सेक्शन में कवर करता है? 164 और वेकेशन 167। ओके, डिस्क्वालिफिकेशन 164, वेकेशन 167, दोनों में फर्क क्या है पहले दिमाग में रख लो। 164, 161 दोनों में फर्क क्या है? ओके, अगर एक्स लिमिटेड है और एक्स लिमिटेड में मिस्टर ए डायरेक्टर बनना चाहता है, डायरेक्टर बनना चाहता है, उस टाइम पे 164 अट्रैक्ट होगा। यानी जब मैं डायरेक्टर बनने की कोशिश करूँगा तो I will ensure कि I am not disqualified. Okay, अब ये 164 ओके कंप्लाई हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं डायरेक्टर बन गया एक्स लिमिटेड का। Now okay, I am a director of X limited, now during my directorship I will be checking for 167, यानी I should not non comply, non compliance of 167 नहीं होना चाहिए। अगर 167 कभी भी अट्रैक्ट हो गया तो मुझे अपनी पोजीशन को वेकेट करना पड़ेगा। यानी बनने के पहले 164 देखो, बनने के बाद 167 देखना। बनने के पहले 164 देखोगे, बनने के बाद 167 देखना, और बनने के पहले ओके आपको क्या क्या देखना है। ओके, एकदम इजी पॉइंट है, सारे के सारे देख लीजिए, एकदम थोड़ी इजी है। स्क्रीन पे देखिए मालिक, ओके स्क्रीन पे ही आपके नोट्स में होंगे, बहुत रटना है आपको पॉइंट। ओके, ये जो 164 सबसेक्शन 1 और 164 सबसेक्शन 2, ये दो सबसेक्शन अपने तोड़ रटने चाहिए। ओके, एंड 100% ये नहीं तो वेकेशन, ये दोनों में से एक क्वेश्चन 100% अपने एग्जामिनेशन में आता है मालिक। 164 1 ओके क्या बोलता है, 164 1 क्या बोलता है, उसका जो क्लॉजेज है वो क्या बोलते हैं? अगर पर्सन अनसाउंड माइंड का है डायरेक्टर नहीं बन सकता, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट है नहीं बन सकता, एडजस्ट इंसॉल्वेंट है नहीं बन सकता। सर अनडिस्चार्ज मतलब ऑल टुगेदर मेरे इंसॉल्वेंसी हो चुकी है, कोर्ट ने हाँ बोल दिया है लेकिन मैंने अभी तक पैसे नहीं चुका है। एडजज मतलब अभी तक कोर्ट के पास एप्लीकेशन दिया हुआ है लेकिन मेरे को खुद को मालूम है एप्लीकेशन मैंने दिया है और मैं, मैं खुद जानता हूँ कि भाई यार इंसॉल्वेंसी की कगार पे हूँ। ओके, तो तीसरा, पहले तीन point, unsound, insolvent, insolvent, unsound, insolvent, insolvent. चौथा पॉइंट, अगर मेरे को इंप्रिजन हुए 6 महीने से ज्यादा इंप्रिजनमेंट हुआ है, अगर मुझे कोई भी, कोई भी कन्विक्शन, कोई भी moral turpitude and other, other, uh, कोई भी एक्ट में अगर मुझे इंप्रिजनमेंट हुआ है और वो 6 मंथ से ज्यादा हुआ है और जो कन्विक्शन का टेन्योर है, टेन्योर वो एंड होने के बाद 5 साल खत्म नहीं हुए, तब तक मैं डायरेक्टर नहीं बन सकता। टेन्योर एंड होने के बाद, कन्विक्शन एंड होने के बाद, कन्विक्शन एंड होने के बाद अगर वो 5 साल खत्म नहीं हुए तब तक मैं डायरेक्टर नहीं बन सकता। एग्जाम्पल, मुझे, अ, 3 महीने की जेल की सजा हुई, ओके, क्या मैं डिस्क्वालिफाइड हूं? Answer is no. Minimum 6 months है, 6 मंथ्स की सजा, 6 मंथ्स या 6 मंथ से ज्यादा। मुझे द-, 1 साल की सजा हुई, क्या मैं डिस्क्वालिफाइड हूं? Answer is yes. Okay, पर क-, कब तक डिस्क्वालिफाइड रहेगा? 1 साल की सजा खत्म हुई उसके बाद 5 साल। तो you need to understand that conviction का जो टेन्योर खत्म होगा उसके बाद 5 साल, तब तक मैं डिस्क्वालिफाइड रहूँगा। और अगर आपको लाइफ में ऐसी सजा हुई है जिसमें 7 साल से ज्यादा इंप्रिजनमेंट मिला हुआ है, 7 साल या उससे ज्यादा इंप्रिजनमेंट हुआ है, 7 साल या उससे ज्यादा इंप्रिजनमेंट मिला हुआ है, ओके, लाइफ लॉन्ग तुम डायरेक्टर नहीं बन सकते, लाइफ लॉन्ग तुम डायरेक्टर नहीं बन सकते, खत्म स्टोरी।
ओके, इन शॉर्ट अगर uh, मैं कोई शॉप में गया, उधर मैं चोरी करते हुए पकड़ा गया और चोरी करते हुए पकड़ा गया और मुझे सजा हुई सर, दो महीने की सजा हुई, क्या मैं डिस्क्वालीफाइड हूँ? Answer is no. Okay, चोरी कर रहा था, बहुत बड़ी चीज चोरी कर रहा था साला, मुझे आठ महीने की सजा हुई, सर मैं डिस्क्वालीफाइड हूँ? Answer is yes. पर डिस्क्वालिफिकेशन कब तक है? आठ महीने प्लस फाइव ईयर्स। तो जिस टाइम पे अपना कन्विक्शन एंड होगा ना, जो टेन्योर है अपना इंप्रिजनमेंट का वो एंड होगा, उसके बाद पांच साल लगाओ, तब तक मैं डिस्क्वालीफाइड होगा। ओके, नेक्स्ट वाला पॉइंट बोलता है कोर्ट या ट्रिब्यूनल ने बोला है कि तू डायरेक्टर नहीं बन सकता। अपन ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट में देखेंगे, ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट में ऐसा एक सेक्शन है जहां पर ट्रिब्यूनल बोलता है कि तू डायरेक्टर नहीं बन सकता नेक्स्ट पांच साल के लिए। तो अगर कोर्ट ट्रिब्यूनल ने बोला है तो मैं डायरेक्टर नहीं बन सकता, तो डायरेक्टर नहीं बन सकता। ओके, अगर कोई कंपनी का मैंने शेयर्स लिए हुए हैं और मेरे कॉल मनी पेंडिंग है और वो छह महीने या उससे ज्यादा हो चुके हैं, सिक्स मंथ्स या उससे ज्यादा हो चुके हैं, कॉल मनी पेंडिंग है, ओके, तो मैं डायरेक्टर नहीं बन सकता। ओके, इवन अगर मैंने ज्वाइंट एप्लीकेशन दिया होगा that also doesn't matter, call money pending है तो छह महीने से ज्यादा पेंडिंग है, छह महीना कॉल मंगाया था तुमने, मैंने पैसे नहीं दिए, यानी इन शॉर्ट यार मैं पैसे देने में गड़बड़ कर रहा हूं तो डायरेक्टर बनने के लिए एलिजिबल नहीं है। अगर 188 में गिल्टी हुआ, रिलेटेड पार्टी के ट्रांजैक्शन में कुछ प्रॉब्लम हुई, तो मैं नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए ओके मैं डायरेक्टर नहीं बन सकता। उसके बाद डिन का रिक्वायरमेंट मैंने कंप्लाई नहीं किया, सेक्शन 152 के रिक्वायरमेंट्स है डिन के, वो मैंने कंप्लाई नहीं किया तो मैं डायरेक्टर नहीं बन सकता। और 165 अगर आपको याद होगा, आज सुबह ही मैंने अपने पढ़ा था, 165 में नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप अगर 20 के ऊपर चला गया तो 5000 पर डे तो मेरे लिए पेनल्टी थी वो सेक्शन के हिसाब से, 165 के हिसाब से। यहां पर है कि मैं डिस्क्वालीफाइड हूं अगले कंपनी में बनने के लिए। This is what you need to understand. तो डिस्क्वालिफिकेशन 164(1 क्या बोलता है? 164(1 पहले तीन अनसाउंड माइंड, अनडिस्चार्ज, एडजज, उसके बाद कोर्ट की मतलब जेल की सजा छह महीने से ज्यादा और पांच साल खत्म नहीं हुए टेन्योर को, और सात साल के ऊपर है तो डायरेक्टर जिंदगी में बन नहीं सकता। नेक्स्ट कोर्ट ट्रिब्यूनल ने तुम्हें मना कर दिया है, उसके बाद तुमने कॉल मनी के पैसे नहीं दिए, छह महीने के ऊपर हो चुके हैं, उसके बाद 188 अट्रैक्ट किया था, रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन ध्यान रखना, 188 मतलब रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन में तुमने कुछ झोल मारा है, ओके, यानी डिस्क्लोजर नहीं किया, in short related party transaction तुमने झोल मारा है और वो पांच साल एंड नहीं हुए हुए, ओके, एंड उसके बाद डिन का रिक्वायरमेंट तुमने फुलफिल नहीं किया है, तुम डिस्क्वालीफाइड हो। और 165 यानी नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप 20 के ऊपर चले गए तो तुम डिस्क्वालीफाइड हो। ये कॉन्सेप्ट 164(1 हो चुका। 164(1 प्लीज अंडरस्टैंड, 164(1 के साथ में और एक सबसेक्शन है एंड that is 164 subsection 2। 164(1 और 2 में डिफरेंस क्या होगा? 2 को मैं दो मिनट के बाद, मतलब एक पांच मिनट के बाद डिस्कस करूंगा, लेकिन मैं बता रहा हूं 164(1 और 2 में डिफरेंस क्या है। 1 में गलती मैंने की, मैंने, इसलिए मैं डिस्क्वालीफाइड हूं। 164(2 में गलती कंपनी की है और कंपनी की गलती की वजह से मैं डिस्क्वालीफाइड हूंगा। तो 164(1 में गलती मेरी है इसलिए मैं डिस्क्वालीफाइड हूं, 164(2 में गलती कंपनी की है इसलिए मैं डिस्क्वालीफाइड हूंगा, कंपनी की गलती हुई है। ओके, यानी 164(2 में अपन जब पढ़ेंगे ए और बी क्लॉज रहेगा तो जिसके अंदर ऐसा होगा, ए में ऐसा होगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनुअल रिटर्न्स आपने सबमिट नहीं किए कंटिन्यूअस थ्री, थ्री इयर्स के लिए। ओके, अगर कंपनी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनुअल रिटर्न तीन साल के लिए सबमिट नहीं किए, कंटिन्यूअस, हाँ कंटिन्यूअस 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 सबमिट नहीं किए हुए हैं, कंटिन्यूस सबमिट नहीं किए हुए हैं, तो भाई ओके वो डायरेक्टर डिस्क्वालीफाइड होंगे। और बी में ओके अगर कंपनी ने डिबेंचर और डिपॉजिट होल्डर, डिबेंचर होल्डर या डिविडेंड डिक्लेयर करने के बाद उनके पैसे नहीं दिए और उसके बाद वो पैसे नहीं दिए, वो ड्यू थे और पैसे नहीं दिए और एक साल के ऊपर हो गया तो आप डिस्क्वालीफाइड हो। यानी 164(2 में गलती कौन करेगा? कंपनी करेगा। 164(1 में गलती कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूं। तो 164(1 आप ध्यान रख लो। अभी 164(2 का जिक्र दो मिनट के बाद करते हैं अपन। ओके, 164(1 दिमाग में बिठा लिया। सर मैंने क्या बताया था, डिस्क्वालिफिकेशन और वेकेशन में क्या फर्क है? डिस्क्वालिफिकेशन मतलब कंपनी में जब बनने जाओगे तब डिस्क्वालीफाइड देखा जाएगा, वेकेशन मतलब कंपनी में बन चुके उसके बाद है। ओके, एक चीज ध्यान रखना, स्क्रीन पे देखो, मैंने एग्जांपल जो दिया था, X limited, X limited, X limited का डायरेक्टर बनना था, तो मैंने क्या अट्रैक्ट किया, मैंने क्या चेक किया, मैंने 164 चेक किया, ठीक है मालिक। तो 164 में क्या चेक किया तुमको अभी क्लियर हो गया। Okay, unsound, adjudged insolvent, insolvent, okay, उसके बाद 6 महीने की सजा कोर्ट ट्रिब्यूनल ने बोला हुआ है, कॉल मनी 6 महीने के ऊपर नहीं दिया है, 188 में तुमने झोल मारा है, उसके बाद, अ, डिन का रिक्वायरमेंट तुमने झोल मारा हुआ है, और उसके बाद और एक तुम्हारा ये कॉन्सेप्ट है कि 165 नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप के ऊपर ज्यादा गए, ये अपन ने डिस्कस किया, ठीक है। अब एक्स लिमिटेड के बन चुके हैं और मुझे 167 को अट्रैक्ट करना है, 167 को अट्रैक्ट करना है, याद रखना बन चुके हैं 167 है। 167 बोलता है 164 के सारे पॉइंट 167 में वेकेशन के ग्राउंड है। 167 भी बोलता है कि 164 के सारे पॉइंट्स वेकेशन के ग्राउंड है, यानी आप देखना अभी 167 में आया हो, 164 सबसेक्शन 2 मैंने पेंडिंग रखा हुआ है, 5 मिनट के बाद देखते हैं। ओके, 167 क्या बोलता है, पहला पॉइंट 167 वेकेशन, वेकेशन कब करना है मालिक, वेकेशन कब करना है, डायरेक्टर बनने के पहले या डायरेक्टर बनने के बाद? ओके, डायरेक्टर बनने के पहले या बनने के बाद? आफ्टर, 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 परफेक्ट। 167 बनने के बाद है, बनने के बाद है, ये दिमाग में रख लीजिए, बनने के बाद, आफ्टर, आफ्टर। अब पॉइंट ये है, बनने के बाद भी 164 के सारे रिक्वायरमेंट देखे जाएँगे। अरे बनने के बाद भी तुम अनसाउंड माइंड के हो गए, अरे मैं पागल हूँ, ओके हो गया तो गया ना, छोड़ना पड़ेगा भाई। 167 में भी 164 के सारे पॉइंट्स आने वाले हैं मालिक, ये ध्यान रख लेना। यानी unsound mind, adjudged insolvent, undischarged insolvent, 6 महीने से ज्यादा ज्यादा, ये सारे क्राइटेरिया अगर बनने के बाद भी हुए तो ये अट्रैक्ट होंगे और आपका ग्राउंड फॉर वेकेशन होगा। वेकेशन मतलब मेरे को छोड़ना होगा ऑफिस। तो आप याद रखना 167 का सब पॉइंट वन, मतलब उसका जो पॉइंट वन है, मैं क्लॉज वॉज में घुसता नहीं हूं, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा ज्यादा। तो अभी एक सब पॉइंट वन बोलता है बॉस 164 के सारे ग्राउंड यूज करने हैं आपको, 164 के सारे ग्राउंड यूज करने हैं, ठीक है मालिक। दूसरा, 12 महीने से ज्यादा आपने बोर्ड मीटिंग अटेंड नहीं की, यानी बोर्ड मीटिंग, सर क्या डायरेक्टर को बोर्ड मीटिंग अटेंड करना कंपलसरी है? Answer is no. देखो करना चाहिए, लेकिन यार एक डायरेक्टर 20 कंपनी में रहेगा, एक ही दिन 4 कंपनी की बोर्ड मीटिंग रहेगी, ही will decide कौन सी कंपनी में बोर्ड मीटिंग अटेंड करना है यार। तो ऐसा जरूरी नहीं कि ही need to compulsorily attend board meeting. हाँ, लेकिन अगर वो 12 महीने लगातार एक कंपनी की बोर्ड मीटिंग अटेंड नहीं करता, वो वेकेट करेगा, वो वेकेट करेगा। अब इसमें छोटा सा पॉइंट ध्यान रखना, वो वेकेट किसमें से करेगा, वो वेकेट किसमें से करेगा, ये दिमाग में रखना भाई।
ये, ये बहुत बड़ा पॉइंट है और इसमें मेरे को मैक्सिमम क्वेश्चन मिलते हैं। एक्स लिमिटेड में भी डायरेक्टर हूँ मैं, वाई लिमिटेड में भी डायरेक्टर हूँ। वाई लिमिटेड के मैंने सारे बोर्ड मीटिंग अटेंड किए, एक्स लिमिटेड में 12 महीनों के लिए बोर्ड मीटिंग अटेंड नहीं की, मैंने बोर्ड मीटिंग अटेंड नहीं की, 12 महीने हो चुके हैं। क्या मेरा ग्राउंड फॉर वेकेशन आ गया है? ग्राउंड फॉर वेकेशन आ गया, आंसर is yes. अब मेरे को बताओ, am I required to vacate from X and Y both और only X? Am I required to vacate from both और ओनली एक्स? Only X. अगर ये समझ में आया तो ये पॉइंट ध्यान रखना, ओके, वेकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन में यही डिफरेंस है, यही पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना होगा। ओके, 100% ओनली एक्स से मैं वेकेट करूँगा, ओनली एक्स में 167 अट्रैक्ट होगा। लेकिन जब ग्राउंड फॉर डिस्क्वालिफिकेशन वाले पॉइंट आते हैं, जब ग्राउंड फॉर डिस्क्वालिफिकेशन वाले पॉइंट आते हैं, एग्जांपल मेरे को बताओ, ओके, मैं दोनों में हूँ, board meeting X limited Y limited दोनों में हूँ मालिक, मैं दोनों में हूँ, एक्स लिमिटेड और वाई लिमिटेड में हूँ, ओके, दोनों में काम कर रहा हूँ, मैं दोनों में काम कर रहा हूँ, और मैं अब अनसाउंड माइंड का हो गया, अब मैं अनसाउंड माइंड का हो गया, अनसाउंड माइंड का हो गया, मैं इंसॉल्वेंट हो गया, ओके, काम खत्म, दोनों से विकेट होगा। तो ये आपको देखना होगा 167 में 164, ओके, सब जगह से डिस्क्वालीफाई करता है, सब जगह से डिस्क्वालीफाई करता है। 164, ओके, जो क्राइटेरिया है ना, वो जिस कंपनी में आपके क्राइटेरिया है, आपके जिस कंपनी में कॉन्सेप्ट है, ओके, वो कंपनी में, जिस कंपनी में एप्लीकेबल होगा उस कंपनी से डिस्क्वालीफाई होगा, ए, वेकेट करेगा। हर कंपनी से वेकेट नहीं करता मालिक, ओके, तो हर कंपनी से वेकेट करने के लिए खाली दो पॉइंट हाईलाइटेड है, वो रखेंगे, ओके, देख लीजिए। तो वापस आते हैं 167 क्या क्या बोलता है, रटने की कोशिश करो, फटाफट रटने का पॉइंट कर लो मालिक। तो 167 बोलता है, 164 के सारे पॉइंट्स, ठीक है मालिक। 12 महीने के लिए बोर्ड मीटिंग अटेंड नहीं किया, ठीक है मालिक। 184 1, 184 2, सर 184 1, 184 2 क्या है? Disclosure of interest. एग्जाम्पल, अगर बोर्ड मीटिंग हो रही होगी और एक कॉन्ट्रैक्ट मेरी वाइफ के साथ एंटर कर रहा है, ओके, मेरी वाइफ is, uh, into, uh, कुछ स्टील मैन्युफैक्चरिंग, ऐसा एक्चुअली कुछ है नहीं भाई, ओके, लेकिन अज्यूम करते हैं स्टील मैन्युफैक्चरिंग में, और उसके साथ कोई ट्रांजैक्शन हो रहा होगा कंपनी का, I need to disclose कि वो मेरी वाइफ है, तो I will not vote, because मेरे को वोट करने का अधिकार नहीं है उसमें, क्योंकि मैं तो हाई बोलूँगा ना कि ट्रांजेक्शन करो, क्योंकि ये ट्रांजेक्शन तो भाई मेरे को ही फायदा करने वाला है। तो I need to disclose the interest and I am not required to vote. तो 184.1 is general disclosure, 184.2 is specific disclosure. तो ये दोनों अगर नहीं किए होगे तो आपको वेकेट करना होगा। और वापस कॉन्सेप्ट वही है, वो के वेकेट किसमें से करना पड़ेगा मालिक? वेकेट किसमें से करना पड़ेगा? जिसमें डिस्क्लोजर नहीं किया। सारे कंपनी से वेकेट नहीं करेंगे। एक्स लिमिटेड है उसमें ट्रांजेक्शन हो रहा था, उसमें वेकेट, उसमें मैंने डिस्क्लोजर नहीं किया। वाई लिमिटेड में डिस्क्लोजर किया मैंने, I will vacate only from X limited, I will not vacate from Y limited मालिक। ये पॉइंट हो जाएगा। उसके बाद कोर्ट और ट्रिब्यूनल का ऑर्डर आ गया, जैसे मैंने आपको बताया ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट हुआ, ट्रिब्यूनल ने बोला तो 5 साल के लिए डायरेक्टर नहीं बनेगा, कॉन्सेप्ट खत्म। ओके, तो डिस्क्वालीफाइड तो होगा ही होगा और तो वो वेकेट करना पड़ेगा। ओके, और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट, तेरे को इंप्रिजनमेंट हुआ है, 6 महीने के ऊपर सजा हुई है। बस इसमें एक ही चीज है कि अगर अपील तूने 30 डेज में किया हुआ है, ओके, अगर यहाँ पर अपील फाइल किया हुआ है तूने 30 डेज में, और जो ऑर्डर आया और उसके ऑर्डर के अगेंस्ट भी 7 डेज में तूने अपील फाइल किया हुआ है, ओके, तो तेरे को यहाँ पर इमीडिएट वेकेट करने की जरूरत नहीं है जब तक ऑर्डर नहीं आता तब तक।
यानी एग्जांपल, ओके, कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल, एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट है। ऊपर वाले में, ओके, अगर तेरे को सजा हुई है और ओके एग्जांपल मेरे को कोर्ट ने सजा दे दी 8 महीने की, ओके, I am disqualified, यानी कोई नई कंपनी में डायरेक्टर बन ही नहीं सकता। लेकिन because imprisonment का क्राइटेरिया यहां पर भी इन लोग ने दिया हुआ है 167 में पॉइंट नंबर 6 में, तो यहां पर मेरे को इमीडिएटली वेकेट करने की जरूरत नहीं है। 30 डेज में, 30 डेज में मैंने अगर अपील फाइल कर लिया तो मैं वेकेट नहीं करूंगा जब तक कन्विक्शन नहीं आता। और कन्विक्शन आ भी गया तो उसके अगेंस्ट भी मेरे पास 7 दिन अवेलेबल है अपील करने के लिए। तो लॉजिकली इनके, इन्होंने क्या रखा हुआ है, डिस्क्वालीफाई, तुम नई कंपनी में डायरेक्टर मत बनो, लेकिन एग्जिस्टिंग कंपनी में जब तक तुम कोर्ट से लड़ाई कर रहे हो तब तक एग्जिस्टिंग कंपनी में डायरेक्टर चलने दो। तो जब तक अपील चल रहा है तब तक तुम एग्जिस्टिंग कंपनी में डायरेक्टर बनो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। That is what they are discussing in this particular point. तो अगर कोर्ट या ट्रिब्यूनल का ऑर्डर आया है या आपको सजा मिली हुई है 6 महीने से ज्यादा, ओके, तुम नई कंपनी में डायरेक्टर मत बनो, लेकिन एग्जिस्टिंग कंपनी में ओके तुम, अ, 30 दिन तक कंटिन्यू कर सकते हो जब तक अपील का टाइम है। और अगर उसमें तुमने अपील भी कर लिया तो तुम्हारा कंटिन्यूएशन चलेगा जब तक ऑर्डर नहीं आता कन्विक्शन का। और जिस दिन तुम्हें ऑर्डर कन्विक्शन का आया उसके बाद भी 7 दिन अवेलेबल है अपील करने के लिए, ओके, फर्दर अपील करने के लिए, ये कॉन्सेप्ट आ जाता है। एंड उसके बाद और एक सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपने कोई provision of the companies act नहीं किया तो हमें वेकेट करना पड़ेगा। Sir example of provision of the company act, independent director, independent director के लिए मैंने क्या बोला था, 2% ऑफ वोटिंग राइट से ज्यादा तुम्हारे पास, अ, नहीं होना चाहिए कंपनी के अंदर। ओके, एज्यूम करते हैं तुम्हारे रिलेटिव ने 5% वोटिंग राइट ले लिया उस कंपनी में, तुम्हें वेकेट करना पड़ेगा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को, तो वेकेशन का ग्राउंड होगा। लेकिन अगेन वेकेशन का ग्राउंड कौन सा होगा, ओनली इन that company जिस कंपनी में तुमने इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया। ओके, एंड और एक कॉन्सेप्ट है होल्डिंग एंड सब्सिडरी। अगर ये आप पढ़ोगे तो स्टेटमेंट थोड़ा सा, होल्डिंग एंड सब्सिडरी में आप डायरेक्टर बने हो कुछ कारण से, यानी, अ, होल्डिंग एंड सब्सिडरी में तुम किसी कारण से डायरेक्टर बने हुए हैं मालिक। ओके, तो होल्डिंग एंड सब्सिडरी में अपन बात करते हैं, एक एग्जांपल देख लेते हैं। Okay, Y limited is holding company and P limited is subsidiary company. Okay, Y limited is holding and P limited is subsidiary. अब mister A, okay, mister A is a trustee for debenture trust deed in Y limited, यानी होल्डिंग कंपनी में वो डिबेंचर ट्रस्ट डीड है। और पी लिमिटेड जो सब्सिडरी है, ओके, जो उन्होंने क्या डिसाइड किया है, जो वाई लिमिटेड होल्डिंग कंपनी का जो डिबेंचर ट्रस्ट डीड होगा वो बोर्ड पे बैठेगा, किसके, सब्सिडरी पे। ओके, तो mister A is on the board of subsidiary limited. Okay, अब समझना करो, मिस्टर ए होल्डिंग कंपनी में डिबेंचर ट्रस्टी है और सब्सिडरी में वो बोर्ड पे इसीलिए आए हैं क्योंकि वो होल्डिंग में डिबेंचर ट्रस्टी है। अब समझ करो, उन्होंने डिबेंचर ट्रस्टी से रिजाइन कर दिया, पोजीशन से, ट्रस्टी से रिजाइन, रिजाइन कर दिया। मेरे को बताओ सब्सिडी में उनको डायरेक्टर क्यों बनाया था? उनको डायरेक्टर बनाने का कारण यह था कि होल्डिंग में वो कोई तो पोजीशन होल्ड कर रहे हैं, इसीलिए उन्होंने सब्सिडी में डायरेक्टर बनाया है। अब वो पोजीशन जो होल्डिंग में वो होल्ड ही नहीं कर रहे, तो सब्सिडी से भी वैकेट करो। This is something which is ground for vacation of last point, that is called holding and subsidiary. Holding and subsidiary का ग्राउंड मेरे ख्याल से मालिक समझ में आया। <clears throat> ओके, तो ये कॉन्सेप्ट आप ध्यान रखना विद रिस्पेक्ट टू 167। ओके, तो 167 का पॉइंट एकदम क्लियर कट है। ओके, देखिए लास्ट वाला पॉइंट एकदम क्लियर है, लास्ट पॉइंट में। ओके, अगर आप होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी में आप डायरेक्टर हो, उसका कारण होल्डिंग कंपनी की कुछ रिक्वायरमेंट थी और वो रिक्वायरमेंट अभी नहीं बची है। यानी एग्जांपल मैंने क्या बोला, एग्जांपल क्या दिया, debenture trustee deed, debenture trust deed के तुम, अ, ट्रस्टी थे होल्डिंग कंपनी के, और तुमने अभी वो ट्रस्टी पद का पद मतलब पोजीशन छोड़ दी है। ओके, उसी की वजह से तुमको उधर सब्सिडरी में डायरेक्टर बनाया गया था। अब तुमने इधर पोजीशन छोड़ दी तो उधर भी पोजीशन आपको छोड़नी पड़ेगी ना मालिक। ये concept is defined here in this particular point. ये कॉन्सेप्ट अपने को डिफाइन किया हुआ है यहां पर with respect to Y limited and P limited के कॉन्सेप्ट में मालिक। तो मेरे ख्याल से ये लॉजिक, आ, कॉन्सेप्ट आया डायरेक्टर बाय द वर्चू, ये होल्डिंग एंड सब्सिडी में मालिक। ओके, सेवेंथ में तो प्रोविजन ऑफ कंपनी एक्ट है मालिक, सेवेंथ में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। प्रोविजन ऑफ कंपनी एक्ट मतलब कुछ, अ, प्रोविजन ऑफ कंपनी एक्ट तुमने कंप्लाई नहीं किया। एग्जांपल इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ले लो, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तुमने क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किए, मतलब जब अपॉइंट किए थे तब तुम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के क्राइटेरिया एकदम सही थे, लेकिन ओके अभी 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 मतलब बाद में अपॉइंट होने के बाद तुमने उसमें कुछ क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया। एग्जांपल वोटिंग शेयर तुम्हारे, तुम वोटिंग राइट तुम्हारे पास नहीं होने चाहिए थे 2% से ज्यादा, लेकिन तुमने ले लिए, परचेस कर लिए बाद में, या तुम्हारे रिलेटिव ने परचेस कर लिए, तो तुम तो वेकेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि 149 ऑफ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का सेक्शन क्या बोलता है, 149 का नहीं रख सकते, और यहां पर बोलते प्रोविजन ऑफ एक्ट की वजह से वेकेट करना पड़ेगा। That's out. ट्वेल्थ मंथ यह वर्चुअल मीटिंग अटेंड कर सकते ना, वर्चुअली तो अलाउड ही है ना मालिक, <clears throat> कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रो वर्चुअल अभी तो ऑलमोस्ट कोविड की वजह से सब कुछ वर्चुअल हो गया है, सब कुछ वर्चुअल है। ओके, उन्होंने जो पहले तो एक भी क्राइटेरिया था कि भाई वो मालूम है, अगर तुमको मालूम होगा तो चैप्टर 2 में कि भाई यार annual returns, financial statement, board report ये वर्चुअल मीटिंग में डिस्कस नहीं कर सकते, फिजिकल मीटिंग बुलानी पड़ेगी और फिजिकल मीटिंग में कोरम होना चाहिए। फिर उनने एक, अ, कोविड की वजह से अमेंडमेंट नोटिफाई किया था रूल्स में कि वो वर्चुअल मीटिंग में चलेगा, तो वो पहले दिसंबर तक डाला था, फिर मई तक डाला था, फिर जून तक किया, फिर उन्होंने अभी 15 जून को उन्होंने वो एक्सेप्शन ही निकाल दिया है। यानी अभी वो बोलते हैं वर्चुअल मीटिंग के थ्रू फाइनेंशियल स्टेटमेंट सब कुछ डिस्कस कर सकते हैं, बट अप टू जून नहीं है, वो तो डिलीट ही हो गया, रूल ही डिलीट हो गया। 15 जून को रूल डिलीट हो गया वो, तो 15 जून को तो वो रूल भी डिलीट हो गया मालिक। <clears throat> तो ये है 167, 164, 167। तो 164 और 167 में क्या डिफरेंस था? ओके, 164 के सारे पॉइंट्स 167 में भी अट्रैक्ट होते हैं मालिक। ओके, ये लॉजिक आप ध्यान में रखिए। 167 का पॉइंट, <clears throat> ये दो पॉइंट अभी एक बार देख लीजिए, इसमें मैं फटाफट कवर कर लेता हूं ये कॉन्सेप्ट। लास्ट पॉइंट है, इसके बाद रेजिग्नेशन और वो प्रोसीजर वाला है, उसमें एक दो जगह मेरे को पॉइंट बताना है आपको। <clears throat> प्रोबेबली बिकॉज ऑफ, uh, अपना माई स्पीड एंड हाफने का थोड़ा सा पॉइंट है ना, I am just lacking my speed, otherwise, uh, मतलब ऑलमोस्ट, uh, अ मंथ बैक, एक महीने पहले मालिक, uh, जब मेरा क्रैश कोर्स का बैच जब खत्म, मतलब, uh, कम, मतलब कोविड के पहले की बात बता रहा हूँ, तब इट वाज ऑलमोस्ट, uh, पूरा company law and everything it was, मतलब सारा का सारा नटशेल में 2 घंटे में पूरा कवर था। तो आज स्पीड एंड अदर थिंग्स की वजह से इंपैक्टेड है।
ओके, तो अब 164.2 नहीं चाहिए, 164.2 का राहुल एक, अ, दस, दस मिनट, दस मिनट कर रहा हूं।
हाँ सर, अपन एक, अ, करते हैं, बारह बजे तक कर लेते हैं ना, उसके बाद, अ,
हम्म, यस यस मालिक, अ, 164.2 का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लीजिए, लास्ट पॉइंट है। ओके, मैंने आपको बताया था 164.1 में, 164.2 में, 164.1 में ना गलती मेरी है, 164.2 में गलती कंपनी की है। क्या गलती है स्क्रीन पे देखिए। अगर company fail to file financial statement and annual returns for continuous 3 years, okay, या कंपनी is unable to पे डिपॉजिट और इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट, डिबेंचर और इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर और डिविडेंड डिक्लेयर्ड, ओके, वो पे नहीं किया और एक साल से ज्यादा बीत गया उसको, यानी एग्जांपल फर्स्ट अप्रैल 2020 को पे करना था, फर्स्ट अप्रैल 2020 को ड्यू था, क्या sir? Deposit, interest on deposit, debenture, interest on debenture और डिविडेंड डिक्लेयर्ड, ये पांच चीजें, ये फर्स्ट अप्रैल 2020 को ड्यू था और उन्होंने थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक पे नहीं किया, थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक पे नहीं किया। ओके, तो इन दिस केस डायरेक्टर, जो भी डायरेक्टर है, कंपनी के सारे डायरेक्टर, कंपनी के सारे डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड हो जाएंगे, सारे डायरेक्टर। तो 164.2 में जितने भी उस कंपनी के डायरेक्टर है सबके सब डिस्क्वालिफाइड हो जाएंगे। और अगर आपको समझ में आया, अगर सबके सब डिस्क्वालिफाइड हुए, वो डिस्क्वालिफाइड कब तक होंगे? 5 years from the date of default. आराम से ध्यान रखना, from 5 years from the date of default. यानी एग्जांपल, एक छोटा सा एग्जांपल मैं इसमें डिस्कस कर लेता हूं जिससे अपने को समझेगा। पहले ए को डिस्कस करता हूं। अगर financial statement and annual returns continuously नहीं भरा, और मैं वापस बोल रहा हूं इसमें दोनों चीज आपको कंटिन्यूअसली भरनी है, अलग अलग नहीं, कंटिन्यूअसली दोनों चीज, आपने दोनों चीज में से एक भी चीज अगर कंटिन्यूअसली भरी नहीं है तो भी डिस्क्वालिफाइड हो। उसका एग्जांपल आप समझ लेना, वाई लिमिटेड का एग्जांपल है, 2016, 17, 18 स्क्रीन पे जा रहा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनुअल रिटर्न नहीं भरे, नहीं भरे, नहीं भरे, 2019 में डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड सीधा। ओके, 2019 में डायरेक्टर डिस्क्वालिफाइड हो जाएगा। ओके, 3 साल तक कंटिन्यूअस नहीं भरा, और डिस्क्वालिफाइड कितने साल तक होगा? 5 साल तक मालिक, 5 साल तक। ओके, यानी example thirty September was the last date for me for filing annual return और फाइनेंशियल स्टेटमेंट, एज्यूम करते ही है। ओके, 3 इयर्स तक मैंने कंटिन्यूअस नहीं भरे, 5 इयर्स तक, थर्टी सितंबर से 5 इयर्स तक डिस्क्वालिफाइड हूं। ओके, दूसरा एग्जांपल देखो, अभी फाइनेंशियल स्टेटमेंट 3 साल तक नहीं भरे पर एनुअल रिटर्न भरे मालिक, फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं भरे, एनुअल रिटर्न भरे, फिर भी डिस्क्वालिफाइड है क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी कंटिन्यूअस, इन दोनों में से कुछ भी एक चीज कंटिन्यूअसली 3 साल तक नहीं भरी होगी तो okay, you are disqualified. Okay, अगला एग्जांपल देखिए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट तीनों साल के भरे हैं पर एनुअल रिटर्न तीनों साल के नहीं भरे हैं तो भी 2019 में डिस्क्वालिफाइड। ओके, अब ये एग्जांपल देखिए, 2016 में फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनुअल रिटर्न नहीं भरा, 2017 का नहीं भरा, 2018 में भर दिया, 2019 में डिस्क्वालिफाइड नहीं है, लेकिन दोनों भरने चाहिए, दोनों, एक भी भरा होगा और एक नहीं भरा होगा तो भी डिस्क्वालिफाइड है। आप ये दिमाग में बिठा लीजिए।
ओके, ये सिनारियो, इसका एग्जांपल ये है, यानी 2019, अभी ये एग्जांपल एक देख लीजिए। ओके, 2016 में मैंने एनुअल रिटर्न फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं भरे, 2017 में नहीं भरे, 2018 में भरे, 2019 में नहीं भरे मालिक। नाउ क्वेश्चन 2020 में क्या डिस्क्वालीफाइड होगा? आंसर is नहीं। अब तुम बोलोगे सर 3 साल तो हो रहे हैं ना, 3 साल कंटिन्यूअस होने चाहिए। 164 सबसेक्शन 2 क्लॉज ए बोलता है 3 साल कंटिन्यूअस तक, ओके, आपने नहीं भरना चाहिए। ओके, ये इंटरमिटेंट बीच में भर दिया और वापस नहीं भर रहे हो तो वापस अभी अपने 3 साल का ऑप्शन मिलता, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा। सो दिस इज 164 सबसेक्शन, uh, 164 सबसेक्शन 2, ओके, क्लॉज ए। ये मेरे ख्याल से पहला पॉइंट क्लियर हो गया। इसमें मेरे को दिक्कत ही नहीं है, क्लॉज ए में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि 5 साल कब से चालू हो रहा है, जिस दिन डेट ऑफ डिफॉल्ट है। तो डेट ऑफ डिफॉल्ट क्या था मालिक? What is the date of default? Date of default was 30th September. जैसे जो भी डेट ड्यू डेट थी वो डिफ-, डी-, डिले होके जो भी होगा वो डेट ऑफ डिफॉल्ट है, उससे 5 साल है। प्रॉब्लम आएगी आपको 164 सबसेक्शन 2 और क्लॉज बी में, जहां पर मैंने deposit, interest on deposit, debenture, interest on debenture, dividend declared, not paid, ये सब कंटिन्यूअस एक साल के लिए नहीं भरे मालिक। ओके, ये अगर नहीं भरे होंगे मालिक तो मेरा प्रॉब्लम क्या होगा? अभी इसमें एक एग्जांपल देख लीजिए, मैंने नीचे लिखा है, हाँ स्क्रीन पे देखिए मालिक, 164 सबसेक्शन 2 क्लॉज बी, Y limited 1/4/2017 को डिपॉजिट को रिपे करना था, नहीं किया मालिक, यानी डिफॉल्ट हुआ, यानी 164 2 बी अट्रैक्ट हो गया, डिफॉल्ट हुआ, लेकिन अभी डिस्क्वालिफिकेशन चालू नहीं हुआ है। 164 2 बी का डिस्क्वालिफिकेशन डिफॉल्ट होते ही नहीं होता है, डिफॉल्ट होने के एक साल के बाद होगा मालिक। एंड एक साल कब हुआ? 31 मार्च 2018 में एक साल हो रहा है, तो 31 मार्च 2018 तक भी उन्होंने रीपेमेंट ऑफ डिपॉजिट नहीं किया मालिक, डिस्क्वालिफिकेशन स्टार्टेड। तो डिस्क्वालिफिकेशन स्टार्ट फ्रॉम, कान खुले, डिस्क्वालिफिकेशन स्टार्ट फ्रॉम मालिक, डिस्क्वालिफिकेशन स्टार्ट फ्रॉम 1/4/2017 और 31 मार्च 2018, 31 मार्च 2018 से डिस्क्वालिफिकेशन चालू होगा, 31 मार्च 2018 से। लेकिन मालिक इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है डिस्क्वालिफिकेशन 5 साल के लिए कब से होगा? डिस्क्वालिफिकेशन 5 साल के लिए कब से होगा? यही है सबसे बड़ा एक मेजर पॉइंट है। 164 डिस्क्वालिफिकेशन 5 साल के लिए है, 5 साल के लिए डिस्क्वालिफिकेशन है, वो कब से होगा? It will be from first four twenty seventeen. 164 2 is थोड़ा सा ट्विस्ट, ओके, बी वाला पॉइंट इज ट्विस्ट। सी डिस्क्वालिफिकेशन कब से चालू होगा? 5 साल कब से होगा? जब से डेट ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन है, डेट ऑफ जो आपने रिपेमेंट नहीं किया उससे 5 साल करना है, लेकिन एक्चुअल डिस्क्वालिफिकेशन चालू होता है वो एक साल के बाद से चालू होता है। यानी एक्चुअल डिस्क्वालिफिकेशन पीरियड कितना है मालिक उसमें? Actual disqualification period is only for 4 years, not more than that, that's it. Okay, this is something which you need to understand for 164 2 sub clause B. Okay, ये वाला पॉइंट ध्यान रखना। तो डेट ऑफ डिफॉल्ट से 5 साल, इफेक्टिव डेट ऑफ डिफॉल्ट से 4 साल। This is what I always use the word.
एक साल कुछ नहीं होएगा, एक साल कुछ नहीं होगा मालिक, एक साल कुछ भी नहीं होगा। ओके, वो बता दो कौन सी कंपनी से मैं बताता हूं। ओके, एक साल से कुछ नहीं होगा, एक साल से कुछ नहीं होगा, एक साल में, एक साल में कुछ नहीं होगा, एक साल में वो चलते रहेगा। जो इफेक्टिव डेट ऑफ डिफॉल्ट मैं यूज कर रहा हूं, इफेक्टिव डेट ऑफ डिफॉल्ट मतलब क्या यूज कर रहा हूं मैं, thirty first March, effective date of default thirty first March use कर रहा हूं। डेट ऑफ डिफॉल्ट से पांच साल, इफेक्टिव डेट ऑफ डिफॉल्ट से चार साल, वहां से डिस्क्वालीफाई होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है 164 ये वाला, ओके, इसमें बी वाला क्राइटेरिया बहुत अच्छे से ध्यान रखना। बी वाला क्राइटेरिया क्या बोलता है, बी वाला क्राइटेरिया क्या बोलता है, कब से, कब से डिस्क्वालीफाइड है, तू डेट ऑफ डिफॉल्ट से, लेकिन एक्चुअल डिस्क्वालिफिकेशन स्टार्ट एक साल के बाद। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलते हैं, ओके, ये 164 सबसेक्शन 2 इज लिंक्ड विथ 167, जिसमें ये बोलता है डिस्क्वालीफाई तो हुआ ही है, लेकिन 161 बोलता है अगर तू 164 2 अट्रैक्ट करता है, 164 2 अट्रैक्ट करता है तो तेरे को ऑल कंपनी से वेकेट करना पड़ेगा, ऑल कंपनी जिसमें जिसमें तू डायरेक्टर सबसे वेकेट करना पड़ेगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट डिफॉल्टिंग कंपनी। यानी ओके, अगर मैं ऐसे इस तरह से दूं, एक्स लिमिटेड, वाई लिमिटेड और जेड लिमिटेड, और एक्स लिमिटेड अगर मैं बात करता हूं ये 164 2 अट्रैक्ट करती है, ओके, और इसमें मिस्टर ए डायरेक्टर है, ओके, 100% मिस्टर ए डायरेक्टर 164 2 में डिस्क्वालीफाइड है, तो कोई भी न्यू कंपनी में डायरेक्टर नहीं बन सकते, कोई भी न्यू कंपनी में डायरेक्टर नहीं बन सकते। But at the same time mister A need to vacate from Y and Z also vacate, क्योंकि यहां पर 167 की वजह से अट्रैक्ट हो जाएगा और वाई जेड से वेकेट करना पड़ेगा। हाँ, एक्स से वेकेट नहीं करेंगे, एक्स पे फिर सब कब तक कंटिन्यू करेंगे, एक्स में वो जब तक उसका टेन्योर होगा ना, टेन्योर, टेन्योर, टेन्योर साइकिल का, तब तक वो रहेगा, और उसके बाद वापस वो डिस्क्वालीफाइड ही है तो वापस बन नहीं पाएगा। वो कितने टाइम तक डिस्क्वालीफाइड है, फाइव इयर्स तक, दैट्स इट। ओके, तो ये लॉजिक, ये कॉन्सेप्ट याना मालिक समझ में आया? वापस एक, एक लॉजिकली एक पॉइंट ये क्लियर, पक्का क्लियर है? ओके, तो अगर ये क्लियर है तो इसका मतलब अगर जिस कंपनी में तुम डिफॉल्टिंग कंपनी है, डिफॉल्टिंग 164 टू की डिफॉल्टिंग कंपनी है, उस कंपनी में तुम्हें छोड़ना नहीं है, बाकी सब कंपनी जितने भी कंपनी में तुम डायरेक्टर है छोड़ देना है। और अल्टीमेटली, अ, जो बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं अपना, अ, what we always say, new company में तुम डायरेक्टर नहीं बन सकते। ये क्वेश्चन अपने एग्जामिनेशन में आने की पूरी संभावना है, तो मेक इट श्योर ये सबसे तोड़ इंपॉर्टेंट रखना। एलडीआर बोलता हूं मैं usually, last day revision. Okay, make sure 164 2 is very important. Okay, 164 2। Okay, एक छोटा सा पॉइंट, 164 टू में 164 टू ए और बी है। ए फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनुअल रिटर्न, बी वाला पेमेंट, पैसे नहीं दिए। अगर 164 टू बी अगर कोई गवर्नमेंट कंपनी करती है, गवर्नमेंट कंपनी करती है, कोई गवर्नमेंट कंपनी करती है, कोई गवर्नमेंट कंपनी करती है, ओके, और वो government company annual return financial statement बरोबर टाइम पे भरती है, अगर 164 टू बी, बी मतलब पैसे नहीं दिए, वो कोई गवर्नमेंट कंपनी करती है और government company annual return financial statement बरोबर टाइम पे भरती है, तो डिस्क्वालिफिकेशन एप्लीकेबल नहीं होगा। तो उस केस में डिस्क्वालिफिकेशन एप्लीकेबल नहीं होगा। Just make it sure 164 two okay B government company के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा मालिक, नहीं चलेगा बेटा। 17 में एफएस भरा, 18 में एआर भरा, ऐसा वो कंटिन्यूअस उसी ईयर के लिए होनी चाहिए मालिक। इसके ऊपर डिपार्टमेंट का क्लैरिफिकेशन है। हाय हाय जिसने एक क्वेरी पूछी है कि भाई 2017 में एफएस भरा, 2018 में एआर भरा, ओके, तो एक मतलब ऐसा देखा जाए तो एफएस एआर भर दिया, ऐसा नहीं होगा मालिक। Okay, 164 two A all company disqualification, all company, सब सारी कंपनी के लिए डिस्क्वालिफिकेशन है मालिक। ओके, दैट्स इट। ये कॉन्सेप्ट है डिस्क्वालिफिकेशन के और वेकेशन के, यही दो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है मालिक। <clears throat> तीन साल बाद डिफॉल्ट से डिफॉल्ट चालू होगा। यस यस, तीन साल के बाद से डिफॉल्ट चालू होगा। ठीक है मालिक, this is something which is very important, you need to understand. Okay, ये तो मैंने आपको बता दिया। ओके, गवर्नमेंट कंपनी के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा 164 टू बी। ओके, आ, दो छोटे छोटे सेक्शन है, दोनों छोटे छोटे फटाफट कर लेते हैं मालिक, और कुछ पॉइंट रहा तो आप मेरे को डाउट पूछ लीजिए इसके बाद। एक बार ये दो छोटे छोटे खत्म कर लेता हूं, फिर डाउट पूछ लीजिए। <clears throat> सेक्शन 168 रेजिग्नेशन, ओके रेजिग्नेशन देना है, answer is yes. Board of director कभी भी रेजिग्नेशन दे सकते हैं मालिक। ओके, वो देगा जब रेजिग्नेशन ओरली नहीं देगा। आपको एक केस स्टडी ऐसा भी आएगा एग्जामिनेशन में कि भाई यार एजीएम में झगड़ा हुआ और मेरे साथ झगड़ा हुआ और मैं डायरेक्टर था, मैं बोला चलो मैं कल से नहीं आऊंगा, रिजाइन कर दिया, रिजाइन कर दिया। This is not a resignation. Resignation should be in writing, and ये राइटिंग में रेजिग्नेशन कंपनी को देना चाहिए और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को मिलना चाहिए। जैसे ही मैं रेजिग्नेशन दूंगा, कंपनी आरओसी को डीआर ट्वेल्व देगी। याद है डीआर ट्वेल्व स्टार्टिंग में पढ़ा था, थर्टी डेज के अंदर आरओसी को बताया जाएगा कि भाई अमित तातेड़ डायरेक्टर पोजीशन से रिजाइन करके चला गया है। ठीक है, डायरेक्टर अगर अमित तातेड़ जो रिजाइन कर चुका है, क्या वो भी आरओसी को कुछ देगा? डीआर इलेवन दे सकता है, कंपलसरी नहीं है, देना है तो दे सकता है, मे है, मे दे सकता है। ओके सर, रेजिग्नेशन कब से एक्सेप्टेड होगा? रेजिग्नेशन रिसीव्ड बाय कंपनी और date mentioned whichever is later. Okay, इसके लिए मैंने एग्जांपल दिया हुआ है। थर्टी जून को मैंने रेजिग्नेशन दिया और सात जून उसमें डेट ली है, सात जुलाई डेट लिखी थी। मैंने बोला थर्टी जून को रेजिग्नेशन लेटर मिला कंपनी को और मैंने बोला सात जुलाई से मैं नहीं काम करूंगा, तो मेरा डेट ऑफ रेजिग्नेशन क्या है? सात जुलाई। ओके, थर्टी जून को कंपनी को लेटर मिला और मैंने उसमें लिखा था नाइनटीन जून से मैं काम नहीं करूंगा। ओके, तो डेट ऑफ रेजिग्नेशन क्या होगा? नाइनटीन जून नहीं होगा, जिस दिन कंपनी को लेटर मिला, दैट इज कॉल्ड थर्टीएथ जून। ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है।
फॉरेन डायरेक्टर के केस में डीआर इलेवन, पहले डीआर इलेवन कंपलसरी था मालिक, दो साल पहले कंपलसरी था, दो साल पहले उन्होंने अमेंड किया, अब वो कंपलसरी नहीं रखा हुआ है। ओके, सो डीआर ट्वेल्व पे ही उन्होंने एम्फेसाइज किया हुआ है। ओके, और अगर आपको याद होगा एक स्टार्टिंग में एक सेक्शन पढ़ा था वन सिक्सटी एट थ्री, अगर सारे डायरेक्टर ने एक साथ में रिजाइन कर दिया, डेट पार्ट, अच्छा डेट पार्ट को वापस करता हूं, रेजिग्नेशन रिसीव्ड बाय कंपनी और डेट स्पेसिफाइड, रेजिग्नेशन लेटर में जो डेट स्पेसिफाइड होगा, whichever is later that is a date of resignation. Example thirtieth June, पहला वाला एग्जांपल देखो, thirtieth June is date letter received by company, letter received by company thirtieth June, date mentioned is seven July, तो रेजिग्नेशन डेट क्या होगा, सेवन जुलाई। नेक्स्ट इसमें letter received by company thirtieth June और नाइन, उसके अंदर लिखा था नाइनटीन जून से मैं काम नहीं करने वाला, तो डेट ऑफ रेजिग्नेशन नाइनटीन जून नहीं होगा, थर्टीएथ जून होगा, whichever is later, that's it. मेरे ख्याल से ये क्लियर है मालिक। बस कॉन्सेप्ट यही है कि इसमें ये वाला कॉन्सेप्ट है कि जो भी लेटर होगा वो, वो पार्ट डेट ऑफ रेजिग्नेशन होना चाहिए। एंड इसके बाद ओके, अगर एक साथ में सारे डायरेक्टर रिजाइन करते हैं, एक साथ में सारे डायरेक्टर रिजाइन करते हैं, एन मासे रेजिग्नेशन बोलते हैं, तो इसमें डिपार्टमेंट ने क्लैरिफिकेशन दिया हुआ है क्लियरली, अगर सारे डायरेक्टर रिजाइन करते हैं, ओके कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम है इस केस में क्या होगा, कंपनी डायरेक्टर लेस हो जाएगी, तो उस केस में प्रमोटर, सब्सक्राइबर और सीजी वो लोग इंटरफेयर करेंगे और वो डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे। ओके, लेकिन इसमें एक चीज, एक क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूं, एक question, I don't know how many of you are aware about this. <clears throat> Yes, date of email और date mention in email, either of it. Yes मालिक, मेरा क्वेश्चन एक ही है, what if अगर सारे डायरेक्टर रिजाइन करते हैं तो मेरे को बताओ डीआर ट्वेल्व भरेगा कौन? क्योंकि डीआर ट्वेल्व भरने के company should file DR twelve within thirty days, company should file DR twelve within thirty days from the resignation of director. Okay, अपन ने क्या बोला, डायरेक्टर रिजाइन करेगा तो तीस दिन के अंदर डीआर ट्वेल्व कंपनी आरओसी को देगी। तो अगर एन मास से रेजिग्नेशन हुआ, नहीं भाई सीएस नहीं देता मालिक, डीआर ट्वेल्व सीएस से जाता ही नहीं है, सीएस ने भी, हाँ यही पॉइंट है, इस पे आरओसी ने क्लैरिफिकेशन दिया, अगर एन मास से रेजिग्नेशन हुआ यानी सब लोग ने एक साथ में रिजाइन किया तो क्या होगा मालिक? ओके, ये खुद आपस में एक डायरेक्टर ऐसा असाइन करेंगे जो रेजिग्नेशन दे चुका है लेकिन डीआर ट्वेल्व के लिए फॉर्मेलिटी करेगा, ये एक ध्यान में रखना। ओके, सीजी प्रमोटर नहीं, डीआर ट्वेल्व सीजी प्रमोटर नहीं भरते मालिक, DR twelve is done by director, director का डिजिटल सिग्नेचर लगता है मालिक, सीएस का भी नहीं लगता, डायरेक्टर का डिजिटल सिग्नेचर लगता है कंपनी के बिहाफ पे। तो जो रिटायर हो रहे हैं उनमें से उनको ही डिसाइड करना पड़ेगा एक डायरेक्टर जो डीआर ट्वेल्व का कंप्लायंस करेगा, ये डिफाइन किया हुआ है मालिक। क्लियर? ओके, गवर्नमेंट क्यों अपॉइंट करती है? बिकॉज गवर्नमेंट इंटरफेयर कर सकती है, प्रमोटर्स छोड़ दिए होंगे, नहीं होगा तो गवर्नमेंट के पास जाता है, एमसीए के पास जाता है ये सारा का सारा शेयर होल्डर, फिर शेयर होल्डर एजीएम। मेरे को बताओ ना, अगर कंपनी, मेरे को बताओ कंपनी ने काम करना चाहिए तो कंपनी ने काम, कंपनी कर रही है, इसका मतलब बोर्ड कर रहा है। ये आप चैप्टर टू में पढ़ते नहीं हो क्या? What are the power of board, power of company, जो कंपनी कर सकती है वो बोर्ड कर सकता है, और जो बोर्ड कर सकती है वो कंपनी कर सकती है। यही कॉन्सेप्ट है बोर्ड एंड कंपनी का। तो तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना होगा मालिक। ओके, तो ये हो गया 168.3 का कॉन्सेप्ट। ओके, जो मैंने आपको बताया डायरेक्टर लेस का, ये रेजिग्नेशन का कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में मेरे ख्याल से क्लियर है। ओके, अभी आता है removal, that is the last point. एक चीज मैं बता दूं, इसमें पहला पार्ट एकदम अच्छे से ध्यान रखो, रटे हुए रहना। पहला पार्ट क्या बोलता है, बेसिक रिमूव करना है, कर, करो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका अधिकार है रिमूव करने का। अधिकार मतलब आपका राइट है, सॉरी अधिकार हम पता नहीं हिंदी में इंग्लिश में, it's your right, you have a power, don't worry. 169 से you can remove by passing OR, OR होना चाहिए। तो इसके लिए पहले स्पेशल नोटिस देनी चाहिए। तो तुम्हारे पास 5 लाख या 5% ऑफ वोटिंग राइट्स, वो, वो जो क्राइटेरिया है उनके, जो आईपीसी में पड़ा था, वो अपने पास होना चाहिए। अगर वो रहा तो मैं नोटिस दूंगा कि भाई मेरे को मिस्टर एक्स को निकालना है as a director. Okay, OR करके निकाल सकते हैं। ये तीन जन को स्क्रीन पे देखिए, ये तीन जन को रिमूव कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते। सर कौन कौन? 163 वाला डायरेक्टर, याद आया, याद आया, याद आया, 163 वाला प्रोपोर्शनल ए बी सी डी ई, बीस टका, बीस टका, बीस टका, बीस टका, बीस टका, उसको रिमूव कर ही नहीं सकते। दूसरा, अगर डायरेक्टर अपॉइंटेड बाय ट्रिब्यूनल है, उसको भी रिमूव नहीं कर सकते तुम। सर डायरेक्टर ट्रिब्यूनल वाला क्यों अपॉइंट करता? ओके, ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट में होता है, ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट ट्रिब्यूनल अपॉइंट करता है डायरेक्टर को बोर्ड पे रहने के लिए, उसको तुम रिमूव नहीं कर सकते। और तीसरा सिनेरियो, नॉमिनी डायरेक्टर को तुम रिमूव नहीं कर सकते। नॉमिनी डायरेक्टर का निकलने का period is defined by agreement और लॉ, ये आपने डिफाइन किया हुआ है। तो ये तीन डायरेक्टर निकाल नहीं सकते। और एक पॉइंट था, अगर आपको याद होगा, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को अगर निकालना है और उसका सेकंड टर्म चल रहा होगा तो उसको निकालने के लिए कौन सा रिजोल्यूशन चाहिए? एसआर चाहिए। बात खत्म। ओके, तो याद रखो, ओके, ये, ये पहला बेसिक पॉइंट है। ओके सर, और क्या एडिशनल है जो मैंने आपको बता दिया? स्पेशल नोटिस देनी पड़ेगी। Okay, ground for removal is not necessary. मैंने आपको पहले क्लियर बताया, आपकी शक्ल मुझे पसंद नहीं है सर, ऐसा आप मुझे बोल रहे हो, आपकी शक्ल मुझे पसंद नहीं है इसलिए निकाल रहे हैं। अब मैं कोर्ट में जाके बोलूंगा अरे यार जज साहब देखिए इनको शक्ल पसंद नहीं है, इतना तोड़ आदमी दिख रहा, ओके ऐसा दिख रहा, पर जज साहब बोलेगा भाई प्रोसीजर 169 का फॉलो किया क्या? मैं बोलूंगा हाँ, निकलो चलो tata bye bye. Ground for removal is not required. LIC Escorts में ये क्लियर कट डिसीजन दिया गया था। ओके, तो ground of removal is not required. Okay, एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए मालिक, no board of director can remove director. Board के पास अधिकार नहीं देना चाहिए, नहीं तो यार मैल फंक्शनिंग तो आराम से हो सकता है ना। फिर अगर जो जनरल मीटिंग में अपॉइंटमेंट हुआ है उसको निकाल देंगे और वो खुद अपने, अपने प्लेयर लेके आएंगे वोटिंग के लिए। एंड निकालने के लिए अगर आपको समझो इमीडिएटली निकालना है, आपको एजीएम तक नहीं रुकना है, आपको इमीडिएटली निकालना है, तो आपको दो सेक्शन मर्ज करने पड़ेंगे, सेक्शन 169 प्लस सेक्शन 100 ईजीएम बुलाना पड़ेगा और ईजीएम में, में करके आप निकाल सकते हो इमीडिएटली। सर निकालने के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, स्पेशल नोटिस देनी पड़ेगी। ओके, जो निकल रहा है डायरेक्टर उसको रिप्रेजेंटेशन का मौका देना पड़ेगा, ये तो आपको मालूम है ना। ओके, मालूम है वो फेली, फेलिसिटेशन नहीं बोलते उसको, हाँ felicitation, felicitation programme, farewell, farewell, farewell programme होता है, फेयरवेल स्पीच होती है। फेयरवेल प्रोग्राम में उसको स्पीच का मौका दिया जाएगा, डायरेक्टर आएगा, बोलेगा, बड़बड़ करेगा, मैं तोड़े, मैं तोड़े, मैं तोड़े, ओके, तो सब लोग बोलेंगे तोड़ तोड़, बाय बाय बाय, ओके, तो रिमूवल मौका देना चाहिए। मैं वापस बोल रहा हूं, प्रोसीजर, स्पेशल नोटिस गई है, ओके, नेचुरल जस्टिस फॉलो किया गया है, रिप्रेजेंटेशन का मौका दिया गया है, रिप्रेजेंटेशन लेटर सारे शेयर होल्डर को भेजा गया है, ओके, ये चेक किया जाएगा। अगर कहीं पर भी, ये भी मेरे ख्याल से ये आपको मालूम होगा, ऑडिट में भी आपने पढ़ा होगा कि ट्रिब्यूनल अगर कहीं पर भी लगा कि डायरेक्टर ने कुछ उल्टा सीधा लिखा है दूसरे डायरेक्टर के बारे में, वो, वो लेटर, रिप्रेजेंटेशन लेटर पढ़ा नहीं जाता है मीटिंग में, और वो कॉन्सेप्ट ट्रिब्यूनल के पास जाता है और ट्रिब्यूनल डिफाइन करता है कि भाई ये डिस्कस नहीं किया जाना चाहिए। ओके, जनरल मीटिंग में प्रोसीजर क्या होगा? जनरल मीटिंग में प्रोसीजर एकदम सिंपल है, ओके, ओआर पास किया जाएगा या एसआर, अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तो एसआर पास किया जाएगा, बाकी केस में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का भी सेकंड टर्म में एसआर होगा, बाकी फर्स्ट केस में ओआर होगा। वैकेंसी जो होगी, ओके, वो जो, आ, उसके वो जो जिसको निकाला गया है वो वैकेंसी है, क्या उसको फिल किया जा सकता है? Answer is yes. General meeting में सेक्शन 160 को फॉलो करके फिल किया जा सकता है, यानी ए, मतलब मिस्टर एक्स को निकाल रहे हैं, मिस्टर वाई को रखना चाहते हैं हम, पर सेक्शन 160 फॉलो करना पड़ेगा। और उसके अलावा अगर वो फिल नहीं की तो वो कैसे फिल हो सकती है? 161(4 में फिल हो सकती है मालिक। 161(4 मतलब कैजुअल वैकेंसी वाला पॉइंट। ओके, एकदम क्लियर कट वापस वही पॉइंट है यार, पंचायती आंसर है। जो डायरेक्टर को निकाला गया है क्या उसी को अपॉइंट कर सकते हैं वापस? अगर उसी को अपॉइंट कर रहे हैं तो मतलब वो भी झंपिया, मैं भी झंपिया है, अरे क्या मजाक चल रहा है। वो डायरेक्टर जो निकाला गया उसको वापस अपॉइंट नहीं किया जाएगा। भारत माता की जय। एवरीबॉडी क्लियर? वापस बोल रहा हूं, ये, ये वाला मतलब I, uh, when I'm discussing with respect to this point now, okay, the, I may be bit, uh, slow or something like that, but one important element out of this is that keywords. अगर आप आरटीपी देखते हो, आप ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट का केस स्टडी देखो, integrated case study, okay, MTP का देखो, मतलब, आ, कोविड होने के पहले मेरे को उसका पूरा रिकॉर्डिंग करना था, बस इतना हुआ कि उसके बाद कोविड हो गया, हॉस्पिटलाइजेशन हुआ, लीवर किडनी के थोड़े से प्रॉब्लम हो गए, इसकी वजह से मेरा सब चीज प्लस माइनस हो गया है। बट ठीक है, वो होते रहता है, हर चीज, हर जन का प्लस माइनस होता है, पर उसकी वजह से मैं मतलब ऐसा, ऐसा नहीं हो गया कि गया गया गया। बट मैं आपको बता रहा हूं, you just go through a case study, intelligent case studies यार, they are just focusing on one one item, and वो एक आइटम को वो केस स्टडी यार एक एक पेज है, मतलब साला तू एग्जाम में, मैं तेरे को बता रहा हूं 3 घंटे में वो केस स्टडी जो आएगा एमसीक्यू का, उसको रीड करने में मतलब मेरे को तो ऐसा लग रहा है मेरी जिंदगी आधी उसमें ही झंड हो जाएगी। अरे मैं रीड करूंगा, क्या करूंगा, कितना टाइम, मतलब वो 15 मिनट देके तो अभी मेरे को 15 मिनट भी कम पड़ेंगे। You just, I don't know how many of you have gone through RTPs. I do think एक बार आरटीपी का देखना, एमटीपी का देखना, इंटीग्रेटेड केस स्टडी मार्वलस, मतलब, मतलब अरे डायरेक्ट क्वेश्चन रीड करोगे ना, प्रॉब्लम मैं भी पहले वैसे ही करता था मालिक, गौरव भाई जो बोले डायरेक्ट क्वेश्चन रीड करने का, अरे मैं भी वैसे ही बोलता था पहले। प्रॉब्लम यह है कि इस बार के इसमें जो डायरेक्ट क्वेश्चन है ना, उसमें उसने कौन से डेट्स में क्या दिया हुआ है वही नहीं समझ में आएगा। एक रेजिग्नेशन का आंसर है उसमें, रेजिग्नेशन का मेरे को बताओ, रेजिग्नेशन का देखने के लिए मेरे को तो डेट्स देखना ही पड़ेगा, यानी केस स्टडी पढ़ना ही पड़ेगा, और वो केस स्टडी ऑलमोस्ट एक एक पेज के साला, मतलब, मतलब हर जगह से, मतलब तुमको बहुत दो चीज एकदम अच्छे से करनी होगी। एक तो बहुत पेशेंटली रीड करना पड़ेगा, पेशेंटली रीड करना मतलब समझने करो, मतलब एनालिसिस करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है वो खाली वो बचपन का हाँ, इधर के हाईलाइट कर लिया, इधर का हाईलाइट कर लिया, वही आंसर में आएगा। ओके, वो, वो ऐसा नहीं होगा, टेंथ का केस स्टडी जैसा नहीं होगा मालिक, एनालिसिस करना होगा। और दूसरा जो मैंने आज, एक्चुअली मैं बता रहा हूं, मेरा प्लान ऐसा था कि I would, uh, go ahead with 1 2 3 majorly, जिसमें पूरा एनालिसिस करके मैं तुमको समझा दूं, जिसकी वजह से सारे पॉइंट अच्छे से आ जाए। क्योंकि अगर ये हो गया तो ऑल टुगेदर मैं मतलब जितना मुझे लगता है कि 40 मार्क का तो अपना वैसे ही टारगेट कवर हो जाता, और लास्ट के छोटे वाले रिवीजन है वो तो ऑलमोस्ट मैं वो उसको, मैंने ये भी सोचा था कि मैं रिकॉर्ड करके वो इमीडिएटली, अ, इसको अगर वो बाई चांस नहीं भी हुआ तो इसको बोल दूंगा एंड, um, एकांश को, and Ekansh will, uh, mail you that lectures. Okay, but, uh, यही सिनारियो है। तो थोड़ा सा आज मेरा वो हाफ लग रहा है इसकी वजह से। तो अगर इसमें, हाँ, अगर इसमें कुछ डाउट है तो मेरे को बता दो, क्योंकि इसके अलावा डिन वाला है तो डिन वाला कुछ पॉइंट है तो आप, अ, मार सकते हैं मालिक रीड। बाकी अदर देन that conceptually जिधर जिधर है मैंने सारा कवर कर लिया मालिक। Tenure of woman director, okay, ये देखो, अ, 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 मोनिका, अ, देखो यही पॉइंट है। वुमन डायरेक्टर को आपने अपॉइंट कैसे किया, यही मैं समझा रहा था। वुमन डायरेक्टर को आपने अपॉइंट कैसे किया उसके ऊपर उसका टेन्योर होगा। अगर वुमन डायरेक्टर को आपने एडिशनल डायरेक्टर करके अपॉइंट किया है तो उसका टेन्योर होगा एजीएम तक। वुमन डायरेक्टर को आपने 160 के थ्रू लाया होगा तो उसका टेन्योर रोटेशनल नॉन रोटेशनल में डिफाइन होगा। आपको यह समझना होगा। तो tenure is defined on based on how appointment is done, but आपको वुमन डायरेक्टर का क्राइटेरिया फुलफिल करना चाहिए। मतलब अगर वुमन डायरेक्टर एडिशनल डायरेक्टर है और एजीएम में निकलने वाली है तो इमीडिएटली आपको 160 फॉलो करके उनको अपॉइंट करना पड़ेगा, ये आपने करना चाहिए। अच्छा, 164(2 का एक, एक कॉन्सेप्ट है न्यू डायरेक्टर का, एक ठीक है, एक मैं बता देता हूं। एक 164(2 का एक पॉइंट है, जस्ट ये मिस आउट मेरे को बताओ 164(2 का, एक मिनट, हाँ, अभी कुछ क्वेरी मत पूछो, एक मिनट, हाँ, 164(2 का मेरे को बताने दो। हाँ ये आई हाँ, मालिक 164(2 में, 164(2 में एग्जांपल किधर गया, हाँ 164(2 में मेरे को ये बताओ, 164(2 में स्क्रीन पे सबको दिख रहा है एग्जांपल, हाँ 164(2 में 1/4/2017 में डिपॉजिट भरना था, नहीं भरा, नहीं भरा, ठीक है ओके। डिस्क्वालिफिकेशन कब से चालू होगा? डिस्क्वालिफिकेशन चालू होगा 1/4/27, 2017 को या 31 मार्च 2018 के बाद, 31 मार्च 2018 के बाद, ये तो दिमाग में रख लो। लेकिन पीरियड जो चालू होगा वो 1/4/2017 से, ये सबको समझ में आ गया? ओके, 1/4/2017 से 5 साल लगेगा और 31 मार्च से 2018 से वो एक्चुअल डिस्क्वालिफिकेशन चालू होगा। ओके, उसी तरह से यहां पर अब मेरे को बताओ, ये एग्जांपल देखो स्क्रीन पे, this example you tell me thirtieth nine को भरना चाहिए था फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनुअल रिटर्न, मैं नहीं भरता हूं, थर्टीएथ नाइन ट्वेंटी एटीन से मेरा डिस्क्वालिफिकेशन चालू होगा, ठीक है, कितने साल के लिए?
थर्टीएथ नाइन से डिस्क्वालिफिकेशन होगा कितने साल के लिए? 5 ईयर से। थर्टीएथ नाइन से 5 ईयर्स के लिए। ओके, अब समझना करो, एक छोटा सा एग्जांपल लो। एक्स लिमिटेड है, ओके, जिसका डायरेक्टर मिस्टर ए है और इसका डिस्क्वालिफिकेशन 5 इयर्स के लिए रहेगा। कब से रहेगा? थर्टीएथ सितंबर 2018। इज दैट पॉइंट क्लियर सबको? इधर तक तो क्लियर है? थर्टीएथ नाइन ट्वेंटी एटीन। ओके, ये मैं six, one sixty four two clause A के बारे में बता रहा हूं, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन है, एक्स लिमिटेड, एक्स लिमिटेड में, एक्स लिमिटेड में वन ट्वेल्व ट्वेंटी एटीन को, वन ट्वेल्व ट्वेंटी एटीन को, सब लोग मेरा क्वेश्चन अच्छे से देखो। यस अनिल एक मिनट, वन ट्वेल्व, वन ट्वेल्व ट्वेंटी एटीन को, ओके, एक्स लिमिटेड वन ट्वेल्व ट्वेंटी एटीन को मिस्टर बी डायरेक्टर बनना चाहता है। मिस्टर बी, हाँ, जो डिस्क्वालिफाइड नहीं है, जिसको कोई डिस्क्वालिफिकेशन अट्रैक्ट नहीं है, क्या वो डायरेक्टर बन सकता है? यस, 100% यस। डायरेक्टर बनने को रोका थोड़ा हुआ है। अब मेरा क्वेश्चन है, अगर ये इस कंपनी का डायरेक्टर बन रहा है जिसका ऑलरेडी डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया चालू है, क्या मिस्टर बी इमीडिएटली डिस्क्वालीफाई हो जाएगा? तो बनेगा क्यों वो? उसको 6 महीने का टाइमलाइन मिला है। यानी अगर कोई डायरेक्टर 164(2 जिसको अट्रैक्ट हो चुका है और उसमें वो डायरेक्टर बनता है, उसमें वो डायरेक्टर बनता है मालिक, उसमें डायरेक्टर बनता है, उसको 6 मंथ्स का टाइम मिला है। 6 मंथ्स में अगर उसने हालात परिस्थिति सही कर दी तो गुड इनफ, नहीं तो he should be smart enough to resig-, to give the resignation before 6 months end. यानी मिस्टर बी ने क्या करना चाहिए था, मिस्टर बी ने क्या करना चाहिए, 112 को अपॉइंट हुआ है, ओके, तो मई एंड तक, मई एंड तक उसने यह इंश्योर करना चाहिए कि भाई एनुअल रिटर्न फाइनेंशियल स्टेटमेंट सब सबमिट हो जाए। अगर नहीं हो रहा है वो उस बार भी, तो उसने क्या करना चाहिए, इमीडिएटली, ओके, इमीडिएटली रिजाइन करना चाहिए, क्योंकि 6 महीने के बाद उसको वो अट्रैक्ट हो जाएगा भाई। ये समझ में आया? अगर 6 मंथ में रेक्टिफाई नहीं करता है तो 6 मंथ्स के बाद उसको अट्रैक्ट होगा, 6 मंथ तक अट्रैक्ट नहीं होगा नए डायरेक्टर को। हाँ, जो ऑलरेडी डायरेक्टर है वो 5 साल के लिए तो डिस्क्वालिफाइड है मालिक, दैट्स इट। मेरे ख्याल से ये क्लियर हो गया मालिक। यह डिफॉल्ट और, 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 एंड नहीं है वो, एंड नहीं है, और है, और है। अगर आपने एक भी चीज नहीं भरी मालिक, you don't, uh, either you don't submit financial statement और you don't submit annual report, either of it, okay, you are gone. You need to submit both and both also of that particular year. ऐसा नहीं होगा कि एक साल में ये, एक साल में ये। हाँ, सेक्शन 8 में, यस सनवीर, ओके, सेक्शन 8 और गवर्नमेंट कंपनी में अगर एओए में अगर लिमिट फिक्स होगी तो एसआर लगेगा to modify AOA, not to appoint directors, ये ध्यान रखना।
काजल एक, अ, टेन फिफ्टीन मिनट्स में मैं थोड़ा सा वर्कआउट कर लेता हूँ। Okay, Mayank and Kajal. Uh, Rahul.
Yes sir.